क्या आप शेयर बाजार में ट्रेडिंग करते हैं? करते हैं ना? तो रोज सुबह साढ़े सात बजे Zee Business पर आपको वो सब कुछ मिलेगा जो ट्रेडर्स को हर रोज चाहिए। Cash, futures, options, index, technical picks, खबरों के दम पर शेयर, और इन्वेस्टर्स के लिए कुछ नहीं। अरे है ना, एक बेहतरीन इन्वेस्टमेंट पिक भी और शानदार फंडा पिक भी, यानी कि ट्रेडिंग का डेली डोज हर रोज सुबह साढ़े सात बजे लीजिए Zee Business पर, सिर्फ ट्रेडर्स डायरी में।
आपके पैशन को मिलेगी अब तेज रफ्तार। बाइक, एस यू वी, लग्जरी या हो स्पोर्ट्स कार, ऑटो इंडस्ट्री की हर न्यूज के साथ एक्सपर्ट्स के व्यूज और रिव्यूज। तो चलिए लॉन्ग ड्राइव पर मेरे साथ सिर्फ सिग्निशन पर।
देश, दुनिया, बाजार या कारोबार, खेल, फैशन, फिल्म या सरकार, दिन भर की हर हलचल का सार। डिनर के साथ देखिए खबरें धुआंधार। बदल जाएगा खबरों को देखने का तरीका। देखिए खबर चालीसा रात आठ बजकर छप्पन मिनट पर सिर्फ Zee Business पर।
क्लोजिंग शो में दोपहर दो बजे से शुरू होगा बाजार का भरपूर एक्शन और B T S T T calls. ढाई बजे मैं आपको दूंगा निफ्टी और बैंक निफ्टी पर अगले एक घंटे के लिए ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी। दो बजकर पैंतालीस मिनट पर लगाएंगे निफ्टी पर निशाना। तीन बजे आपको मिलेगी बेहतरीन शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट पिक। तीन दस पर देखिए कैश का ऑप्शन। तीन बीस पर मैं आपको दूंगा अगले दिन के लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी ट्रेड करने का सही ऑप्शन। देखिए मेरे साथ फाइनल ट्रेड दोपहर एक बजकर छप्पन मिनट से नॉन स्टॉप साढ़े तीन बजे तक सिर्फ Zee Business पर।
आपके पैशन को मिलेगी अब तेज रफ्तार। बाइक, एस यू वी, लग्जरी या हो स्पोर्ट्स कार, ऑटो इंडस्ट्री की हर न्यूज के साथ एक्सपर्ट्स के व्यूज और रिव्यूज। तो चलिए लॉन्ग ड्राइव पर मेरे साथ सिर्फ सिग्निशन पर।
देश, दुनिया, बाजार या कारोबार, खेल, फैशन, फिल्म या सरकार, दिन भर की हर हलचल का सार। डिनर के साथ देखिए खबरें धुआंधार। बदल जाएगा खबरों को देखने का तरीका। देखिए खबर चालीसा रात आठ बजकर छप्पन मिनट पर सिर्फ Zee Business पर।
कमोडिटी बाजार की हर खबर पर बारीक नजर, खबर का ग्राउंड जीरो असर, आसान भाषा में हफ्ते का पूरा कमोडिटी एक्शन, तेजी मंदी से कनेक्शन, हर शुक्रवार शाम साढ़े चार बजे सिर्फ Zee Business.
रिजल्ट सीजन में आपको क्या चाहिए? सबसे पहले और तेज नतीजे, सही और सटीक विश्लेषण, नतीजों से पहले, नतीजों के वक्त और नतीजों के बाद शेयर के भाव का उतार चढ़ाव और परफेक्ट मूवमेंट, तीनों परफेक्ट मिलेंगे आपको सिर्फ Zee Business पर। देखते रहिए।
Co-powered by State Bank of India, the banker to every Indian.
प्रायोजक Motilal Oswal, think equity think Motilal Oswal, H D F C Sky, बनो अपने दम पे एक्सपर्ट। और फ्लेयर पेन्स, बस फ्लेयर और कुछ नहीं। प्रस्तुतकर्ता विश्व का सर्वश्रेष्ठ पतंजलि च्यवनप्राश, यह दिव्य है, अमूल्य है। प्रायोजक Patanjali Dantkanti toothpaste, complete oral health का सच। और पतंजलि केशकांति एडवांस, नए बाल उगाए, बालों को झड़ने व असमय सफेद होने से बचाए।
देश भर में दीपावली के उत्सव की धूम Zee Business पर देखिए एक शानदार कवरेज थ्रू the day, सिर्फ एक्सक्लूसिव कवरेज muhurat trading पर Zee Business पर देखिए।
टेक शेयरों में तगड़ी खरीदारी से शुक्रवार को दिन की ऊंचाई पर बंद हुआ अमेरिकी बाजार। डाउ करीब चार सौ अंक उछला तो नैस्डैक पौने तीन सौ अंक दौड़ा। अमेरिका को मूडीज का बड़ा झटका, भारी भरकम कर्ज, बढ़ते घाटे और राजनीतिक अंडेबाजी के चलते क्रेडिट आउटलुक को स्टेबल से घटाकर नेगेटिव किया। शुक्रवार को सोना करीब तीस डॉलर गिरकर उन्नीस सौ चालीस डॉलर के पास तो चांदी ढाई परसेंट लुढ़ककर साढ़े बाईस डॉलर के नीचे आई। कच्चा तेल दो परसेंट चढ़कर बयासी डॉलर के पास। Coal India, Eicher, SAIL, Hindustan Copper और सन टीवी ने पेश किए दमदार नतीजे। टाटा केमिकल्स, बायोकॉन और ग्लेनमार्क अनुमान से कमजोर। दीपावली पर कमोडिटी मार्केट को बड़ा तोहफा, muhurat trading के मौके पर एनसीडेक्स लॉन्च करेगा सूरजमुखी तेल का वायदा। प्रधानमंत्री मोदी ने हिमाचल के लेपचा बॉर्डर पर जवानों के साथ मनाई दीपावली, देशवासियों को दी शुभकामनाएं।
देश और दुनिया में प्रकाश का ये उत्सव दीपावली बड़े धूमधाम से मनाया जा रहा है। आज हम शुरुआत कर रहे हैं दीपावली के इस खास अवसर पर संवत दो हज़ार अस्सी के muhurat trading session की। आज मैं चित्तौड़गढ़ से आपको और आपके सारे परिवार को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। स्वागत है आप सबका इस दीपावली के खास शो में। नमस्कार, मैं हूं Anil Singhvi.
और नमस्कार, मुंबई स्टूडियो से मैं हूं दीपांशु भंडारी। अनिल जी, स्वागत है आपका। दिवाली की ढेरों शुभकामनाएं सर आपको, और आशा करते हैं कि जितना बेहतरीन पिछला संवत रहा है बाजार के लिए, हम सब के लिए, उतना ही शानदार ये आने वाला साल दो हज़ार अस्सी भी हम सब के लिए रहे। सर बहुत बहुत दिवाली की ढेरों शुभकामनाएं आपको सर।
बिल्कुल। और दीप, जब आप इतनी शुभकामनाएं दे रहे हैं तो पहले आपको, हमारी पूरी टीम को, जो कि पर्दे के पीछे है, पर्दे के ऊपर है, आगे दाएं बाएं ऊपर नीचे सब तरफ जो हमारे चुपचाप काम काम करने वाले हमारे सारे सहयोगी हैं, उनको दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और सबसे ज़्यादा शुभकामनाएं हमारे सभी दर्शकों को जो इतना प्यार और भरोसा हम पर बनाए रखते हैं। और जब आपने इतनी अच्छी शुभकामनाएं दी तो मैं आपको सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ जिससे कि आपकी ये दिवाली बहुत अच्छी हो जाए, और वो ये कि अगर आपको लगता है कि आपने पिछले एक साल में पिछली दिवाली से इस दिवाली तक बहुत पैसा बनाया है, बाज़ार बहुत अच्छे रहे हैं, सब कुछ बढ़िया हुआ है, तो मैं आपको सिर्फ एक सेंटेंस में कहना चाहता हूँ कि अगली दिवाली इस दिवाली से आपके लिए बहुत बेहतर होगी, ये भरोसा रखिए। और मुझे लगता है कि अभी भी हिंदुस्तान में पैसा बनाने के, इस मार्केट में पैसा बनाने के, निवेश के अलग अलग तौर तरीकों में, एसेट क्लासेस में पैसा बनाने के अगले एक साल में ढेरों मौके आएंगे। और अगर जिन्हें लगता है कि हमने बहुत पैसा बना लिया, वो शायद गलत साबित होंगे। अब भी ये बाज़ार आपको आने वाली दिवाली तक और आने वाले कई सालों तक बहुत अच्छी वेल्थ बनाने के मौके देगा। बस आपको हमको उसी की तैयारी करनी है।
बिल्कुल सर, तो बड़े पॉजिटिव नोट पर हम शो की शुरुआत कर रहे हैं, नए साल की शुरुआत कर रहे हैं। शुभ दिन भी है, दिवाली का अवसर है, मौका है और आने वाला ढाई घंटा काफ़ी एक्शन पैक्ड रहने वाला है। अनिल जी अपनी स्ट्रैटेजी भी आपको देंगे, हमारे सारे मेहमान भी जुड़ेंगे और कुछ बेहतरीन पिक्स भी आने की तैयारी में है। उससे पहले आइए मैं एक बार आपको आज के अहम ट्रिगर्स बता देता हूं और फिर अनिल जी से कुछ अहम मुद्दों पर आज के लिए ही नहीं बल्कि इस आने वाले साल के लिए भी बात करी जाएगी। शुक्रवार का दिन शानदार रहा अमेरिकी बाजारों के लिए। चार सौ अंकों का उछाल आपने डाउ में देखा है। नैस्डैक आपका पौने तीन सौ अंक उछलते हुए दिखाई। डेज हाई पर अमेरिकी बाजार बंद हुए तो शानदार तेजी आती हुई दिखी। कच्चा तेल दो परसेंट उछला है, वैसे बयासी डॉलर के पास है, बट रीसेंट फॉल के बाद कंफर्टेबल हो गया है। पर एक चीज जो खराब है और बाजार बंद होने के बाद आई है वो है अमेरिका में क्रेडिट रेटिंग का आउटलुक। मूडीज ने घटाया है, आपको याद होगा फिच और एस एंड पी तो पहले ही डाउनग्रेड कर चुके हैं। मूडीज ने अपनी रेटिंग बरकरार रखी है ट्रिपल ए पर, पर आउटलुक स्टेबल से घटाकर नेगेटिव कर दिया है। ढेरों नतीजे भी आए हैं फ्राइडे और सैटरडे के दिन, जिसमें बड़े नंबर्स हैं Coal India, Eicher, SAIL, Hindustan Copper, Sun T V समेत तो काफ़ी सारे नंबर्स हैं। ज़्यादातर नंबर्स अच्छे ही आए हैं जो हमने सेकंड हाफ में आते हुए देखा है, तो वहां से भी एक्शन आपको आते हुए दिखेगा। अनिल जी, बहुत सारी चीज़ों पर बात करनी है सर, आज के लिए ही नहीं बल्कि आने वाले साल के लिए भी। आ, पहले तो एक बार जरा बताएं, आज हमने कुछ अलग तरीके से आ, अपनी स्ट्रैटेजी बनाई है सर और कुछ अलग अंदाज से आप व्यूअर्स के बात करने वाले हैं, जरा बताएं क्या प्लान करा है सर?
बिल्कुल दीप, और आज की स्ट्रेटजी है जो पूरे एक साल के लिए, संवत दो हज़ार अस्सी के लिए है, यहाँ से लेकर अगली दिवाली तक का। रोज़ की बात हम रोज़ करते हैं, वीकली पोजिशनल सारी चीज़ों की बात हम करते हैं कि कब कैसे मार्केट रहेंगे। और आपको याद ही होगा इस सीरीज़ की शुरुआत के पहले जब सब लोग बड़े दुखी थे और जब निफ्टी आपका अठारह आठ सौ उन्नीस हज़ार की रेंज में था, एक्सपायरी वहाँ हो रही थी और सबको डर ये लग रहा था कि अब ये अठारह हज़ार आठ सौ वाला कहाँ अठारह दो सौ पर रुकेगा या सत्रह हज़ार पर रुकेगा, साढ़े सत्रह हज़ार हो जाएगा। उस तरह के जब सबको डर थे तब हम लगातार यही बात कर रहे थे कि देखिए चौबीस घंटे और बहत्तर घंटे पेशेंट ने निकाल लिए, तो आप चिंता मत कीजिए। और अब तब से लेकर मतलब नई सीरीज से लेकर दिवाली तक आपके लिए मूड माहौल बहुत अच्छा रहेगा। बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी रखनी है, डरना नहीं है, घबराना नहीं है। और वो अब आपके सामने आता हुआ दिख रहा है कि किस तरह से दिवाली पर आप इस पूरे रनअप में जो इस सीरीज की शुरुआत हुई इसके हाईएस्ट पॉइंट को आज आप देखेंगे। सो मेरा ये समझना है आ, वो तो रनअप चल ही रहा है, लेकिन आज चूंकि मैंने कहा कि संवत दो हज़ार अस्सी के लिए मैं आपको स्ट्रेटेजी देना चाहता हूं, तो अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं शुरुआत करता हूं ग्लोबल मार्केट्स की स्ट्रेटेजी की, क्योंकि अल्टीमेटली हम एक हमारी इकोनॉमी दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी है, हम एक ग्लोबल मार्केट्स का हिस्सा है। तो पहले देख लेते हैं कि ग्लोबल मार्केट्स में किस तरह का मूड माहौल बनेगा। और दीप है, पहला ही सेंटेंस आप गौर फरमाइएगा, आपका मूड अच्छा हो जाएगा। और वो ये कि तमाम जितनी भी आशंकाएं हैं, अनिश्चितताएं हैं, ब्याज दरें ऊपर की तरफ है, महंगाई जैसा फेड चाहता है वैसे नीचे नहीं आती हुई दिख रही है, आ, इन सब के बावजूद और जो डर है लोगों के हायर फॉर लॉन्गर का, मैं बोल रहा हूँ उस सब के बावजूद अमेरिकी बाज़ार नए हाई बनाएंगे, इसकी मुझे पूरी पूरी उम्मीद है। तो पहले ही सेंटेंस में मैं आपको आ, पूरे मार्केट का आउटलुक दे देता हूँ कि अगली दिवाली के पहले अमेरिकी बाज़ार एक बार तो नया हाई बनाएंगे ही, इसकी मुझे पूरी भरोसा है। दूसरी बात, नैस्डैक में डाउ के मुकाबले में ज़्यादा बेहतर तेज़ी होने की उम्मीद लेकर आप चल सकते हैं, वहाँ पर ज़्यादा एक्शन दिखेगा। तीसरी बात यह कि अमेरिकी बाज़ारों में अगर मैं इतना पॉजिटिव हूँ तो उसके पीछे वजह क्या है? उसके पीछे वजह यह है दीप, दो वजह है। पहली वजह मैं बता दूँ कि जैसे ही अमेरिका में ब्याज दरें तेज़ी से घटने के संकेत आते दिखेंगे, या यूँ कहें कि घटने के संकेत ही आने शुरू हो जाएंगे, और जहाँ से ब्याज दरें टॉप होकर पीक होकर घटना शुरू होंगी, उस संकेत पर ही अमेरिकी बाजार आपको तेज़ दौड़ लगाते हुए दिखेंगे। अब ये संकेत आपको जाहिर सी बात है दिसंबर की पॉलिसी में तो मिलने वाला है नहीं, ये आपको मिलेगा तीन महीने, छः महीने, कब तक हो सकता है ये देखने वाली बात है, लेकिन होगा इसी संवत में दो हज़ार अस्सी में, और तब आपके लिए बढ़िया संकेत बनेंगे वहाँ से तेजी के। तो मेरा ये समझना है अमेरिकी बाज़ार सबसे बड़ा ट्रिगर जो अमेरिकी बाज़ारों के लिए होगा वो ये कि जब बाज़ार को ये क्लैरिटी मिल जाएगी कि ब्याज दरें पीक कर चुकी है, टॉप कर चुकी है, अब यहाँ से नहीं बढ़ेगी, घटना ही निश्चित है, और कितना घटना है वो देखेंगे, क्योंकि आज तो अभी भी ये डर है लोगों को फेड चेयरमैन के जिस तरह के बयान आते हैं कि ब्याज दरें बढ़ सकती है, तो वो डर जिस दिन निकलेगा उस दिन अमेरिका के बाजार दौड़ लगाएंगे। पहला तो ये है। और दूसरा चीज़ जो है दीप, मैं जो सोचता हूँ जो जो बड़ा ट्रिगर अमेरिकी बाज़ारों के लिए हो सकता है, दुनिया भर के बाज़ारों के लिए हो सकता है, वो है ये जो political tension, geo political tension, global राजनीतिक अनिश्चितता, रशिया यूक्रेन हुआ, इसराइल हमास हुआ, चाइना ताइवान हुआ। मेरा ये समझना है कि ये समस्याएं थोड़ी सी कम होती हुई दिखेगी, इनका अंत होगा। जो कुछ भी अपने हमने इस संवत दो हज़ार नवासी में उनासी में हमने जो शुरुआत देखी है इन इस तरह के संकटों की, इनकी में कमी और ख़त्म होने की तरफ ही आगे बढ़ेंगे। देखिए रशिया यूक्रेन लड़ते लड़ते थक चुके हैं, शायद ऐसा ही कुछ इसराइल हमास के साथ ही होगा। और जिस तरह का मूड माहौल है इस वक्त, शायद और ज़्यादा बुरी खबरें आपको सुनने और देखने को न मिले, ये मैं उम्मीद कर रहा हूँ। और इन सब के चलते सबसे बड़ा फ़ायदा भारत को होगा। और मैं आपको एक और बड़ा बोल्ड कॉल दे रहा हूँ, और वो ये कि इस संवत में कहीं न कहीं कभी न कभी हम कच्चे तेल को पचपन डॉलर के आसपास, साठ डॉलर के आसपास आते हुए देखेंगे, पचपन साठ डॉलर की रेंज में। और आप समझ सकते हैं अगर कच्चा तेल का इतना घटना, global political tension, geo political tension का कम होना, अमेरिकी बाज़ारों में ब्याज दरों का घटने का संकेत आना, ये सब कितना बड़ा फ़ायदे की हमारे बात हो सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। <coughs> लेकिन जो भी स्ट्रेटेजी है। उसके साथ मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ। मेरा पूरा पूरा अनुमान है कि ग्लोबल मार्केट्स में अगर सरप्राइज़ आया इस बार, इस साल, तो वो सरप्राइज़ तेज़ी की तरफ ज़्यादा होगा, मंदी की तरफ कम। और मेरा ये समझना है उनचालीस चालीस हज़ार तक की यात्रा तो कम से कम डाउ कर सकता है, यानी कि यहाँ से भी दस बारह परसेंट की तेज़ी अमेरिकी बाज़ार में हो जाए तो मुझे आश्चर्य नहीं होगा। अब मैं दो चीज़ें बताना चाहता हूँ इस एनालिसिस के पीछे जो दो बड़ी चीज़ें हैं, क्योंकि हर चीज़ का एनालिसिस करते हैं लेकिन अगले क्षण क्या होगा, अगले पल क्या होगा, न मुझे पता है न आपको पता है। तो ऐसे में कई सारी रिस्क होती हैं, उस रिस्क को भी ध्यान में रखना है। कुछ रिस्क ऐसी होती है जो हमें पता है और कुछ रिस्क ऐसी होती है जो हमें नहीं पता। तो पहले मैं अननोन रिस्क, जो रिस्क हमें पता नहीं है, अननोन रिस्क एक ही है कि जियोपॉलिटिकल टेंशन कहीं और से ना बढ़ जाए, क्योंकि मेरा एक दूसरा सबसे बड़ा पॉइंट जो मैं लेके चल रहा हूँ वो जियोपॉलिटिकल टेंशन का कि इस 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 साल कम होगी। और वो मैं इसलिए सोच रहा हूँ कि अगले साल के अंत में आप अमेरिका में चुनावों का माहौल बनते हुए देखेंगे, और चुनावों में जाने के पहले अमेरिका दुनिया भर में जितनी कम तनाव हो उस तरफ, उस दायरे में आगे बढ़ना चाहेगा। लेकिन फिर भी अगर समझिए कोई चाइना ताइवान हो जाए, कोई और कुछ बड़ा हो जाए, यूरोप में कोई दो चार देशों में कुछ अंदर सिचुएशन ख़राब हो जाए, आपस में लड़े झगड़े हो जाए, वो आपको मुझे पता नहीं है। तो वो एक अननोन रिस्क जो है वो जियोपॉलिटिकल टेंशन की है, और नॉन रिस्क एक ही है, और वो ये कि ब्याज दरों की रिस्क, ऊंची ब्याज दरों की रिस्क, ऊंची महंगाई की रिस्क जो आपको हमको सबको पता है। हम उम्मीद करें कि कहीं न कहीं पीक बनाकर जल्दी से नीचे आना शुरू होंगे, लेकिन अगर फ़र्ज करें कि अमेरिका में ब्याज दरें महंगाई ढीठ की तरह नीचे आए ना, इतने सारे ब्याज दरें बढ़ाने के बावजूद ऊपर बनी रहे और वो चार महीने छः महीने रह जाए, तो मामला गड़बड़ हो सकता है। हायर फॉर लॉन्गर अगर ये वाकई में सही साबित हो, और अगर समझिए मिड ईयर तक यानी जून जुलाई तक भी अगर संकेत ना बने कि ब्याज दरें कब कम होगी, तो फिर मामला गड़बड़ हो सकता है। तो ये नॉन और अननोन दो रिस्क है। अननोन तो कहीं से भी कुछ भी आ सकती है, आउट ऑफ सिलेबस है, ना आपको पता है ना मुझे पता है। लेकिन नॉन रिस्क में ये है कि अगर ब्याज दरें ज़्यादा लंबे समय तक ऊपर बनी रहेगी तो ये रिस्क है। तो ये मेरा पूरा इस साल के लिए ग्लोबल मार्केट का आउटलुक है।
चलिए, तो ज़्यादातर आउटलुक अनिल जी की तरफ से पॉजिटिव ही है। अननोन चीज़ वही होती है, जियोपॉलिटिकल रिस्क। किसने एक समय सोचा था यूक्रेन रशिया हो सकता है, किसने सोचा था एक डेढ़ महीने पहले कि इसराइल हमास युद्ध हो सकता है, बट उसके अलावा बाकी सारे फैक्टर्स अच्छे हैं। और एक अच्छी बात तो सर ने ये भी बोली, कच्चा तेल आपका पचपन डॉलर तक गिर सकता है, तो ये एक बड़ी राहत की बात होगी। हमारे फैक्टर्स कितने इंपॉर्टेंट रहेंगे? डोमेस्टिकली भी देखा है सर, हमारे बाजार अच्छे रहे, हमारे फ्लोज अच्छे रहे, हमारे निवेशक काफी अच्छे मूड में। इंडियन मार्केट के इंपॉर्टेंट फैक्टर्स क्या हैं?
भारतीय बाजारों में भी पहला सेंटेंस जरा दीप को फ्रेम में ही रखेगा। दीप के मैं चेहरे पे वो एक्सप्रेशन देखना चाहता हूँ जब मैं ये सेंटेंस बोलूँगा। दीप, भारतीय बाजार भी इस नए संवत में नया हाई बनाएंगे, ये आप पूरा भरोसा रख सकते हैं। बिल्कुल, I am sure <laughs> अब आपको अच्छा फील करेंगे।
बहुत बढ़िया
आप कहने में कह सकते हैं हम ज़्यादा दूर नहीं है, लेकिन डर सबको होता है और नया हाई बनाने का मतलब ये नहीं कि हम बीस हज़ार दो सौ बारह से बीस हज़ार दो सौ तेरह हो गए वो हाई बन गया। ढंग ढंग से बनेगा, अच्छा वाला बनेगा जिसको देख के आपको लगे कि हाँ वाकई में एक और नया हाई बना है। सो मेरा ये पूरा पूरा मानना है कि नया हाई बनना चाहिए। और एक ही चीज़ है जिस पर मैं आपको फोकस करने की कहूँगा कि अगर लोकसभा चुनाव के नतीजे ख़राब नहीं रहे, यानी कि जो मार्केट को जनरली ये चाहिए होता है कि जो एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट अगर वो कंटिन्यू करती है, तीसरी बार इलेक्शन जीत कर आती है, अपने दम पर सरकार बनाती है, अगर वो ठीक ठाक उसी की उम्मीद के आसपास रहे तो हमारे बाज़ार ग्लोबल मार्केट्स को जमकर आउट परफॉर्म करेंगे। और आउट परफॉर्म करने का मतलब क्या होता है, मैं आसान भाषा में आपको बता दूँ। अगर अमेरिकी बाज़ार बढ़ेंगे तो हम उनसे ज़्यादा बढ़ेंगे और अमेरिकी बाज़ार घटेंगे तो हम उनसे कम घटेंगे, ये ध्यान में रखिए। तो भारतीय बाज़ारों के लिए ये साल अमेरिकी बाज़ारों के मुकाबले में बेहतर प्रदर्शन का रहेगा। ऐसे में भारतीय बाज़ारों के लिए जो मजबूत सपोर्ट जोन रहेगा वो होगा अठारह हज़ार से अठारह हज़ार पाँच सौ। मेरे ख्याल से ये रेंज भारतीय बाज़ार आसानी से तोड़ेंगे नहीं, अनलेस कि कोई बहुत ही बड़ा चुनाव का रिजल्ट ऐसा आ जाए कि बिल्कुल उल्टा पुल्टा हो जाए। और अगर उसमें भी हम चुनाव के रिजल्ट के वक्त अगर समझिए उन्नीस हज़ार पाँच सौ पर हैं और चुनाव में ऐसा रिजल्ट आए कि भाई वापस सरकार ये वाली नहीं बन रही, तब तो आप अठारह हज़ार तोड़ने की सोच लें। अगर आप यही चुनाव के रिजल्ट के पहले बीस हज़ार पाँच सौ इक्कीस हज़ार पर हों तो आप अठारह साढ़े अठारह हज़ार भी नहीं तोड़ेंगे, रिजल्ट कैसा भी आ जाए। तो ये ये एक बड़ा सपोर्ट रेंज आपके लिए पूरे साल भर के लिए रहेगा। ऊपर की तरफ इक्कीस हज़ार इक्कीस हज़ार पाँच सौ की रेंज है जहाँ तक मार्केट जाने की कोशिश इस साल में ज़रूर करना चाहिए। तो ये मेरे ऊपर और नीचे के लेवल है। हाँ, इसमें एक ही चीज़ है, कई बार कुछ आ, बड़ी इवेंट्स ऐसी हो सकती है जो आपकी हमारी उम्मीद से अलग है, चाहे वो तेज़ी की तरफ हो चाहे मंदी की तरफ। फॉर एग्जांपल लोगों को इलेक्शन से लेके डर लगता है कि इलेक्शन में क्या होगा क्या नहीं होगा। क्या पता अगर इलेक्शन के बाद फिर से सरकार और ज़्यादा सीटों के साथ या उतनी मजबूती के साथ आए तो बाज़ार ऐसी दौड़ लगा सकते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। तो दोनों तरफ हो सकता है, जैसे जैसे हम इलेक्शन के नज़दीक पहुंचेंगे देखेंगे क्या कुछ होता है। लेकिन फिलहाल मेरे मेरा ये समझना है, और अगर ये पांच राज्यसभा पांच राज्यों के जो विधानसभा चुनाव के नतीजे आने वाले हैं, अगर इन नतीजों में भी कोई बहुत बड़ा झटका ना लगे तो बाज़ार यहाँ से भी और तेज़ी दिखाने की कोशिश कर सकते हैं। इलेक्शन के पहले ही नया हाई बना देंगे, ये मेरा मानना है अब से छः छः महीने के लिहाज से। आ, यहाँ पर भी रिस्क में मैं दो फैक्टर में दीप बांटना चाहता हूँ। पहली है नॉन रिस्क। नॉन रिस्क यही है और अननोन रिस्क, पहली अननोन रिस्क बता दूँ जो आपको हमें पता नहीं। अगर ग्लोबल मार्केट्स में किसी भी वजह से बड़ी गिरावट आ जाए, अमेरिका रिसेशन में चले जाए, अमेरिका को बड़ा डाउनग्रेड कर दे, या फिर कोई और नया पंगा चाइना से हो जाए, भगवान जाने, मतलब जो आपको हमको पता नहीं है, ग्लोबली कुछ अननोन चीज़ हो जाए तो उसका असर तो भारतीय बाजारों पर पड़ना ही है। तो वो एक अननोन रिस्क है।
एक अच्छी बात यह दीप के अननोन रिस्क में भारतीय बाजारों का फैक्टर कुछ भी है, हमारे यहाँ नॉन रिस्क का फैक्टर है। नॉन रिस्क क्या है जो हमें पता है, और रिस्क क्या है कि लोकसभा चुनाव में अगर यही सरकार वापस नहीं आती है तो यही सबसे बड़ी रिस्क भारतीय बाजारों के लिए इस साल में, और इसी को आपको प्ले करना है। तो जैसे जैसे हम इलेक्शन के नज़दीक पहुँचेंगे तस्वीर साफ होती हुई दिखेगी। बड़ा वक्त है, चार छः महीने का। पहली बाधा आपको पांच राज्यों के विधानसभा चुनावों की पार करनी है, उसका एक छोटा लिमिटेड इम्पैक्ट होगा। वहाँ से लेकर हम अगर ये नतीजे ठीक ठाक रहे तो वहाँ से लेकर हम यूनियन इलेक्शन तक तेज़ी के मूड में रहेंगे, जिसकी संभावना पूरी पूरी है। इस बीच में हम नया लाइफ हाई भी बना देंगे, अमेरिका भी आपको सपोर्ट कर देगा। उसके बाद इलेक्शन के आसपास देखेंगे वहाँ किस तरह के समीकरण बनते हैं। ये मेरा भारतीय बाजारों पर व्यू है और मुझे लगता है इक्कीस हज़ार इक्कीस हज़ार पाँच सौ का निफ्टी अगर सब ठीक ठाक रहा, इच्छा रही ईश्वर की, तो आप और हम जरूर देखेंगे।
और सर हमारे बुल मार्केट का फॉर्मूला भी था जो निकाला था, उसमें इक्कीस हज़ार के ऊपर के लेवल्स निकल कर आए थे, जो एक बड़ा लेवल और हमें टच करना है।
जी हाँ बिल्कुल, इक्कीस हज़ार अस्सी अगर मेरी याददाश्त सही है तो हमारा जो तीसरा बड़ा लेवल था जो हमने इस बुल मार्केट में आ, कि इस बुल मार्केट में कितनी तेज़ी, इसका जो टाइटल था आ, टॉप कब कहाँ कैसे, आ, मार्केट का टॉप। तो आमतौर पर मार्केट का टॉप कोई प्रेडिक्ट करने की कोशिश नहीं करता, हमने कोशिश की और हमने ये भी कहा कि इससे पहले कोई बड़ा साइजेबल करेक्शन आएगा नहीं। सो I think मेरे ख्याल से उससे पहले इक्कीस हज़ार अस्सी के आसपास का लेवल है दीप। सो इक्कीस हज़ार इक्कीस हज़ार पाँच सौ के आसपास की लेवल मैं मान के चल रहा हूँ जहाँ तक बाजार जाने की कोशिश कर सकता है। जी
हम्म तो ये है आपके लिए कुछ बढ़िया बातें आ रही हैं आने वाले साल में, आने वाले कुछ महीनों में एक नया हाई आपको बाजार लगा सकता है, इक्कीस हज़ार के ऊपर जाने की पूरी तैयारी है। तो सर ग्लोबल ज़्यादातर सपोर्टिव है, डोमेस्टिक फैक्टर्स आज जैसे आपने कहा ज़्यादातर सपोर्टिव हैं, तो ये बताइए फिर पैसा कहाँ बनने वाला है?
सब जगह आप कहाँ बना सकते हैं वो डिसाइड कीजिए। पैसा बनेगा, भरपूर बनेगा और बहुत बनेगा दीप। और आपको लग रहा होगा कि मैं हल्के में ये बात कह रहा हूँ, तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि काफ़ी सेक्टर्स हैं, काफ़ी स्टॉक्स हैं जो बढ़िया प्रदर्शन करेंगे और जो सेक्टर्स हम चुन रहे हैं मैं आपको बताने जा रहा हूँ, वहाँ पर ग्लोबल मार्केट्स के मुकाबले में आपका पैसा बहुत ज़्यादा बनेगा। पहला फार्मा, फार्मा सेक्टर में जो तेज़ी की शुरुआत हुई है कम से कम एक साल के लिए और अभी आगे बढ़ेगी, तो फार्मा पर हम बहुत बुलिश हैं, अभी भी पैसा बनेगा। और फार्मा में औरोबिंदो फार्मा जैसे शेयर हैं जिस पर हम लगातार बुलिश हैं। ये कभी आपको सरप्राइज कर सकते हैं। ऐसे स्टॉक्स जो ज़्यादा चले नहीं, मोस्ट हेटेड स्टॉक है, जहाँ वैल्यूएशन कंफर्ट है और जहाँ थोड़ी सी भी परफॉर्मेंस आनी शुरू होगी, जैसा कि इस तिमाही में आपने देखी, ये स्टॉक तीस से पचास परसेंट के रिटर्न आसानी से आपको दे सकते हैं। तो एज ए स्पेस, और इसलिए आपको याद होगा दिवाली ऑफर में हमारा पहला जो पिक था दो हफ्ते पहले सोमवार के दिन हमने फार्मा शेयरों को ही चुना था और फार्मा इंडेक्स में आपको फार्मा म्यूचुअल फंड्स में मैंने आपको एस I P करने की राय दी थी, तो फार्मा पहला है। दूसरा दीप एक बहुत इंटरेस्टिंग सेक्टर है जो सबको नापसंद है आज की तारीख में, कोई उसको देखना पसंद नहीं करता, लगातार नतीजे खराब आ रहे हैं। केमिकल्स केमिकल शेयरों की मेरा ये मानना है कि री रेटिंग होने की तैयारी में है और केमिकल शेयरों के जो इस तिमाही के मैंने नतीजे देखे उसमें शुरुआती संकेत आना शुरू हो चुके हैं कि ये शेयर अब घटेंगे नहीं। बुरी खबरों पर इन शेयरों को खरीदा जाएगा। जिन शेयरों में जरा भी रिवाइवल के संकेत आपको आते हुए दिखेंगे, ये शेयर कमाल करते हुए दिखेंगे। तीसरा है I T को लेकर। I T को लेकर मुझे लगता है कि धीरे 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 रुझान बनेगा। I T शेयरों में उतनी एक तरफा दमदार तेजी नहीं होगी, लेकिन रहेंगे ये तेजी के मूड में ही। तो ये buy on dip share, artificial intelligence से जुड़ी हुई कंपनियों में भी आपको बढ़िया खरीदारी होती दिखेगी। चौथा एक और सेक्टर जो मैं बताना चाहता हूँ, चौथा क्या दो हैं, दो छोटे सेक्टर हैं। लीकर वाली कंपनियाँ, जो शराब बनाने वाली कंपनियाँ हैं, मुझे लगता है उसके लिए ये अगला साल और आने वाले तीन से पाँच साल बहुत ज़बरदस्त तेजी के, जो कंजम्पशन पैटर्न में बदलाव हो रहा है और जिस तरह से प्रीमियम सेगमेंट में और डिमांड बढ़ रही है, लोअर सेगमेंट में डिमांड बढ़ रही है, मुझे लगता है लीकर सेक्टर काफ़ी अच्छा कर सकता है। टेक्सटाइल सेक्टर दबाव आ रहा है पिछले साल डेढ़ साल से, इसके भी थोड़ा चलने का वक्त आ, आ रहा है, लेकिन इसमें जो यान बनाने वाली कंपनियां हैं मुझे लगता है वहाँ पर ज़्यादा तेज़ी होगी, तो वहाँ पर भी आपको फोकस करना चाहिए। और आखिरी, ऐसे तो बहुत सारे सेक्टर्स हैं दीप जहाँ पर मैं बोल सकता हूँ, और आपको याद होगा पिछली बार हमने सरकारी बैंक, रियल इस्टेट, इन सारे सेक्टर्स पे ज़्यादा फोकस किया था। ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म देने वाली कंपनियां अभी भी अच्छे एक्शन में रहेगी, जिसमें आपको जोमेटो, पेटीएम, पीबी फिनटेक, इस तरह की जो कंपनियां हैं जहां पर आप रिजल्ट्स बेहतर होते हुए देख रहे हैं, <coughs> इन कंपनियों पर बढ़िया एक्शन आता हुआ दिख सकता है। जहां तक कुछ सेक्टर्स का सवाल है, ऑटो, कैपिटल गुड्स, ये मार्केट परफॉर्मर रहेंगे। अनाप शनाप पैसा बन गया, अब नहीं बनेगा, कोई एक आध स्टॉक बना दे अलग बात है। कंजम्पशन मजबूत रहेगा, यहाँ पर पैसा अब भी बनेगा। बैंक्स, चाहे वो सरकारी हो चाहे प्राइवेट बैंक्स हो, बहुत बड़ा पैसा नहीं बनाएंगे, नुकसान नहीं करेंगे आपकी वेल्थ में। ऐसा कोई सेक्टर मुझे नहीं दिख रहा दीप कि जहाँ नुकसान बहुत हो जाए, सबसे बढ़िया चीज़ ये है। लेकिन बड़ा पैसा बनने वाले में ये तीन चार सेक्टर हैं। हाँ, अगर और अगर किसी को बैंकिंग फाइनेंशियल सर्विसेज में प्ले करना ही है तो उनके लिए एन बी एफ सी ज़्यादा बढ़िया है। फाइनेंस कंपनियाँ प्ले करिए, स्टॉक एक्सचेंजेस खरीदिए, डिपॉजिटरीज खरीदिए, रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफ़र एजेंट्स खरीदिए। ये ये जो फाइनेंशियल सर्विसेज से जुड़े हुए स्टॉक्स हैं ये और भी अच्छा रैंक करेंगे। तो मेरा ये मानना है कि ये कुछ एक स्पेस है जहाँ पर आपके लिए इस साल पैसे बनाने के बहुत अच्छे मौके मिलेंगे। और आज मैं आपको हर आधे घंटे में पिक देने ही वाला हूँ, आप चाहें तो उसकी शुरुआत यहीं से कर सकते हैं।
बिल्कुल सर, शुरुआत यहीं से करते हैं। और मैं बस ये भी मेंशन करना था कि लास्ट ईयर जो पिक्स मेंशन करी थी उसमें भी बढ़िया रिटर्न्स आपको आते हुए दिखे थे, बढ़िया पैसा बनाया और इस साल भी कुछ बढ़िया आइडियाज आने वाले हैं। तो आइए हर आधे घंटे वैसे तो अनिल जी आपको एक स्पेशल पिक देने वाले हैं, करते हैं शुरुआत और लेते हैं अनिल जी की आज की पहली दिवाली पिक।
अनिल जी बताएं सर, आज का पहला स्टॉक।
तो दीप, आज का पहला स्टॉक वहीं से आया है जि, जिस सेक्टर की मैंने आपको जिक्र किया था कि मुझे पसंद है केमिकल सेक्टर, और आरती इंडस्ट्रीज़ इस सेक्टर से आपके लिए मेरी पहली पिक है। और आरती इंडस्ट्रीज़, कुछ मैं आपको ट्रिगर्स बता दूं, बेंजीन बिजनेस के लिए ग्लोबली और लोकली, यानी कि बाहर और हमारे यहाँ सबसे बुरा समय था, वो बुरा समय खत्म हो चुका है। मांग सुधरने के शुरुआती संकेत यहाँ पर आते हुए दिख रहे हैं और अभी जो सिंगल डिजिट के मार्जिन आए हैं इस कंपनी के, ये सिंगल डिजिट से हाई डबल डिजिट मार्जिन की तरफ कंपनी बढ़ती हुई दिखेगी आपको। करीबन करीबन अठारह से बीस परसेंट के आसपास की रेंज के मार्जिन फिर से मिल जाएंगे, डबल डिजिट मार्जिन की तरफ पहुंचती हुई दिखेगी। एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, सितंबर दो हज़ार चौबीस यानी कि यहाँ से लगभग आठ दस महीने बाद एक बड़ा एक्सपेंशन प्लान इनका पूरा होता हुआ दिखेगा, जो कंपनी के लिए बड़ा बूस्टर साबित होगा। इससे बड़ी ग्रोथ आती हुई दिखेगी। वैल्यूएशंस काफ़ी आकर्षक हैं और मुझे ये लगता है कि अगले साल का प्रॉफिट करीब करीब बारह सौ करोड़ ये कंपनी कर लेगी और इस हिसाब से वित्त वर्ष दो हज़ार पच्चीस की अर्निंग्स में लगभग पंद्रह के मल्टीपल पर ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है, जो काफ़ी सस्ता है। यहाँ से एक पी मल्टीपल की भी री रेटिंग होगी और साथ ही अर्निंग्स की भी री रेटिंग होती हुई दिख सकती है। ये मैं क्यों सोच रहा हूँ, उसकी वजह है कि इन इनके जो कुछ और एक्सपांशन प्लान्स किए हैं उसके चलते इनके जो रॉ मटेरियल कॉस्ट है उसमें काफ़ी बड़ी बचत आती दिखेगी। खर्चों में बचत करने के संकेत मैनेजमेंट ने ऑलरेडी दिए और ये सारी डेटा जो मैं दे रहा हूँ आपको मैनेजमेंट के गाइडेंस से, उनकी एनुअल रिपोर्ट से और उनकी कमेंट्री से निकाल कर दे रहा हूँ। उन्होंने गाइडेंस दिया है कि ईबिटा आपका एक हज़ार करोड़ का होगा वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस में, वित्त वर्ष दो हज़ार पच्चीस में सत्रह सौ करोड़ का और छब्बीस में उससे भी ज़्यादा चौबीस सौ करोड़ के आसपास का है। सो आप सोच लीजिए किस तरह की ऑपरेटिंग प्रॉफिट की ग्रोथ मैनेजमेंट गाइड कर रहा है। इस स्टॉक के बारे में एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ दीप, पिछले साल जिस तरह से एबी कैपिटल था ना, सबका कोसा हुआ स्टॉक, ये चलता ही नहीं, ये ज़िंदगी में कभी नहीं चलेगा, इसका कुछ नहीं हो सकता, रिजल्ट्स भी ठीक है, अच्छे भी आते हैं, फिर भी नहीं चलता। आरती इंडस्ट्रीज भी आज की तारीख में one of the most hated stock है, चलता नहीं है। मुझे लगता है कि ये शेयर भी एबी कैपिटल की तरफ स्लो स्टडी परफॉर्म करेगा। वायदा कारोबार में है, आपको कैश में डिलीवरी के तरह लेके खरीदना है। अगली दिवाली तक का लक्ष्य छः सौ पचहत्तर और आठ सौ दो लेवल का है, लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर तीन साल तक आप इस स्टॉक को रखते हैं अपने पोर्टफोलियो में तो करीबन करीबन बारह सौ के टारगेट के लिए इस स्टॉक को आप अपने पोर्टफोलियो में दो से तीन साल के लिए रख सकते हैं। तो केमिकल स्पेस से मेरा पहला स्टॉक है आरती इंडस्ट्रीज।
और टारगेट देखिए क्या आ रहे हैं, पाँच सौ के ऊपर की क्लोजिंग है, ऑलमोस्ट पाँच सौ ही मान लीजिए इसको, पौने सात सौ और आठ सौ नियर टर्म के लिए, और फिर थोड़ा और लंबा देखें बारह सौ, यानी कि यहाँ से भी दो ढाई गुना के रिटर्न्स ये काउंटर आपको दिखा सकता है आरती इंडस्ट्रीज। नतीजों के बाद भी इसकी बात करी थी और आज की पहली दिवाली पिक अनिल जी की तरफ से, और ऐसी कुछ और शानदार दिवाली पिक्स आएंगी सर के हर आधे घंटे में कुछ बेहतरीन पिक्स सर आपको देने वाले हैं। हमारे मेहमान भी जुड़ने के लिए तैयार हैं अनिल जी, उससे पहले क्योंकि आज का भी ट्रेडिंग सेशन तो होना है, खैर वॉल्यूम थोड़े कम होते हैं आज के दिन, बट आज के लिए कुछ खास बात या कहीं पर नजर रखनी होगी बाजार पर, आपका कुछ व्यू सर?
दीप, मैंने आज की स्ट्रेटजी पे ज़्यादा फोकस किया नहीं। सौ सवा सौ पॉइंट आपका गिफ्ट निफ्टी ऑलरेडी ऊपर दिख रहा है, बल्ले बल्ले है, दिवाली का दिन है। उन्नीस पाँच सौ के ऊपर की क्लोजिंग मिल जाए तो कहना ही क्या, और चवालीस हज़ार के ऊपर की क्लोजिंग मिल जाए तो कहना ही क्या। जिस पॉजिटिविटी के साथ मैं ये शो कर रहा हूँ, मुझे उम्मीद है कि ये दोनों ही काम हो जाएंगे आज। लेकिन फिर भी आज की क्लोजिंग को हमें कल की क्लोजिंग के साथ देखना है, क्योंकि कल फुल फ्लेजेड पार्टिसिपेशन वाला ट्रेडिंग सेशन होगा। आज एफ I S का पार्टिसिपेशन कम होगा, लेकिन मुझे लगता है उन्नीस पाँच सौ और साथ ही चौवालीस हज़ार, ये दो लेवल निफ्टी और बैंक निफ्टी के हैं जिनके ऊपर आज हम बंद होने की कोशिश करेंगे। और वहाँ बंद होते हैं तो नो कंप्लेंट्स, कोई प्रॉब्लम नहीं, बढ़िया है, सब कुछ बढ़िया है। बस आप सिंपल है, अच्छे स्टॉक्स में अपने पूरे भरोसे कन्विक्शन के साथ बैठे रहिए। उन्नीस हज़ार के आसपास बहुत लोगों को डर लगा था बेच कर निकल जाएँ, आगे क्या होगा, ये सब कुछ है। और आप देखिए आज वापस आप नए हाइज की बातें कर रहे हैं, तो ग्लोबली मूड माहौल बदलने में वक्त नहीं लगता, ऊपर नीचे बाजार चलेंगे। लंबी स्टोरी है, आपको पाँच सात साल के लिए पैसा लगाना है, पाँच सात दिनों के लिए और पाँच सात घंटों के लिए नहीं।
एब्सोल्युटली सर, तो ये बढ़िया आपको एक्शन आते हुए दिख रहा है। दिवाली का मौका है, हमारे सारे मेहमान भी बस जुड़ने के लिए तैयार हैं। जैसे अनिल जी ने आपको एक शानदार दिवाली पिक दी है, हर आधे घंटे अनिल जी आपको दिवाली पिक देने वाले हैं। हाँ, आपके रोज़ के चाहते एक्सपर्ट जो रोज़ हमारे साथ जुड़ते हैं वो आपके लिए दिवाली पिक लेकर आ रहे हैं बस कुछ ही देर में। और फिर कुछ और बड़े मेहमान भी, ये जो पूरा मुहूर्त सेशन है, कुछ और बड़े मेहमान बाजार के कई दिग्गज हमारे साथ शो पर भी जुड़ने के लिए तैयार हो रहे हैं। तो एक्शन आपके लिए आने वाला है, आने वाला दो घंटा काफ़ी एक्साइटिंग रहेगा। आइए उससे पहले आ, जैसा अनिल जी ने कहा, वैसे आज कुछ बड़ा एक्शन हम एक्सपेक्ट कर नहीं रहे हैं बाजार में, बट फिर भी थोड़ा स्टॉक स्पेसिफिक मूव्स आ सकती हैं, थोड़ा उतार चढ़ाव को कुछ काउंटर्स में हो सकता है, क्योंकि वीकेंड पर ढेरों नतीजे आपके लिए आते हुए दिखे हैं। तो कुशल और नुपुर भी हमारे साथ स्टूडियो में हैं तैयार muhurat trading session में। दिवाली की शुभकामनाएं आप दोनों को भी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। कुशल, आप करेंगे शुरुआत, जरा बताइए कुछ इंपॉर्टेंट नंबर्स जो आए हैं।
बिल्कुल, तो दिवाली की आपको और हमारे सभी दर्शकों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। और इसके साथ जो वीकेंड के दौरान नंबर्स आते हुए दिखे हैं उस पर मैं बात करना चाहूँगा। सबसे पहले कोल इंडिया नंबर्स काफ़ी अच्छे आते हुए दिख रहे हैं। मार्जिन्स बीस पॉइंट नौ परसेंट का अनुमान था, साढ़े सत्ताईस परसेंट के मार्जिन्स कंपनी ने क्लॉक इन किए हैं। साथ ही कंपनी का मुनाफा भी छह हज़ार आठ सौ करोड़ पर आता हुआ दिखा है, साढ़े बारह परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर भी आई है। ओ एन जी सी नंबर्स अनुमान से थोड़े कमजोर दिख रहे हैं। रेवेन्यू पैंतीस हज़ार एक सौ तिरसठ करोड़ पर आया है, छत्तीस हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए का अनुमान था। साथ ही कंपनी का कामकाजी मुनाफा भी उन्नीस हज़ार सात सौ करोड़ के अनुमान के मुकाबले अट्ठारह हज़ार तीन सौ साठ करोड़ पर आया है। मार्जिन बावन पॉइंट दो परसेंट के आसपास आती हुई दिखी है। थोड़ा पाँच छः परसेंट की यहाँ पर गिरावट है। मुनाफा करीबन दस हज़ार दो सौ करोड़ पर कंपनी ने दर्ज किया है। तो नंबर्स अनुमान से थोड़े कमज़ोर हैं। इनफैक्ट आपको यहाँ पर आइशर मोटर्स भी देखना चाहिए, नंबर्स काफ़ी शानदार आते हुए दिखे हैं। बीट है पच्चीस पॉइंट सात परसेंट के मुकाबले साढ़े छब्बीस परसेंट के मार्जिन कंपनी ने दर्ज किए हैं, तो अनुमान से बेहतर है। और मुनाफा भी नौ सौ तीस करोड़ का अनुमान था, एक हज़ार सोलह करोड़ पर कंपनी का आता हुआ दिख रहा है।
जहां तक बायोकॉन का सवाल है, नंबर्स कमजोर दिख रहे हैं, हालांकि प्रॉफिट थोड़ा अनुमान से बेटर है। करीबन एक सौ छब्बीस करोड़ पर कंपनी का प्रॉफिट आता हुआ दिखा है, एक सौ अड़सठ परसेंट की ग्रोथ है, पर मार्जिन्स कंपनी की इक्कीस पॉइंट चार परसेंट पर आई है। हमारा जो अनुमान था वो तेईस परसेंट का था, तो अनुमान से कमजोर मार्जिन्स कंपनी ने दर्ज किए हैं। ग्लेनमार्क फार्मा का भी ऐसा ही हाल है, नंबर्स मिस है एस्टिमेट्स के मुकाबले। एबिटा लेवल पर पाँच सौ अठासी करोड़ आए हैं, छह सौ पैंसठ करोड़ का अनुमान था। मार्जिन्स अठारह पॉइंट तीन परसेंट पर क्लॉक इन किया है, अठारह पॉइंट आठ परसेंट का अनुमान था, तो स्लाइटली मार्जिन्स आप कह सकते हैं इनलाइन है, लेकिन एक सौ बहत्तर करोड़ का मुनाफा था, इस बारी एक सौ अस्सी करोड़ का घाटा कंपनी दर्ज करती हुई दिख रही है। टाटा केमिकल्स नंबर्स कमजोर दिख रहे हैं, मार्जिन्स बीस पॉइंट पाँच परसेंट आते हुए दिखे हैं, बाईस पॉइंट सात परसेंट के मुकाबले। मुनाफा भी पाँच सौ चार करोड़ का अनुमान था हमारा, चार सौ अट्ठाईस करोड़ पर कंपनी ने क्लॉक इन किया है। रेवेन्यू फ्रंट पर भी पाँच छः परसेंट तक की गिरावट आती हुई दिख रही है। सेल नंबर्स बहुत ही बेहतरीन है, नौ पॉइंट छह परसेंट के एस्टिमेट के मुकाबले इस बारी तेरह परसेंट के मार्जिन आ गए हैं और मुनाफा भी बारह सौ चालीस करोड़ पर कंपनी ने दर्ज किया है, जबकि सात सौ चौहत्तर करोड़ का स्ट्रीट का अनुमान था। और अंत में हिंदुस्तान कॉपर नंबर्स काफी शानदार यहां पर भी है, तीस से बत्तीस परसेंट मुनाफा एक सौ पैंतीस परसेंट ग्रो कर कर इकसठ करोड़ पर आता हुआ दिखा है और आई फ्रंट पर भी अस्सी परसेंट की ग्रोथ है।
तो कुछ बड़े कंपनीज के नतीजे आए हैं और कुछ और बड़ी कंपनीज के नतीजे आपके पास भी हैं नुपुर, बताइए इनके बारे में।
बिल्कुल, दिवाली की शुभकामनाएं पहले तो सबको। और शुरुआत करते हैं सन टीवी के साथ। नतीजे आपको अच्छे दिखेंगे। सत्ताईस परसेंट की कंपनी की आय बढ़कर इस क्वार्टर में आती हुई नजर आई है। मार्जिन में भी आपको एक्सपांशन दिख रहा है। मुनाफा देखें तो चौदह परसेंट की ग्रोथ इस क्वार्टर में आती हुई नजर आई। कैश के काफ़ी सारे नतीजे आते हुए दिखे। B S E strong performance रही है स्टॉक की तरफ से भी और नतीजे भी उतने ही स्ट्रॉन्ग है। कंपनी की आय में देखें तो चौपन परसेंट की ग्रोथ आपको नजर आ रही है। कामकाजी लेवल पर कामकाजी मुनाफा चार गुना बढ़ा है और मार्जिन एक्सपांशन देखेंगे तो इक्कीस परसेंट से बढ़ के बावन परसेंट के मार्जिन होते हुए नजर आए। Life insurance corporation L I C के भी नतीजे आते हुए दिखे। कमज़ोर यहाँ पे क्वार्टर आया एल आई सी के लिए। नेट प्रीमियम इनकम करीबन उन्नीस परसेंट से गिरकर आते हुए दिखी। मुनाफा देखें तो पचास परसेंट की गिरावट आपको यहाँ पर भी नजर आएगी। बॉम्बे बर्मा पे भी रखनी है नज़र। कंपनी की आय देखें तो करीबन एक परसेंट की ग्रोथ आती हुई दिखी। कामकाजी लेवल पर मुनाफा देखें तो तेईस परसेंट की ग्रोथ नजर आ रही है। मार्जिन भी सोलह परसेंट से बढ़ के उन्नीस परसेंट के पहुंच गए। मुनाफा मुनाफा भी आपको एक सौ बाईस करोड़ का आते हुए दिखा है घाटे के अगेंस्ट। जी एस शिप शिपयार्ड पे भी आ, आपको रखनी है नज़र। कंपनी की आय में देखें तो बत्तीस परसेंट की ग्रोथ नज़र आ रही है। कामकाजी लेवल पे देखेंगे तो आपको एक परसेंट की ग्रोथ दिखेगी। पी टी सी इंडिया कंपनी की आय छः परसेंट से इस क्वार्टर में बढ़कर आती हुई दिखी है। मार्जिन भी देखें तो सात परसेंट से बढ़ के आठ परसेंट के होते हुए दिखे। और लास्ट में टी वी एस इलेक्ट्रॉनिक्स यहाँ पे आपको कमज़ोर नतीजे नजर आ रहे हैं। मुनाफा देखें तो साठ परसेंट की गिरावट आती हुई दिखी है।
ओके, और भी कई सारे नंबर्स है, बट हमने सिलेक्ट नंबर्स पर ही फोकस किया है क्योंकि कुछ बड़े नंबर जहाँ पर रिएक्शन है, हर स्टॉक में ऐसा रिएक्शन हो ज़रूरी नहीं आज के दिन आने वाला है। Don't worry, कल सुबह हम फिर से मुलाकात करेंगे और जो बाकी सारे नंबर्स हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया कुशल और नुपुर हमें ये नंबर्स बताने के लिए। आइए एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हमारे सारे मेहमान हैं तैयार, उनसे करेंगे बातचीत, लेंगे उनकी भी खास दिवाली पिक्स। बस दो मिनट में लौटेंगे हम।
S K I wishes you a happy and prosperous Diwali. S K I, grow with us.
इस दिवाली ऑनलाइन शॉपिंग कीजिए बेफिक्र, क्योंकि न्यू इंडिया इंश्योरेंस लाया है माई साइबर इंश्योरेंस पॉलिसी, जो आपको सुरक्षित रखता है अनऑथोराइज्ड ट्रांजैक्शंस और ऑनलाइन परचेज ट्रांजैक्शंस से। So have safe and happy Diwali. The New India Assurance Company Limited, India's premier general insurance company.
जब एक दिया जलता है, पूरा घर रोशन हो जाता है। सोचिए, जब आस्था के दीप जगमगाएंगे और प्रभु श्री राम के अयोध्या आगमन का उत्सव मनाएंगे तो कैसा अलौकिक दृश्य होगा, जो अपने आप में एक कीर्तिमान होगा और पूरी राम नगरी डूब जाएगी दिव्य अलौकिक दीपोत्सव की जगमगाहट में। आप भी सपरिवार इस विश्व कीर्तिमान का हिस्सा बने और अपनी अयोध्या नगरी को विश्व मानचित्र पर आने का उत्सव मनाइए।
भव्य दीपोत्सव उत्सव त्योहार है, ज्योतिर्मय तेज है, ये रोशनी की धार है, पाप पर प्रहार है, सच की जीत की हुंकार है, दिए से दिया जलाए राम राज सरकार है, राम राज सरकार है, श्री राम को नमन है, श्री राम।
ग्यारह नवंबर सरयू घाट पर आइए और प्रभु श्री राम की महिमा गुनगुनाइए।
स्वागत है आप सबका muhurat trading के इस खास शो में। एक्सपर्ट्स का दमदार पैनल है हमारे साथ तैयार, और दिवाली का दिन हो, मिठाई और पटाखे की बात ना हो तो ये तो हो ही नहीं सकता। तो मिठाई तो आप सब लोग खाएंगे, लेकिन पटाखे आपको छोड़ने हैं और हमारे सारे एक्सपर्ट तैयार हैं पटाखे छोड़ने के लिए। तो आइए बिगुल पटाखा शेयर लेते हैं हमारे सभी एक्सपर्ट से दिवाली के दमदार पिक। मैं एक ही साथ आप सबको हैप्पी दिवाली बोल देता हूँ। आप सबके लिए दिवाली बहुत मंगलमय हो, शुभकामनाओं आप आपको, आपके पूरे परिवार, आपकी टीम्स को, और उम्मीद करें कि ये नया साल दो हज़ार अस्सी आप सबके लिए बहुत समृद्धि भरा हो। शुरुआत करते हैं सेठानी साहब से। सिद्धार्थ जी बताएं सर, आपकी आपका पटाखा share।
Good afternoon Anil ji, good afternoon Deepanshu और गुड आफ्टरनून सभी को। विक्रम संवत दो हज़ार अस्सी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Happy Diwali to every one of you. ये जो विक्रम संवत दो हज़ार अस्सी है वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है बाजार के रिलेटेड, क्योंकि मार्केट का जो अस्सी बीस रूल है और विक्रम संवत दो हज़ार अस्सी है तो एकदम सूटेबल है दो हज़ार अस्सी और बहुत ही मंगलमय रह सकता है ये दो हज़ार अस्सी का विक्रम संवत बाजार के उपलक्ष्य में। तो अनिल जी, आज का जो पटाखा शेयर मेरा होगा वो बैंकिंग स्पेस से लेके आया हूं और वो है I D F C First Bank. I D F C First Bank top of the radar में है, डाइवर्सिफाइड रिटेल बैंक है, इंफ्रा इंफ्रा का जो उनका कंट्रीब्यूशन है बुक्स में वो कम हो रहा है, रिटेल में बढ़ते जा रहा है। दूसरे तिमाही के एन आई आई ग्रोथ दमदार इकतीस परसेंट, मुनाफा पैंतीस परसेंट से ग्रोथ हुए दिखे और हम उम्मीद कर रहे हैं छह परसेंट प्लस निम्स आ सकते हैं, net interest margin, return on assets भी एक पॉइंट चार परसेंट आ सकते हैं, लोन ग्रोथ दमदार रह सकता है पच्चीस परसेंट के करीब। I D F C first bank पे खरीदारी की राय है। टारगेट इस संवत से उस संवत तक एक सौ चौदह का रखे, एक एक चार।
ओके, तो I D F C first bank के पहला पटाखा शेयर सेठानी साहब का। सेठी साहब स्वागत है आपका भी, बताएं सर आपका पटाखा शेयर।
हाँ बिल्कुल अनिल जी, आ, दिवाली की आपको, दीपांशु को, सभी पैनलिस्ट को और Zee Business के लाखों करोड़ों दर्शकों को ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। अनिल जी, आज का जो मेरा पटाखा शेयर है, अब एक बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉक है, कई बार पहले भी रिकमेंड किया हुआ है निचले लेवल से, हम सभी ने किया हुआ है, संदीप ने भी किया हुआ है, सिद्धार्थ जी ने भी किया हुआ है। सी डी एस एल पे खरीदारी करने की सलाह रहेगी। अभी थोड़ी देर पहले आप भी चर्चा कर रहे थे, ये जितने डिपॉजिटरीज है, फिर रजिस्टर्ड ट्रांसफर एजेंट, हाल ही में मैंने केफिनटेक को भी रिकमेंड किया था। तो सी डी एस एल एक बेहतरीन कंपनी है और जिस तरह से भारत में डीमैट अकाउंट्स खुल रहे हैं, जो हमने कोविड के दौरान तीन करोड़ से तेरह करोड़ का आंकड़ा पार किया, वो भी अभी कुछ नहीं हुआ है, because हमारी आबादी है एक सौ चालीस करोड़। मुझे लगता है ये स्टॉक बहुत अच्छा करना चाहिए और ये one of the two depositories है भारत में। फंडामेंटल्स बहुत मजबूत है, एक हाईली अंडर पेनिट्रेटेड सेक्टर है विद ट्रिमेंडस अपॉर्चुनिटी। मुझे लगता है सी डी एस एल में करंट लेवल्स पे खरीदना चाहिए। मेरा इसमें अगले संवत तक का कंजर्वेटिव टारगेट है साढ़े बाईस सौ रुपये।
बाईस सौ पचास के टारगेट के लिए सी डी एस एल में करें खरीदारी, राय सेठी साहब की अगली दिवाली तक के लिए। सुमित जी का भी स्वागत, बताएं सुमित जी कौन सा पटाखा छोड़ रहे हैं आज आप?
नमस्कार अनिल जी, गुड इवनिंग। वेल सभी को सबसे पहले तो दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दिवाली अच्छे से मनाएं और फटाके छोड़ें और पूरे साल पैसा कमाएं। तो अनिल जी, मेरे पास जो स्टॉक रडार पे आया है वो है एक्सिस बैंक। बैंकिंग सेक्टर के अंदर मोमेंटम जारी है और आने वाले साल के अंदर बैंकिंग सेक्टर के अंदर यहाँ से एक बढ़िया मूव ऊपर की तरफ का देखने को मिलेगा। जो स्टॉक मेरे रडार पे है वो है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक एक हज़ार पच्चीस, एक हज़ार उनतीस के आसपास खरीदारी करें। एक्सिस बैंक में लॉन्ग पोजीशंस होल्ड करें जिन्होंने ले रखा है, और यहाँ पे कोई भी डिप आता है तो लोअर लेवल्स पे फ्रेश खरीदारी करें। एक्सिस बैंक के अंदर नीचे में जो सपोर्ट है एक हज़ार पाँच, एक हज़ार दस के पास है, तो एक हज़ार पाँच का स्टॉप लॉस लगा के खरीदारी करना है और ऊपर में जो टारगेट देखने को मिल सकते हैं one zero six zero, one zero seven zero, ये दो लेवल जल्दी ही आने वाले दिनों में ऊपर में देखने को मिलने चाहिए। ये शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग टारगेट है। पोजिशनल टारगेट ग्यारह सौ के ऊपर का बनेगा। एक हज़ार पाँच के स्टॉप लॉस से एक्सिस बैंक में खरीदारी करें एक हज़ार साठ और सत्तर के टारगेट्स के लिए।
एक हज़ार साठ सत्तर पहला टारगेट, ग्यारह सौ दूसरा टारगेट। अब तक तीनों एक्सपर्ट्स को बैंक्स और फाइनेंशियल सर्विसेज ये ज़्यादा पसंद आए। जैन साहब का भी स्वागत। बनाएं जैन साहब पटाखा शेयर।
बिल्कुल, first of all happy Diwali to you and Deepanshu ji और पूरी Zee Business की टीम को और सारे दर्शकों को। और जबरदस्त संवत होना चाहिए ट्वेंटी एटी, ये पैरेटो वाला संवत है और सिद्धार्थ जी ने थोड़ा सा एंगल बताया था। ट्वेंटी एटी इसमें इंडिया और मिड कैप और स्मॉल कैप ट्वेंटी परसेंट वाला है और अस्सी परसेंट पूरी दुनिया है और जनरल है। But India will do amazing and I feel कि eighty percent of your portfolio should be in small caps and mid caps. जो इनफॉर्मल से फॉर्मल हो रही है इकोनॉमी, उसका बहुत बड़ा बेनिफिट, जिस तरीके से डायरेक्ट टैक्सेस इनडायरेक्ट टैक्सेस का कलेक्शन है, तो I feel कि इसमें बहुत बड़ा रोल अभी ये स्मॉल कैप मिड कैप्स का होने वाला है। They are out performing and they will keep continuing out performing, क्योंकि असली रिप्रेजेंटेशन ऑफ इंडियन इकोनॉमी इसी कैप में दिख रही है। तो I am very bullish. और आज मैं जेम्स तो लाता ही हूँ, और जेम्स में इसको मैंने पहले कभी कवर नहीं किया, बट हमारे पैनल में शायद हमारे फंडामेंटल एनालिस्ट भले सिद्धार्थ जी हो, विकास जी सेठी साहब हो, इन्होंने शायद कवर किया हो। आ, वो स्टॉक है rate gain travel technologies limited, और ये स्टॉक बहुत गजब काम कर रही है, कंपनी बहुत गजब काम कर रही है। Data as a service, software as a service, leading SaaS player है ट्रैवल एंड टूरिज्म वर्टिकल का। ट्रैवल में जो अभी ग्रोथ आ रही है, जो टूरिज्म सेक्टर में ग्रोथ आ रही है, उसका बहुत बड़ा बेनिफिशियरी। और ये कंपनी अलग टाइप का काम करती है, एक्विजिशन और कन्वर्जन के लिए डेटा सप्लाई करती है और डिस्ट्रीब्यूशन का बहुत बड़ा काम है, और मतलब टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म और ये सब देती है। मार्केटिंग टेक्नोलॉजी, सोशल मीडिया के लिए जो हॉस्पिटैलिटी ब्रांड्स है उनको हेल्प करती है। सो अलग ही टाइप का यूनिक बिजनेस है एंड I feel आगे आने वाले साल बहुत जबरदस्त रहेंगे। वैल्यूएशन के लिहाज से ये महंगा जरूर दिखता है, बट इसका जो काम और जो मार्केट कैप है, उसको मार्केट कैप से देखिए हम जैसे कई बार एमटार के लिए बोलते हैं बहत्तर सौ करोड़ की सिर्फ कंपनी, और आगे आने वाले सालों में गजब का काम करने वाली है। तो इसको खरीदना है। और मैं क्योंकि दिवाली टू दिवाली और ये कई दिवाली तक और चलेगा ये स्टॉक, मल्टी बैगर लगता है मुझे, बट इसको आपको स्टैगर्ड वे में धीरे धीरे खरीदते रहिए। सिक्स सिक्सटी एट का प्राइस है, आप सिक्स हंड्रेड फाइव हंड्रेड की रेंज तक जैसे भी आए, कभी टूटता है मार्केट तो कोई जरूर नहीं कि ये नहीं टूटेगा, बट इसको स्टैगर्ड वे में बाई कीजिएगा। और it's a different story and a very big story. तो मुझे लगता है कि ये स्टॉक आराम से जो अपना हाइज बनाया सात सौ बीस का, इसको तो क्रॉस करेगा ही, और ये एक हजार रुपये का टारगेट देता हूं मैं आने वाले एक साल के लिए।
ओके, हज़ार रुपये के टारगेट के रेट गेन टेक्नोलॉजीज। और मैं आपको बता दूं जैन साहब, ये बार बार लगातार सेडानी साहब की लिस्ट में रहा है और अगर आप जब आप दे ही रहे हैं दिवाली का पटाखा शेयर, तो देखिए मतलब जो मतलब सेडानी साहब के चेहरे पे मुस्कुराहट आ रही है वो देखने लायक है। बोले कि आज मेरा सफल हुआ बार बार इसको लगातार देना। तो आप सेडानी साहब के चेहरे की चमक, मुस्कुराहट और उनकी अगर वो बोलेंगे तो वाणी में बहुत मिठास भी नजर आएगी। लेकिन उससे पहले मुझे आशू जी के पास पहुंचना है, बग्गा साहब भी जुड़ चुके हैं, तो थोड़ा सा मैं अपनी स्पीड बढ़ा रहा हूँ। आशू सर बहुत बहुत स्वागत है, बताएं सर आपका पटाखा शेयर।
अनिल जी, दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, पूरी Zee Business की टीम को, व्यूअर्स को। अनिल जी देखिए, मैं आपको जनरली मतलब आप तीन चार साल से हम बहुत वेल कनेक्टेड हैं, इन एंड आउट अच्छी तरह से जानते हैं, और आपने कई बार सुना होगा कि मैं मतलब ऐसे दिवाली या कोई बहुत ज़्यादा मैं मतलब एक पर्टिकुलर डे या उस पर टाइमिंग से बिलीव नहीं करता। बट अनिल जी, इस वक्त जो मार्केट का कॉम्पोजिशन है ना, तो मेरे पास अनिल जी मतलब एक पटाखा शेयर नहीं है। मुझे तो अगर पटाखा शेयर है तो अनिल जी अब मतलब मार्केट जिस स्ट्रक्चर पे है, हम न्यू हाई की तरफ बिल्कुल जा रहे हैं, बीस हज़ार क्रॉस कर रहे हैं, और अनिल जी मेरे पास जेन्युइनली कोई एक स्टॉक नहीं है। मतलब आप मुझसे पूछें सेल, भेल, N T P C, Tata power, D L F, Chambal, Ashok Leyland, मतलब इतना जोमैटो, इतना बड़ा स्प्रेड है अनिल जी। मार्केट इतनी अच्छी लग रही है इस बार, इतनी स्ट्रांग लग रही है, ऐसी स्ट्रेंथ अनिल जी मुझे रेयरली मैंने मार्केट में देखी थी। अनिल जी बिल्कुल स्ट्रेंथ ऐसी है, अगर मैं अभी आपसे पूछूं कि आप वर्ल्ड कप के लिए मतलब इंडियन टीम में से एक प्लेयर या दो प्लेयर चूज कर दीजिए, तो मुझे नहीं लगता कि अनिल जी कि आप एक रोहित शर्मा या एक श्रेयस अय्यर या, या विराट कोहली किसी एक को चूज कर सकते हैं। सब मैच विनर्स हैं अनिल जी, तो पूरा दाव जो है वो इंडियन टीम पे लगाना है। तो अनिल जी मैं मार्केट में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हूँ और it is very important on record that I must tell you कि मतलब अक्रॉस the board एक शायद I T को छोड़ के मतलब metals, auto, cement, D L F, मतलब रियल एस्टेट इतनी अच्छी लग रही है अनिल जी मार्केट। मुझे लगता है कि बिल्कुल या तो कुछ समझ नहीं आए तो इंडेक्स लॉन्ग करना चाहिए, नहीं तो वाइड स्प्रेड पोर्टफोलियो में बैठना चाहिए। अनिल जी मुझे लगता है बहुत अच्छा टाइम है, अगले तीन महीने छः महीने और ये साल जो मार्केट के लिए है बहुत पैसा बन सकता है अनिल जी सबका।
तो चलिए, आशु सर ने आपको पटाखा नहीं दिया, पूरी लड़ी दे दी है। इतने सारे पटाखे एक साथ दे दिए कि बस पूछिए मत। और अगर पूरी लड़ी जोर से जले तो सिंगल पटाखे के मुकाबले में लड़ी का तो मज़ा ही अलग है। बाकी उस लड़ी में कौन कौन से पटाखे होने चाहिए हमारे सारे एक्सपर्ट्स आपको बता ही रहे हैं। आइए बग्गा साहब का भी किया जाए स्वागत। सर बहुत बहुत स्वागत है, बधाई आपको दिवाली की। आज आपके लिए मेरे पास दो सवाल हैं। पहले ग्लोबल मार्केट्स में ये बताएं सर कि क्या अच्छा हो सकता है संवत दो हज़ार अस्सी में ग्लोबल मार्केट्स में और क्या ख़राब हो सकता है, ये दोनों चीज़ बताएं सर।
अनिल जी देखिए, अगर मैक्रो की तरफ से देखें, जो जीरो से पाँच परसेंट रेट बढ़ गए हैं, पाँच से दस तो नहीं जाने वाले, पाँच से सवा पाँच जाएगा और फिर अगले साल के अंत तक चार चार सवा चार के करीब आ जाने की पूरी उम्मीद है। तो रेट हाइक का जो डैमेज होना था वो हो चुका। दूसरा देखें तो कॉर्पोरेट अर्निंग्स होल्ड अप किए हैं, ग्लोबली कॉर्पोरेट अर्निंग्स ठीक रही हैं और कॉर्पोरेट लेवरेज इतना नहीं है, उल्टा कैश ज़्यादा है कॉर्पोरेट्स की बैलेंस शीट्स में। और तीसरा है कि बहुत बड़ा एक इम्पैक्ट आता है, अमेरिकन इलेक्शंस है अगले साल। और चौथा है जियोपॉलिटिकल, ताइवान का खतरा है, मिडल ईस्ट का थोड़ा बहुत खतरा है, बट वो जैसे हम पिछले महीने से कहते आए कि लगता नहीं कि ज़्यादा बढ़ने देंगे इसको अमेरिका और सऊदी, और वही हुआ। हमने देखा इसराइल का कॉन्फ्लिक्ट काफ़ी लिमिटेड रह रहा है, एक छोटे से पच्चीस स्क्वायर किलोमीटर के वर्ग क्षेत्र में वो सीमित रह रहा है और हमें लगता है सीमित रहना चाहिए। तो ये चार बड़े ट्रेंड्स हैं, बट जो डैमेज होना था इंटरेस्ट रेट से वो ज़्यादातर हो गया। अब खतरा ये है कि हायर फॉर लॉन्गर, ज़्यादा देर तक इंटरेस्ट रेट्स बढ़े रहेंगे तो उससे क्या इम्पैक्ट होगा और स्लो डाउन आएगा क्या इकोनॉमीज में और कॉर्पोरेट अर्निंग्स में। उसका आंसर इन शॉर्ट है हाँ, थोड़ा बहुत ज़रूर स्लो डाउन आता है। साथ में पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी जो अमेरिका में आएगी इलेक्शंस के चलते, उसका भी थोड़ा बहुत इम्पैक्ट आएगा। तो अब फिर जैसे पिछले साल के अंत तक लोग सोच रहे थे पहला छमाही अच्छा नहीं गुजरेगा और दूसरा छमाही अच्छा आएगा, उसका उलट हमने देखा। अब फिर कॉन्सेंसस स्ट्रीट स्ट्रीट का यही आ रहा है कि पहला छमाही शायद अंडर परफॉर्म करे, बट जैसे रेट कट की प्रोबेबिलिटी बढ़ेगी जून जुलाई तक, आप मार्केट को दौड़ते देखेंगे, मार्केट सरप्राइज कर सकता है इसमें भी। दूसरा रहेगा भारत। भारत में वॉलेटिलिटी आएगी क्योंकि नेशनल इलेक्शंस शुरू हो जाएंगे मार्च अप्रैल में और मई तक फिर नई सरकार बननी है, उसके चलते थोड़ी वॉलेटिलिटी आप देख लीजिए। और वेलफेयर मेजर्स में ज़्यादा खर्चा आएगा। अब देखिए मध्य प्रदेश ने साढ़े चार सौ का सिलेंडर घोषित किया, कल योगी जी ने घोष घोषणा की कि फ्री सिलेंडर यूपी के हर नागरिक को देंगे दिवाली पे और होली पे। इस तरह के वेलफेयर मेजर्स स्ट्रेच करेंगे गवर्नमेंट फाइनेंसेस को, और वो ज़्यादा एफ आईज को पसंद नहीं आता जब फिस्कल डेफिसिट बढ़ने लग जाता है। बट मैं यही कहूँगा एक साल के तौर पे मार्केट बहुत अच्छा दिख रहा है। अब ये हो सकता है कि फरवरी तक मार्केट पूरे साल का रिटर्न दे जाए, तो इसलिए टाइमिंग नहीं करना है, इसमें पैसा हर महीने लगाते रहना है। और चुनिंदा शेयर तो आप बता ही रहे हैं, हमारा दमदार पैनल बता ही रहा है, उससे देख के चलना है। मुझे लगता है कि Small cap large cap, small cap mid cap out perform हो गया है, अब लार्ज कैप की बारी आएगी अगले एक साल में, तो थोड़ा सा चेतावनी है स्मॉल कैप्स के ऊपर। तीन साल पांच साल पे आप ठीक हैं स्मॉल कैप मिड कैप में, बट अभी रिटेल पैसा बहुत जबरदस्त आ रहा है स्मॉल और मिड कैप में, और वहां पे थोड़ा अगर गड़बड़ होता है तो हमने देखा है कि इम्पैक्ट कॉस्ट बहुत हो जाती है। तो लार्ज कैप और क्वालिटी में रहना ये शायद बेटर रहेगा अगले साल के लिए। बट रिटर्न्स हैं अगले साल, मुझे लगता है अगले तीन चार महीने में साल के रिटर्न हो जाएंगे और उसके बाद शायद साइडवेज हो जाए मार्केट। तो इसलिए बने रहना है इन्वेस्टमेंट में और नया निवेश एवरेज करके एस I P के तौर पे वो करते रहना है।
बिल्कुल ठीक बात है। तो इन्वेस्टेड रहें, बने रहें, डटे रहें, ये राय है बग्गा साहब की। लेकिन जैसा आप जानते हैं कि बग्गा साहब की ग्लोबल मार्केट्स पर तो गहरी पकड़ है, राजनीति पर भी पकड़ कम गहरी नहीं है। अमेरिका की राजनीति तो राजनीति तो बहुत अच्छे से समझते हैं। अगले साल अमेरिका में भी चुनाव की सरगर्मियाँ शुरू हो जाएगी। इस साल के लिए भी बग्गा साहब ने कहा कि हमारे यहाँ इलेक्शन बड़ा ट्रिगर है। तो अगला सवाल जो इंटरेस्टिंग है बग्गा साहब से, वो मेरा यही होगा। बग्गा साहब, चूँकि सवाल थोड़ा मेरे लिए मुश्किल है, आपके लिए ईजी है, अमेरिका में और भारत में चुनाव कौन जीतेगा, उसका जवाब आप तैयार रखें। तब तक मैं जल्दी से, हमारे साथ एक और ख़ास मेहमान कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं, मैं उनसे मुलाकात करके बग्गा साहब के पास फिर से आता हूँ। बी एस ई के पूर्व अध्यक्ष और आनंद राठी ग्रुप के फाउंडर और चेयरमैन आनंद राठी साहब हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपको, पूरे परिवार को, आनंद राठी ग्रुप के सारे इन्वेस्टर्स को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। सर, डायरेक्शन आपसे यही चाहिए, ये दिवाली तो बहुत ही बेहतरीन सभी निवेशकों के लिए रही है, क्या उम्मीद की जाए अगले एक साल तक, अगली दिवाली तक?
अनिल, आपको और आपके सारे दर्शकों को मेरा नए वर्ष का शुभकामनाएं, दिवाली की शुभकामनाएं। और इस बार तो दिवाली वैसे भी देखिए सब जगह अच्छे से मनी है। इस बार this has been one of the best Diwalis. पिछले पाँच सात सालों में ऐसी दिवाली नहीं मनी थी। जिससे बात करें वो ऑप्टिमिस्टिक नजर आ रहा है। तो मेरा मानना है कि समय भारतवर्ष के लिए बहुत अच्छा है। हालांकि you know global situation में हमेशा ये बात आती है कि भाई इसमें स्लो डाउन आएगा क्या। दो तरह के व्यू है कि हाँ नहीं फिर थोड़ा स्लो डाउन आएगा, एक है कि नहीं आएगा। मेरा पर्सनली मानना है कि अब जो है जो नेगेटिव पॉइंट्स है वो <clears throat> almost peak पे आ गए हैं। तो चाहे इन्फ्लेशन की बात करें, चाहे इंटरेस्ट रेट्स की बात करें, इवन अमेरिका में बात करें, मेरा ये मानना है कि अमेरिका में पाँच परसेंट के आसपास ज़्यादा से ज़्यादा रेट रह सकती है, उससे ज़्यादा जाने की मुझे नहीं लगता है। और इंडिया में तो जैसे देख ही रहे हैं अपन, इन्फ्लेशन में लगातार कमती आ, कम होता जा रहा है। और यहाँ भी इंटरेस्ट रेट चूँकि अब यहाँ की जी सी आई का मार्केट जिस दिन खुल जाएगा फॉरेनर्स के लिए, ओवरऑल अनिल मैं समझता हूँ अगला एक वर्ष आ, बहुत अच्छा रहेगा मार्केट्स के लिए।
बिल्कुल, और पिछले एक साल में जब से आपकी कंपनी लिस्ट हुई आनंद राठी वेल्थ, तीन गुना से ज़्यादा शेयर हो गया। पिछले डेढ़ साल में ज़बरदस्त वेल्थ इन्वेस्टर्स की आपके शेयर में निवेश करके भी बनी है। राठी साहब, अब जानना ये चाहता हूँ कि अब अगले एक साल या तीन साल के लिए कौन सी थीम्स कहाँ आपको लगता है कि भारतीय निवेशकों का पैसा ज़्यादा बन सकता है?
देखिए अनिल, ऐसा है कि चूंकि देश की प्रगति बड़ी तेजी से बढ़ रही है और आज विश्व में सबसे ज़्यादा तेजी से अपने अपनी अर्थव्यवस्था चल रही है, इसलिए सभी क्षेत्रों में अभी आपने को बहुत बढ़िया देखने को मिल रहा है। देखिए ये क्या, ये flavour of the day change होता रहता है। एक साल कोई एक इंडस्ट्री आगे आती है, दूसरी आती है, पर तीन से पाँच साल की चूंकि आप बात कर रहे हैं, मेरे हिसाब से बाय एंड लार्ज सभी you know sectors बहुत अच्छे नजर आ रहे हैं। विशेषकर देखिए कुछ सेक्टर जो दब गए थे पीछे, I T, एक तो मेरा मानना है कि I T वापस जो है अच्छे से चलेगा। फाइनेंस बैंकिंग जो है, एन बी एफ सी जो है, जो ठीक कर रही है, आगे जाके भी ठीक करेगी, क्योंकि मैं समझता हूँ कि अभी इस समय बैंकों की बैलेंस शीट या कॉर्पोरेट्स की बैलेंस शीट, सभी बैलेंस शीट पे ध्यान अगर दें तो समझता हूँ this is one of the best you know time जब सभी बैलेंस शीट्स मजबूत हो गई हैं, प्रॉफिटेबिलिटी सभी जगह बढ़ती जा रही है, इसलिए N B F C, financial services, banking अच्छे नजर आ रहे हैं। फार्मा जो पीछे दबा हुआ था वापस ठीक आने हो गया, फार्मा में मैं बुलिश हूँ। इंफ्रा में लॉन्ग टर्म में बुलिश हूँ, क्योंकि ये देश की जो ग्रोथ है अगले पाँच साल दस साल में, ये this will be led by infra, कि जिस तरह की तेजी जिस तरह की इंफ्रा आपने देखना चालू किए हैं उसमें और बढ़ोतरी होती जाएगी, क्योंकि जिस देश की हिस्ट्री में, किसी देश की हिस्ट्री में देख लें, बेस्ट टेन ट्वेंटी इयर्स वो हैं जिस देश में इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्वेस्टमेंट हैवीली हुआ है, और वो साइकिल इंडिया में चालू हो चुका है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत अच्छा रहेगा। ये कुछ चुनिंदा जो सेक्टर्स हैं, मेरा मानना अच्छा करेंगे।
तो पूरे देश की ग्रोथ है तो बाजार में पैसा बनाना आसान है। थोड़ा सा आप फोकस करके infrastructure, pharma, banking, financial services पर निवेश करेंगे तो बेहतर होगा। सर, आज इस बड़े दिन आपने अपने बिजी शेड्यूल में से समय निकाला, Zee Business के दर्शकों को आपने मार्गदर्शन दिया, बहुत बहुत धन्यवाद सर। एक बार फिर से दिवाली की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
हमेशा आनंद है आपसे और आपके दर्शकों से बात करने में। Thank you, धन्यवाद।
जी सर, thank you sir, धन्यवाद सर। आइए बग्गा साहब हमारे साथ हैं। बग्गा साहब, में जो मैंने आसान सवाल का जवाब आपसे चाहा था और उसके लिए बहुत सारा समय भी मैंने आपको दिया, बताएं सर, भारत में और अमेरिका में इलेक्शन का क्या हाल रहेगा, कौन जीतेगा?
<laughs> बहुत आसान है अनिल जी, तो इसमें मैं नोटा लगाऊंगा, दोनों ही बहुत, इसमें पूरा साल पड़ा और हम आपको you know अभी एग्जिट पोल आएंगे स्टेट्स के तब भी हम प्रोग्रामिंग करेंगे, नतीजे आएंगे तब भी करेंगे, और फिर जैसे नेशनल इलेक्शन आएंगे अनिल जी, आपके साथ हम कंधे से कंधा मिला के बताएंगे लोगों को। बट ओवरऑल भारत आपने कैसे देखना अनिल जी, ये जरूर मैं कहूंगा। पिछले हफ्ते में लगभग चार हज़ार स्टूडेंट्स को मैंने कई बार एड्रेस किया और अपनी एक भारत के ऊपर प्रेजेंटेशन करी, और एक नॉर्वे से बड़ा ग्रुप आया था इन्वेस्टर्स का, उनकी पुरानी फॉर्मर मिनिस्टर ऑफ डिफेंस भी थी, उनके साथ दो दिन हमारे लगे सरकार की तरफ से मिलने। समीर अरोड़ा जी ने भी एड्रेस किया आके, एक्सिस बैंक के लोगों ने एड्रेस किया, अमिताभ ने। तो आ, ये बहुत बड़ी चीज है कि भारत जिस तरह से करवट बदल रहा है, और हमें यही देखना है, ये जो साढ़े तीन ट्रिलियन की इकोनॉमी है ये सात ट्रिलियन जा रही है। ये चीन जो दो हज़ार सात में था वो दो हज़ार ग्यारह तक सात ट्रिलियन पे पहुंच गया, सवा तीन ट्रिलियन से। उतना तेज तो हम नहीं ग्रो करेंगे, बट सात परसेंट रियल ग्रोथ बहुत मुमकिन है, ग्यारह बारह परसेंट नॉमिनल ग्रोथ, और इसके सामने कॉर्पोरेट ग्रोथ तेरह से पंद्रह परसेंट ग्रो हो सकती है अगले पांच से सात साल दस साल के लिए। तो ये आप सोचिए कि पांच साल बाद आपका मार्केट भी जो सवा तीन ट्रिलियन साढ़े तीन ट्रिलियन की आ, के रेंज में है, वो मार्केट आपका डबल होगा सात ट्रिलियन पे। तो इसमें पार्टिसिपेट जरूर करना है। मैं तो ये प्रण करवा रहा था हर एक छात्र को कि एटलीस्ट पांच सौ रुपए का आप एस I P शुरू करिए और बने रहिए भारत में। और इसमें क्या है अनिल जी, जो ये कल आंकड़े आए धनतेरस का, तीस हजार करोड़ का सोना और चांदी खरीदा गया, चार सौ टन चांदी, इकतालीस टन सोना भारत में खरीदा आ, हमारे रिटेल कंज्यूमर्स ने। ये जो नंबर्स निकल के आ रहे हैं, अब आप देखिए डेढ़ ट्रिलियन डॉलर की कंजम्पशन इकोनॉमी वो जब साढ़े तीन ट्रिलियन बनती है वहां पे क्या होता है, और सवा दो हजार डॉलर का जो पर कैपिटा इनकम पांच हजार साढ़े पांच हजार पे पहुंचता है, वो बिल्कुल नक्शा बदल देता है मार्केट का। तो इसलिए हमें पोजीशन करना है। दिवाली का वक्त है, जरूर हाँ मैं कहूंगा सबसे आपके आ, बहुत मैसिव हमारा व्यूअरशिप है Zee Business का, सबसे कहूंगा कि एस I P जरूर करिए। सत्रह हजार करोड़ भारतीय निवेशक डाल रहे हैं हर महीने, उसको पचास हजार करोड़ पहुंचाइए, फिर हमें किसी विदेशी निवेशक की तरफ देखने की जरूरत नहीं है और सबका पैसा बनेगा।
जी <laughs> ना ना सर, बिल्कुल भी नहीं, आपका आदेश हमारे सर आंखों पर, और बिल्कुल जैसा बग्गा साहब ने कहा वैसा ही होगा। और रहा सवाल इलेक्शन के नतीजों का बताने का, तो बग्गा साहब आपको अभी बता देंगे, तो आगे फिर इतने समय तक टीवी करते करते बग्गा साहब को समझ में आ गया, हुक करके रखना जरूरी है। चलिए इसी नोट पर लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, जल्द लौटेंगे, लौटे लौटते ही एक और आपके लिए दिवाली स्पेशल पिक आ रही है, बने रहिए हमारे साथ।
S K I wishes you a happy and prosperous Diwali. S K I, grow with us.
Sir, tailoring unit कल शुरू हुई है। बहुत धन्यवाद सर।
उन्हें लड्डू खिलाओ।
सर, वो आदमी कौन है?
उनके डिपॉजिट से ही तो तुम्हारा टेलरिंग शॉप का लोन मिला है।
मुझे मुझे पता ही नहीं था, मैं उन्हें धन्यवाद करती।
कोई बात नहीं, वो नहीं चाहते कि तुम उनका धन्यवाद करो। इसाफ हृदय फिक्सेड डिपॉजिट के साथ आपका हर डिपॉजिट किसी के सपनों को साकार करता है।
The power to dream bigger. ESAF Small Finance Bank. Joy of Banking.
S K I wishes you a happy and prosperous Diwali. S K I, grow with us.
इस दिवाली ऑनलाइन शॉपिंग कीजिए बेफिक्र, क्योंकि न्यू इंडिया इंश्योरेंस लाया है माई साइबर इंश्योरेंस पॉलिसी, जो आपको सुरक्षित रखता है अनऑथोराइज्ड ट्रांजैक्शंस और ऑनलाइन परचेज ट्रांजैक्शंस से। So have safe and happy Diwali. The New India Assurance Company Limited, India's premier general insurance company.
S K I wishes you a happy and prosperous Diwali. S K I, grow with us.
पापा को ब्रेवरी मेडल मिला है। He is a major in army, सबको प्रोटेक्ट करते हैं। करण, तेरे पापा क्या करते हैं? रोहन, तेरे डैडी। करण, बताना।
He is an L I C agent.
That's great. कभी सोचा है हमें अचानक कुछ हो गया तो?
तो
करण के पापा हमारी फैमिली के फ्यूचर को प्रोटेक्ट करने के लिए सही एडवाइस देते हैं।
हमें अपने लाखों एल I C agents पर गर्व है जो हर एक का जीवन सुरक्षित बनाते हैं। एल I C में हम आपका स्वागत करते हैं। अपनी नजदीकी एल I C शाखा से संपर्क करें।
S K I wishes you a happy and prosperous Diwali. S K I, grow with us.
Muhurat trading का स्पेशल दिन है, नए संवत की हो रही है शुरुआत और बस बाजार भी खुलने के लिए है तैयार। प्री ओपन सेशन आपके लिए होने वाला है, रोज की तरह पंद्रह मिनट का प्री ओपन सेशन होगा, बीच में रेट्स भी सेटल होंगे, अनिल जी से ओपनिंग स्ट्रेटजी भी बात करेंगे और फिर सवा छः से सवा सात आज muhurat trading होने वाली है। तो प्री ओपन सेशन के लिए हैं हम तैयार। वैसे तो ग्लोबल हैंडओवर शानदार रहा है, कोई फ्यूचर्स के संकेत आपके लिए नहीं आने वाले हैं। गिफ्ट निफ्टी भी आज ट्रेड नहीं कर रहा है क्योंकि आज है संडे।
सारा एक्शन कल सुबह होने वाला है, बट हमारे बाजार प्री ओपन के लिए इस समय तैयार होते हुए आपको दिख रहे हैं। वॉल्यूम्स कम होंगे तो पहले टिक पर ज़्यादा बड़ा मूवमेंट नहीं आए तो आप ज़्यादा सरप्राइज मत होइए, बट हाँ साढ़े छः सौ अंक ऊपर आपको सेंसेक्स दिख रहा है, ढाई सौ अंक ऊपर आपको निफ्टी दिख रहा है। बढ़िया है, प्री ओपन पर अच्छे कुछ संकेत आते हुए दिख रहे हैं। ऑफकोर्स कई सारे नतीजों का आपको रिएक्शन होने वाला है, ढेरों स्टॉक्स के नंबर्स आए थे, कई सारे कैश के भी नंबर्स आए। एक्चुअल रिएक्शन कल सुबह आएगा, बट आज कुछ रेट्स का सेटलमेंट आपको होते हुए दिखेगा, तो कुछ अच्छा एक्शन भी आज होने वाला है। आ, कुछ नंबर्स पर भी रखनी है नज़र। कोल इंडिया के नंबर्स आए थे, ओ एन जी सी था, यहाँ पर आपको एक्शन बनते हुए दिख सकता है। आयशर मोटर्स के बढ़िया नंबर्स आए हैं, बायोकॉन जिस पर एक्साइटमेंट पर थोड़ा मिस था, यहाँ पर आपको नंबर्स का रिएक्शन आते हुए दिखेगा। रुपया आज ट्रेड नहीं कर रहा है, बट वैसे हमने देखा फ्राइडे के सेशन पर रिकॉर्ड लो रुपए में आपको आते हुए दिखा। कुछ टेक्निकल ग्लिचेस भी हुए थे, उसकी वजह से भी इंपैक्ट आपको जरूर आते हुए दिखा था। आइए एक दो नतीजों की पहले बात कर लें। आज वैसे तो फुल ट्रेडिंग सेशन नहीं है, बट फिर भी कुछ स्टॉक्स पर रिएक्शन आ सकता है। आयशर मोटर्स, सिद्धार्थ जी आपसे राय लेना चाहूंगा इन नंबर्स पर, कैसे दिखे आयशर के नंबर सर और आगे का व्यू क्या बनता है?
मुझे लगता है कि आयशर के वॉल्यूम्स में काफी चैलेंज रह सकते हैं आने वाले समय में भी, और ये सेगमेंट में मुझे सबसे बेहतरीन टी वी एस मोटर्स ही लगता है। तो मुझे लगता है कि आयशर मोटर को अभी अगर पोजिशनली अगर आप अवॉइड करें या दूसरी कोई कंपनी को चुनना चाहे तो नतीजों के हिसाब से मुझे लगता है कि वॉल्यूम्स में दिक्कत रह सकती है आने वाले समय में। तो मैं तो बेट करना चाहूंगा टी वी एस मोटर्स पे टू व्हीलर सेगमेंट।
मोटर्स पर व्यू अच्छा बन रहा है सिद्धार्थ जी का, इस पर रखते हैं नजर। कोल इंडिया, एक बार सेठी साहब आपसे राय लेना चाहूंगा नंबर्स पर। बाजार में भी काफी एक्साइटमेंट रहा है इस स्टॉक को लेकर और प्री ओपन में जबरदस्त एक्शन के लिए भी तैयार हो रहा है। I don't know final rates कहां सेटल होते हैं, बट एक बार कोल इंडिया पर आप अपना व्यू दे दें प्लीज।
बेहतरीन नतीजे आए और खास करके मार्जिन्स में जो एक्सपेंशन देखने को मिला काबिल तारीफ है और ये स्टॉक पसंद भी है और कुछ दिन पहले मैंने रिकमेंड भी किया हुआ है और मुझे लगता है यहाँ से भी बहुत अच्छे अपसाइड इसमें देखने को मिलेंगे। तो जिन्होंने लिया हुआ उनको तो बने रहना है। चूंकि आज गैप से खुल रहा है तो फ्रेश खरीदारी की थोड़ी रुकावट के बाद खरीदारी करने की सलाह रहेगी। बाकी it's a great stock to be in for long term.
बढ़िया स्टॉक है, लॉन्ग टर्म के लिए रखिए इस पर नजर, एक्शन में आ भी सकता है। बी एस ई जैन साहब, स्टॉक में जबरदस्त एक्शन हमने देखा है, नतीजे भी दमदार आए, चौवन परसेंट आय बढ़कर आई, मुनाफा साढ़े तीन गुना बढ़कर आए, ऑपरेशनल भी अच्छा नंबर्स थे, ऑलरेडी अच्छी रैली हो गई, दो हज़ार के ऊपर ही है। बी एस ई पर एक बार अपना व्यू दे sir।
Bullish on the stock और डिस्क्लेमर है कि स्टॉक को बहुत निचले लेवल्स पे रेकमेंड किया हुआ, तो काफी सारे clients, friends, followers, family relatives हो सकते हैं, एसोसिएट्स होल्ड कर रहे हो, बट एक्सीलेंट स्टोरी है। और जिस तरीके से उनका अब जो डेरिवेटिव्स में जो इम्पैक्ट आया है, मतलब इतने सालों से आ, काफी मेहनत कर रहे थे और अब जाके जो रिजल्ट्स आए हैं तो मुझे लग रहा है कि आगे आने वाले दिन और भी बेहतर रहेंगे। मार्केट शेयर उनका धीरे धीरे डेरिवेटिव्स में बढ़ रहा है, उनका सेंसेक्स का फ्यूचर, और सेंसेक्स देखिए जो ब्रांड है उस ब्रांड के हिसाब से पहले हम जब भी बात करते हैं मार्केट क्या क्या हो रहा है मार्केट में, तो लोग सेंसेक्स से ही रिलेट कर पाते हैं, बट अब निफ्टी है और निफ्टी के फ्यूचर्स चलते हैं। अब सेंसेक्स के फ्यूचर्स भी वैसे ही चलने लगे हैं। बैंक एक्स है, ये सारे प्रोडक्ट्स इनके आ रहे हैं। कैश मार्केट में भी अच्छी तेजी है तो उनके यहाँ पे भी लिस्टेड स्टॉक थोड़े ज्यादा है तो वो स्टॉक्स भी अच्छा कर रहे हैं। और मैंने काफी बार जेम्स में कवर भी किया है उन्हीं टाइप के स्टॉक्स जो म्यूचुअली मतलब एक्सक्लूसिव है, जो एन एस ई में नहीं और बी एस ई में। बट एनीवेज I feel कि कुछ भी नहीं हुआ और बहुत बड़ी रैली बाकी है और छह सौ से एक साथ जो अभी इक्कीस सौ रुपए तक पहुंचा है, ये थोड़ी फास्टर रैली हुई है। तो जिनको फ्रेश एंट्री लेनी है, जिन्होंने लिया वो तो कंटिन्यू करे, होल्ड करना। फ्रेश एंट्री के लिए थोड़ा सा कोई करेक्शन आ जाए तो अच्छा रहेगा, कम से कम भी तीन सौ चार सौ रुपये अगर निकल जाए कहीं भी ऊपर के लेवल से मार्केट करेक्ट होने पे, तब एंट्री लेने की कोशिश करनी चाहिए। But overall the results are good और आगे भी आने वाले दिनों में और अच्छे रिजल्ट्स आएंगे, ऐसा मेरा मानना है।
यह है आपके लिए बी एस ई जबरदस्त एक्शन में दिख सकता है। बग्गा सर से एक बार मेरे को रुपये पे व्यू लेना था। बग्गा सर, एक बार रुपये पर आपकी राय लेना चाहूंगा सर। फ्राइडे को रिकॉर्ड लो लगते हुए हमने देखा था, थोड़ा टेक्निकल ग्लिच भी आया था दस मिनट के लिए, उसका भी थोड़ा इंपैक्ट था, बट नॉनदलेस एक बार रिकॉर्ड लो बन गया रुपये पर। एक आउटलुक सर, यहाँ से रुपये की चाल कैसी रहेगी?
ये दीप, थोड़ा सा ये एक सरप्राइज था क्योंकि तेल की कीमतें तो कम हुई हैं और अगर आप हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट भी देखिए वो कम है, एक्सपोर्ट्स आपके बढ़े उल्टा, तो उम्मीद थी कि ये फंडामेंटल्स पे रुपए को थोड़ा सा सपोर्ट मिलना चाहिए, बट ये यही दर्शा रहा है कि पी एस यू बैंक्स नहीं उतरे सपोर्ट में, तो धीरे धीरे आर बी आई कैलिब्रेटेड वे में रुपए को थोड़ा नीचे आने देना चाह रहे थे। I think वो हो चुका है, यहाँ से और नहीं गिरना चाहिए रुपया, यहाँ से एक ठहराव आना चाहिए ज़रूर रुपए में। फंडामेंटल्स के तौर पे डॉलर गिरेगा, अगले साल डॉलर को नीचे आना चाहिए जब ये तय हो जाएगा कि चलो अब ये रेट हाइक यहाँ से और नहीं होंगे, वो चाहे फरवरी में आए या अप्रैल में आए, बट वो जब पड़ाव आता है वहाँ से डॉलर वीकन होना चाहिए और रुपया बाकी इमर्जिंग मार्केट करेंसीज के साथ और यहाँ से दृढ़ होना चाहिए। ये ज़रूर है कि आर बी आई कितना उसको दृढ़ होने देगा, तो वो इंटरवेंशन ज़रूर रहती है क्योंकि एक्सपोर्ट्स को देखते हुए और बाकी इमर्जिंग मार्केट बास्केट जो हमारे कॉम्पिटिटर्स हैं एक्सपोर्ट्स में, उनके साथ आर बी आई एक इनफॉर्मली देखते हैं कि रुपए को पेग करके रखें, तो थोड़ा बहुत रुपया हम अलाउ करते हैं। तो कैलिब्रेट तौर पे ऑर्डरली डिप्रिसिएशन यही आर बी आई का गंतव्य रहता है और वही मेरे ख्याल से रुपए में हुआ। बाकी फंडामेंटल तौर पे तो आ, हमारा जो फ्लोज हैं वो ज़्यादा बेटर ही हैं।
चलिए, तो यहां से और खराब नहीं होना चाहिए रुपया, ये बग्गा साहब की तरफ से थोड़ा सरप्राइजिंग है। और जैसा हम बता रहे थे फ्राइडे को एक ग्लिच भी हुआ था, रेयर रुपी ग्लिच हुआ था, उसकी वजह से भी थोड़ा इंपैक्ट हुआ। बग्गा सर बहुत बहुत शुक्रिया सर इस muhurat trading session में हमारा साथ देने के लिए। ऑफकोर्स आपसे तो थ्रू the year बात करनी है, बट आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने के लिए सर। आइए अनिल जी से अब लेते हैं उनकी आज की दूसरी दिवाली स्पेशल पिक। अनिल जी बताएं सर, आरती इंडस्ट्रीज के बाद अब दूसरा शेयर कौन सा है आपका?
दीप, एक कैश मार्केट का स्टॉक है जो हमने कुछ समय पहले भी रिकमेंड किया था रक्षाबंधन के वक्त, और एक बार फिर से मैं इस स्टॉक को रिकमेंड करने जा रहा हूँ, वो है शेयर इंडिया सिक्योरिटीज़। मुझे लगता है कि मार्केट में जिस तरह का पार्टिसिपेशन बढ़ रहा है रिटेल इन्वेस्टर्स का, जिस तरह से ऑप्शंस में वॉल्यूम बढ़ रहा है, जिस तरह से वायदा कारोबार के वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं, आ, मुझे लगता है कि ये कंपनी एकदम वेल पोजिशनड है उसका फ़ायदा उठाने के लिए। एल्गो ट्रेडिंग में बेहद मजबूत पोजीशन से कंपनी आगे बढ़ रही है और काफ़ी ज़बरदस्त मार्केट शेयर है। ऑप्शन ट्रेडिंग का करीबन करीबन पाँच परसेंट मार्केट शेयर है इस कंपनी के पास में। आप सोच सकते हैं कि जिस तरह से डेली ऑप्शंस डेली एक्सपायरी हो चुकी है, हर रोज़ कोई ना कोई ऑप्शन की एक्सपायरी हो रही है, उसके चलते जो वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं, तो अल्टीमेटली ये बढ़ते हुए वॉल्यूम का फ़ायदा कौन उठा रहा है ये आपको समझना चाहिए। तो जो ऑप्शंस मार्केट में पाँच परसेंट की वैल्यू मार्केट शेयर के साथ इनकी लीडरशिप है, उसका फ़ायदा इन्हें मिलेगा। हाल ही में इन्होंने रिटेल एल्गो प्रोडक्ट भी लॉन्च किया है you trade के नाम से, उसको भी रिस्पॉन्स अच्छा मिल रहा है। और एक हाई फ्रिक्वेंस ट्रेडिंग वाली एक कंपनी सिल्वर लीफ भी एक्विजिशन की है, उससे भी फ़ायदा होने वाला है। तो ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक दोनों तरीके से कंपनी आगे बढ़ रही है। ऑर्गेनिक तरीके से कंपनी ने कहा है कि अगले दो सालों में पच्चीस हज़ार से दो लाख कस्टमर्स इनके करने का प्लान है, यानी कि बहुत एग्रेसिव एक्सपेंशन प्लान्स इन्होंने रखे हैं रिटेल में एल्गो के लिहाज से भी अदरवाइज। तो आप समझ सकते हैं उससे किस तरह की ग्रोथ आ सकती है। और अब तक का ट्रैक रिकॉर्ड जो है फाइनेंशियल वो भी बेहद मजबूत है। पाँच साल की आय और मुनाफे का आप सालाना दर से देखें, सी ए जी आर जिसको हम कहते हैं, आप बिलीव नहीं करेंगे, आय इक्यावन परसेंट सालाना दर से बढ़ रही है और मुनाफा सतासी परसेंट, एटी सेवन परसेंट। जी हाँ, ऑलमोस्ट हर साल कंपनी मुनाफा डबल कर रही है, इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बावन परसेंट है, रिटर्न ऑन इक्विटी पैंतालीस परसेंट है। दमदार फाइनेंशियल्स है। मेरा अगले एक साल तक का लक्ष्य जो है, अगली दिवाली तक का, अठारह सौ और इक्कीस सौ रुपये, ये दो लक्ष्य हैं जिनके लिए आपको पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट करना चाहिए। और अगले दो से तीन साल का अगर आप व्यू लेकर चलते हैं तो ढाई से तीन हज़ार, यानी कि दो से तीन साल में ये स्टॉक दुगुना होने की ताकत रखता है, बशर्ते कि जो रिटेल का बूम है बाज़ार में बना रहे हैं, ऑप्शंस का ये वॉल्यूम बना रहे हैं, जो कि रहना चाहिए, उम्मीद तो अभी यही है। तो शेयर इंडिया ये एक दूसरा स्टॉक है जहाँ पर आपको निवेश करने की राय है। और मेरा ये कहना है कि हर दस परसेंट फॉल पर पाँच से दस परसेंट जो भी आपको ठीक लगे उस हिसाब से आप इन स्टॉक्स में जो आज मैं आपको दे रहा हूँ दिवाली पिक्स के तौर पर, उनमें आप एस I P करते रहें। दस दस परसेंट के फॉल पर अगर किसी भी वजह से आए, बाजार के मूड माहौल के हिसाब से, प्रॉफिट बुकिंग के हिसाब से, या कभी कोई एक आध रिजल्ट खराब आ जाए तो वहाँ पर आपको खरीदारी करनी है और एवरेज करना है। निवेश के लिहाज से खरीदना है, न कि ट्रेडिंग के लिहाज से। जी
अंडरस्टूड सर, तो निवेश के लिहाज से लीजिए, ना कि ट्रेडिंग के लिहाज से, बट बड़े टारगेट देखिए अट्ठारह सौ से इक्कीस सौ और फिर उसके बाद थोड़ा और पोजीशन लेंगे तो पच्चीस सौ से तीन हज़ार तक के टारगेट्स आ सकते हैं। आइए रेट्स भी हो गए सेटल और अनिल जी आपसे शुरुआती सत्र में क्या करना है ये भी जानना है। ज़बरदस्त शुरुआत हो रही है सर, करीब सवा सौ अंक ऊपर निफ्टी खुल रहा है उन्नीस पाँच सौ पचास के बेहद करीब। बैंक निफ्टी भी दो सौ पैंतीस अंक ऊपर खुल रहा है चवालीस हज़ार के ऊपर, इनफैक्ट चवालीस हज़ार चौवन के लेवल पर बैंक निफ्टी खुल रहा है। तो जो दो इंपॉर्टेंट लेवल आप बोल रहे थे सर, चवालीस हज़ार, उन्नीस पाँच सौ पचास, वहां पर आपको बाजार खुलते हुए दिख रहे हैं, क्या करना है सर?
दीप, वैसे तो आज का दिन स्टॉक्स का है, इंडेक्स का है नहीं, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि नीचे की तरफ उन्नीस चार सौ पचास, उन्नीस पाँच सौ ये मजबूत सपोर्ट का काम करेगा और अगर गैप से खुलने के बाद इस रेंज में आपको आता हुआ दिखे निफ्टी तो वहाँ पर आपको खरीदारी करनी चाहिए। ऊपरी स्तरों पर उन्नीस पाँच सौ पचहत्तर से उन्नीस छः सौ पचास ये वो रेंज है जहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आएगी, तो यहाँ से थोड़ा और पचास पचहत्तर पॉइंट बढ़े तो वहाँ प्रॉफिट बुकिंग करके आप इंतजार कर सकते हैं वापस नीचे का। उन्नीस पाँच सौ के ऊपर अगर आज आप बंद होते हैं तो वेल एंड गुड, क्या कहना। बैंक निफ्टी का जहाँ तक सवाल है, तैंतालीस नौ सौ पचास चवालीस हज़ार पचास आखिरी बाधा थी, वहीं पर खुल रहा है, तो तैंतालीस नौ सौ तैंतालीस नौ सौ पचास बैंक निफ्टी आता है तो वहाँ खरीदारी का अच्छा मौका और वहाँ आ जाए तो बढ़िया भी है। शुक्रवार का हाई जो है वो तैंतालीस नौ सौ का है, तो एक गैप भी आपका पूरा आ जाएगा। बैंक निफ्टी पर उन्नीस तो तैंतालीस हज़ार नौ सौ नौ सौ पचास एकदम परफेक्ट रेंज है जहाँ पर एंट्री करनी चाहिए। ऊपर की तरफ चौवालीस हज़ार दो सौ से चवालीस हज़ार तीन सौ पचास ये टारगेट है जहां तक बैंक निफ्टी जा सकता है। निफ्टी के लिए भी गैप रहता है और ये गैप पूरा होगा आपका उन्नीस हज़ार चार सौ पैंसठ की पचहत्तर के आसपास अगर निफ्टी आ जाता है तो well and good, nothing like it, वहाँ मिल जाए तो फिर से एंट्री करनी चाहिए। तो उन्नीस चार सौ पैंसठ चार सौ पचहत्तर बहुत बढ़िया लेवल है। I don't know आ जाएगा या सोमवार को कल आएगा, वो देखने वाली बात है, लेकिन ओवरऑल व्यू क्लियर है, पॉजिटिव है, बाय ऑन डिप्स का है। दिवाली तक का व्यू हमारा बहुत क्लियर था, आप देख लीजिए नवंबर की सीरीज की शुरुआत से लेकर दिवाली तक आप टॉप पर अभी चल रहे हैं। और अभी भी मैं बता दूं अगले दस दिनों के लिए बायस बाय ऑन डिप्स का है। पच्चीस छब्बीस तारीख के आसपास रिव्यू करेंगे जब इलेक्शन का आखिरी चरण आएगा, वहाँ पर देखेंगे आगे किस तरह का माहौल बनता है, कितनी वोटिंग होती है, किस तरह के रुझान आते हैं। बट तब तक बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी के साथ आप आगे रह सकते हैं। आज के लिए तो दीप सिर्फ स्टॉक्स पे फोकस करिए, आज दिन स्टॉक्स का है, इंडेक्स का नहीं। आइए सेमको ग्रुप के जिमित मोदी साहब हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं, उनका भी स्वागत किया जाए। जिमित जी बहुत बहुत स्वागत है आपका, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, आपकी पूरी टीम को, आपके सभी निवेशकों को दीपावली की। बताएं सर, इस दिवाली से लेकर अगली दिवाली तक बाजार पर आपकी क्या है राय?
पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया अनिल ji to have me on the show today, और आपके सारे दर्शकों को दिवाली की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। और जहाँ तक ये दिवाली से अगले दिवाली की बात रहती है, I think हमारा व्यू ये है कि two thousand twenty four is a very important year. ये साल में अपने को जनरल इलेक्शन देखने को मिलेगा और अगले आ, आ, साल भर में जनरली हमने ट्रेंड देखा है कि हमेशा प्री इलेक्शन ईयर में एक अच्छी रैली आती है। ऑन एन एवरेज पिछले आप सात आठ इलेक्शन ले ले पिछले पच्चीस साल में, तो ऑन एन एवरेज ग्यारह से बारह परसेंट की प्री इलेक्शन रैली आई है। अगर इस टाइम भी ऐसा कुछ होता है तो आज हम तकरीबन उन्नीस पाँच सौ बीस हजार की निफ्टी के आसपास है, तो हम बात करें कि तक, एक साढ़े इक्कीस बाईस हजार की निफ्टी भी हो सकती है in the run up to the election. And अगर जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है वो कंटिन्यू होती है तो अगले दिवाली तक अपने को एक अच्छा अप ट्रेंड देखने को मिलेगा। सी ग्लोबली सारी मार्केट जो रही है पिछले साल भर में करेक्टिव फेज में रही है, but India actually relatively strongest रही है। अब सारे कम you know आप यूरोप देख ले, यू एस देख ले, और जब अब interest rate scenario next year में स्टेबल होगा, will see some decline और सारी ग्लोबल मार्केट्स भी रैली करना शुरू करेंगी, तो होगा क्या कि इंडिया जो रिलेटिवली अभी तक सो जो स्ट्रॉन्गेस्ट है वहां पे I think सबसे बड़ा अपमूव देखने को मिलेगा। तो our view is that, जैसे आपने अभी बताया कि this is an entirely buy on dip market. ये मार्केट में पैनिक करने का या माल बेचने का समय नहीं है। कोई भी डिप आता है, कोई भी करेक्शन आता है, this has to be bought into for the next year.
बहुत बढ़िया, तो अगले साल तक आप उम्मीद कर सकते हैं करीबन करीबन बाईस हज़ार के आसपास निफ्टी जाता हुआ दिखे। प्री ओपनिंग सेशन में सेटल हो चुके हैं बाजार, और बता दूं आपको कहां से बड़ी बड़ी तेजी अब बड़ा एक्शन बनते हुए दिख रहा है। तो पहले मजबूत शेयर देख लीजिए, अच्छे नतीजों के दम पर कोल इंडिया दो परसेंट मजबूत है, ओ एन जी सी भी नतीजों के बाद डेढ़ परसेंट ऊपर खुलने को तैयार है, यू पी एल में मजबूती डेढ़ परसेंट की, आयशर मोटर्स के भी नंबर रहे दमदार, डेढ़ परसेंट ये भी ऊपर खुलता दिख रहा है। कंजम्पशन शेयरों की कहानी है मजबूत, डेढ़ परसेंट टाइटन में तेजी दिखेगी। पावर स्टॉक्स मजबूत है, एन टी पी सी और पावर ग्रिड एक एक परसेंट मजबूत खुलते दिख रहे हैं। हाँ, मैं आपको कमेंट्री में बोलना भूल गया, अगला साल भी पावर स्टॉक्स के लिए बेहद मजबूत रहेगा। जिस तरह की पावर की डिमांड है और जिस तरह से ग्रोइंग इकोनॉमी में पावर की डिमांड बढ़ने वाली है, ये शेयर अभी भी आपको अच्छा पैसा बना के दिखें देंगे। पावर सेक्टर के प्लेयर, चाहे वो पावर प्रोड्यूसर हो, पावर डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसमिशन करने वाली कंपनियां हो या पावर इक्विपमेंट बनाने वाली कंपनियां, मतलब पावर से जुड़े हुए सभी शेयरों में आपको बढ़िया एक्शन देखने को मिलेगा। मेटल्स में हल्की फुल्की खरीदारी, टाटा स्टील लीड करता हुआ सवा परसेंट मजबूत है। ऑटो में आयशर के बाद हीरो मोटोकॉर्प भी मजबूत खुलने की तैयारी करता दिख रहा है, एक परसेंट ऊपर टाटा मोटर्स और महिंद्रा भी है, जो हमारी पिछली दिवाली की पिक्स रहे हैं टाटा मोटर्स वगैरह। मजे की बात देखिए, निफ्टी के पचास के पचास शेयर मजबूती के साथ खुलने को तैयार है आज हरे निशान में, और इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए, इससे बढ़िया हैप्पी दिवाली क्या होगी। घंटी की मधुर आवाज़ दिवाली के इस muhurat trading session में आपके मेरे कानों में गूंजने को है तैयार, और हम एक दमदार शुरुआत के लिए भारतीय बाजारों में तैयार होते दिख रहे हैं। जी हाँ, आ चुके हैं उन्नीस हज़ार पाँच सौ चालीस, एक सौ ग्यारह अंक, वाह, पहला आंकड़ा एकदम शुभ आंकड़ा नजर आया है मुझे, एक सौ ग्यारह अंकों का तेजी के साथ निफ्टी ने की शुरुआत, पौने दो सौ अंक मजबूत खुलता हुआ बैंक निफ्टी और पूरे चार सौ दस अंक ऊपर। जी हाँ, चार सौ दस अंकों का, चार सौ दस रनों का ही टारगेट दिया है नीदरलैंड्स को जीतने के लिए। एग्जैक्टली उन्हीं आंकड़े पर खुलता हुआ हमारा सेंसेक्स। तो आइए सेंचुरी मार्कर उन्नीस पाँच सौ पच्चीस पर निफ्टी मजबूती के साथ, बैंक निफ्टी तैंतालीस हज़ार नौ सौ पचास के आसपास, हम यही कह रहे थे कि तैंतालीस नौ सौ के आसपास आ जाए तो गैप पूरा हो जाएगा और उन्नीस चार सौ पैंसठ के आसपास आ जाए तो निफ्टी का भी गैप पूरा हो जाएगा। Let's see what happens, but मजबूती के साथ शुरुआत होती हुई दिख रही है इस वक्त भारतीय बाजारों की। आइए कौन से स्टॉक्स एक्शन में देख लीजिए। मजबूत है, जबरदस्त स्टॉक्स में एक्शन आपके लिए होता हुआ दिख रहा है। आ, सबसे पहले आपके सामने रख दूं, हाँ आ, जी हाँ, कोल इंडिया पौने तीन परसेंट की तेजी के साथ है टॉप गेनर। एन टी पी सी में डेढ़ परसेंट का उछाल और यू पी एल भी सवा परसेंट मजबूत खुलता हुआ दिख रहा है। नतीजों के बाद आइशर मोटर सवा परसेंट मजबूत है। I T शेयरों में इन्फोसिस, विप्रो लीड करते हुए तेजी को एक एक परसेंट की मजबूती यहां आपको दिखेगी। अदानी पोर्ट पौन परसेंट मजबूत है और साथ ही साथ अदानी एंटरप्राइजेज भी एक परसेंट मजबूत खुलता हुआ दिख रहा है। ये है स्टॉक्स जो एक्शन में। टाटा ग्रुप के stocks, Tata consumer, Tata power, Titan, Tata motor सब मजबूती के साथ खुलते दिख रहे हैं। निफ्टी में सिर्फ दो स्टॉक ऐसे हैं जो आपको लाल निशान में दिखेंगे, वो भी नाम के लिए हैं, दस बीस पैसे नीचे खाली, वो भी एक ही बचा है भारती एयरटेल, बाकी पचास में से पचास उनचास शेयर मजबूत है। आइए वायदा कारोबार की तरफ। कोल इंडिया दो परसेंट की तेजी के साथ है टॉप गेनर। बायोकॉन में डेढ़ परसेंट का उछाल आपको नजर आएगा और हिंदुस्तान कॉपर भी डेढ़ परसेंट मजबूत है। मनापुरम डेढ़ परसेंट की तेजी के साथ है। आईबुल हाउसिंग सवा परसेंट मजबूत है। मदरसन यहाँ पर सवा परसेंट की तेजी। आरती इंडस्ट्रीज हमारा pick of the year Diwali pick, यहाँ पर भी एक परसेंट के आसपास की तेजी आपको नजर आएगी। ये स्टॉक है जो आपके लिए मजबूती के साथ ट्रेड करते हुए दिख रहे हैं। कमजोर क्या है वायदा कारोबार के शेयर, वो भी मैं आपको बता दूं। ग्लेनमार्क नतीजों के बाद कमजोर होता हुआ तीन परसेंट नीचे। मेरे ख्याल से फार्मा स्पेस में सबसे कमजोर नतीजे ग्लेनमार्क के आए हैं। महानगर गैस दो परसेंट नीचे खुलता हुआ दिख रहा है और मुथूट में पौन परसेंट का नुकसान। एक बार फिर से इंडेक्स बता दूं, उसके बाद दीप आपको बताएंगे कैश मार्केट के स्टॉक्स का हाल। उन्नीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस के आसपास सौ पॉइंट ऊपर स्टेबल होता हुआ निफ्टी और बैंक निफ्टी भी तैंतालीस हज़ार नौ सौ सोलह तैंतालीस हज़ार नौ सौ के आसपास का हमें जो एक गैप फिल करना था, लगभग वहां पर पहुंचकर तैंतालीस नौ सौ पचहत्तर के आसपास डेढ़ सौ अंक मजबूत है। दीप बताएं कहाँ है आपकी नज़र?
अनिल जी, कैश के तो ढेरों स्टॉक्स पर आपको एक्शन आते हुए दिख रहा है। पहले कुछ नतीजों का जो रिएक्शन है वो मैं आपको बता देता हूं। बी एस ई जबरदस्त इसके नतीजे आए थे, रेडार पर रखें। L I C, Bombay Burma, Garden Reach, P T C India, T V S Electronics, यहां पर भी आपने नतीजों का एक्शन आते हुए देखा है। कई सारे और स्टॉक्स हैं जहां पर आपको इस समय मूव आती हुई दिख रही है, रखिए इन पर नज़र, कुछ बढ़िया एक्शन आपको बनते हुए दिख रहा है। आ, ट्राइडेंट में आपको एक अच्छी मूव आती हुई दिख रही है। मदरसन सुमी वायरिंग अच्छा दिख रहा है। I R F C में हो रही है खरीदारी, इसके साथ ही आप खरीदारी आते हुए देख रहे हैं देवयानी इंटरनेशनल के स्टॉक में। टाटा इलेक्सी आज अच्छा दिख रहा है, सवा परसेंट पॉजिटिव ट्रेड करते हुए। J S W energy power stock की आप बात ही कर रहे थे, वहां पर मूव है। जोमैटो जो हमारे रेडार पर थोड़े टाइम रहा है और इस साल का एक स्मार्ट आउट परफॉर्मर है, आज muhurat trading session इस पर भी हो रही है खरीदारी। Bank of India, Gland Pharma, यहाँ पर पॉजिटिव एक्शन आपको बनते हुए दिख रहा है। एन एच पी सी में पॉजिटिविटी आपको आती हुई दिख रही है। इसके अलावा खरीदारी आपको बनती हुई दिख रही है मैक्स हेल्थ केयर जैसे काउंटर्स में भी, और पूनावाला फिनकॉर्प एक और काउंटर जो एक्टिवली बाजार के रेडार पर रहता है, यहाँ पर अच्छा एक्शन बन रहा है। आ, कुछ काउंटर्स हैं जहां पर आपको थोड़ी वीकनेस भी आती हुई दिख रही है, बट अनिल जी ब्रेथ बाजार की बढ़िया है और मिड और स्मॉल कैप में भी एक चुस्ती वाला एक्शन आपको आते हुए दिख रहा है। तो ज़्यादातर पॉजिटिविटी की तरफ ही ट्रेड्स आ रहे हैं। कैश मार्केट का भी पार्टिसिपेशन अच्छा खासा आते हुए दिख रहा है। मिड और स्मॉल कैप का मूव अच्छी है। ब्रॉडर मार्केट में जो रैली का मूड माहौल है इस साल अच्छा रहा है। करीब पिछले साल से इस साल बत्तीस परसेंट मिड कैप इंडेक्स आपका ऊपर गया है, छत्तीस परसेंट स्मॉल कैप इंडेक्स ऊपर गया है, और आज भी muhurat trading के सेशन के दिन सर वही एक्शन आपको बरकरार दिख रहा है।
ओके, तो ज़बरदस्त मजबूती और कुछ बेहतरीन पिक्स आपके लिए आने की तैयारी में हमारे एक्सपर्ट्स की तरफ से। उससे पहले जिमित मोदी सेमको ग्रुप से हमारे साथ है इस वक्त। एक बार जरा जिमित जी, चूंकि बाईस हज़ार की निफ्टी का अनुमान बता रहे हैं अगले साल के लिए, अगले संवत के लिए, जिमित जी जल्दी से बताएं कि आपको क्या पसंद है, कहाँ पैसा लगाना चाहिए इस मार्केट में।
सो I think sectorally अगर देखें अनिल जी तो uh, पहले तो real estate as a sector I think बहुत ही uh, अच्छा अपट्रेंड में, काफ़ी लंबा कंसोलिडेशन हमने देखा है रियल एस्टेट सेक्टर में और uh, अभी ऐसा लग रहा है कि अगले छः से बारह महीने के लिए this sector should throw up a lot of winners. तो काफ़ी सारे विनर्स uh, uh, ये सेक्टर से आएंगे और टिपिकली एक बास्केट अप्रोच लेना चाहिए uh, ये सेक्टर को प्ले करने के लिए। uh, दूसरा सेक्टर uh, जिसमें आपने भी थोड़ी बात की, तो I think power, energy and उनके रिलेटेड जो स्टॉक्स है उसमें uh, काफ़ी अच्छा सेटअप, काफ़ी काफ़ी अच्छी मोमेंटम दिख रही है। अगेन ये uh, अगले डेढ़ दो साल तक के लिए ठीक है। I mean I don't think कि ये सेक्युलर कंपाउंडर्स है, बट हाँ करंटली करंट अपसाइकल में पावर एनर्जी रिलेटेड जो बिजनेसेस है वहां पर भी uh, अच्छी मूव देखने को मिल रही मिलेगी। I think जो तीसरा सेक्टर है जो थोड़ा स्लाइटली डिफेंसिव है बट वहां पर भी अच्छे कैटलिस्ट है, वो एक कंजम्पशन सेक्टर है। तो अगर आप देखो तो पिछले तीन चार साल में कंजम्पशन सेक्टर के शेयरों काफी बड़े अंडर परफॉर्मर रहे हैं, क्योंकि इन्फ्लेशन था, क्योंकि मार्जिन प्रेशर था, तो इन कारणों से ये शेयरों के भाव कुछ ज्यादा बढ़े नहीं है। बट अभी अगर अगर आप देखोगे तो हम एक फाइनली एक डिफ्लेशनरी साइकिल में जा रहे हैं, इनके मार्जिन बढ़ते हुए दिख रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि जो जो मिड या mid size F M C G consumption companies है वहां में वहां पर एक अच्छी मूव देखने को मिलेगी और एक ये डिफेंसिव के तरफ भी आ, आ, काम करेंगे। तो I think और चौथा जो स्पेस है वो है mid size banks और lender. So extremely large cap banks में we are not very excited, हमको नहीं लगता कि वहां पे बहुत ज़्यादा मूव देखने को मिलेगा। बट जो छोटी बैंक है, जो मिड साइज लेंडर्स है, जो टिपिकली पाँच से दस बिलियन डॉलर की मार्केट कैप के रेंज में है, वहां पे अच्छा एक्शन देखने को मिलेगा। And I think they are doing very very well. उनकी लेंडिंग उनकी लेंडिंग बुक्स में ग्रोथ अच्छी आ रही है। आ, आ, जो भी मार्जिन कंप्रेशन होना था वो पिछले ये क्वार्टर में हमने टू अ लार्ज एक्सटेंट देख लिया, तो आगे अर्निंग स्टेबल रहेंगी एंड ग्रोथ भी देखने को मिलेगी। तो I think ये पॉकेट्स में अपॉर्चुनिटीज हमको दिख रही है uh, uh, अगर आप एक से डेढ़ साल का व्यू ले मार्केट में पैसा बनाने के लिए।
हम्म तो बढ़िया अपॉर्चुनिटीज हैं बाजार में, और जैसे सर ने कहा बाईस हज़ार के लेवल से उनके निफ्टी पर भी हैं, तो अच्छा एक्शन रहेगा, अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी और पावर और एनर्जी तो हमारे रेडार पर रहा है, यहाँ पर भी आपको मोमेंटम दिखेगा। बहुत बहुत शुक्रिया मोदी साहब आज हमें अपना वक्त देने के लिए। एक बार फिर से दिवाली की आपको ढेरों शुभकामनाएं। आइए कुछ कॉल्स भी हैं तैयार, पहले चलते हैं सुमित जी के पास और लेते हैं उनकी पिक। सुमित जी बताएं सर।
दीपांशु, बाय का स्टॉक रडार पे आया है। ये स्टॉक में मैं बहुत लोअर लेवल से कंटिन्यूस बाइंग का मूव देते हुए आ रहा हूँ। स्टॉक का अभी भाव चल रहा है सत्तावन रुपये तीस पैसे, सत्तावन रुपये चालीस पैसे, fifty seven point thirty, fifty seven point forty का अभी भाव है। स्टॉक का नाम है Ujjivan small finance bank. Ujjivan small finance bank के अंदर मोमेंटम बनेगा, आज इसमें खरीदारी करें, अगले हफ्ते में इसके अंदर एक बढ़िया मूव ऊपर की तरफ का देखने को मिलना चाहिए। यहाँ पे सी एम पी पे खरीदारी करें, जिन्होंने ले रखा है वो लोग होल्ड करें। स्टॉक का जो नीचे में चार्ट्स के ऊपर सपोर्ट और स्टॉप लॉस बनेगा चौवन रुपए, चौवन रुपए पचास पैसे के आसपास बनेगा। तो चौवन के स्टॉप लॉस से उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक में खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा। ऊपर में जो टारगेट देखने को मिल सकते हैं, पहला टारगेट बासठ रुपए का, दूसरा टारगेट चौसठ रुपए का। ये दोनों टारगेट शॉर्ट टर्म के हैं, पोजिशनल टारगेट और ऊपर के देखने को मिलेंगे। तो खरीदारी करें चौवन के स्टॉप लॉस से बासठ और चौसठ के टारगेट्स के लिए।
बासठ और चौसठ के टारगेट के लिए खरीदारी करें उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक। आइए सिद्धार्थ जी के पास भी चलते हैं उनकी पिक के लिए। सिद्धार्थ जी बताएं सर।
देखिए दीपांशु, मुझे ऑटो स्पेस काफी अच्छा लग रहा है और ऑटो स्पेस में लग रहा है टू व्हीलर्स में टीवीएस मोटर्स। टीवीएस मोटर्स पे खरीदारी की राय है। शॉर्ट टर्म टारगेट आप रख सकते हैं सेवनटीन हंड्रेड रुपीज का, सत्रह सौ का। पोजिशनल टारगेट आप रख सकते हैं एटीन फिफ्टी का, अठारह सौ पचास का। टीवीएस मोटर्स मुहूर्त के लक्ष्य उपलब्ध में आप जरूर खरीदारी कर सकते हैं। मार्केट शेयर सत्रह परसेंट के करीब का है। इनके जो ब्रांड्स है अपाचे, जुपिटर, रोनिन काफी अच्छे ब्रांड्स है। मुनाफा बत्तीस परसेंट से ग्रो होते हुए दिख रहे हैं और दूसरे तिमाही के वॉल्यूम्स भी पांच परसेंट से ग्रो हो रहे हैं। डोमेस्टिक वॉल्यूम्स ये काफी इंपॉर्टेंट है, डोमेस्टिक वॉल्यूम्स करीबन ग्यारह परसेंट के सी ए जी आर से ग्रो हो सकते हैं एफ वाई ट्वेंटी फोर में। ये साल में हजार करोड़ का केपेक्स और न्यू ई वी के प्रोडक्ट्स आने वाले हैं, टू व्हीलर आने वाले हैं ई वी के, इलेक्ट्रिक व्हीकल के। टीवीएस मोटर्स पे खरीदारी की राय, शॉर्ट टर्म टारगेट सत्रह सौ रुपए का, पोजिशनल टारगेट अठारह सौ पचास टीवीएस मोटर्स।
सत्रह सौ और अठारह सौ पचास के targets T V S Motors already life high पर ये स्टॉक चल ही रहा है, यहां से और बढ़िया मोमेंटम सिद्धार्थ जी को दिख रहा है। जय ठक्कर भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जय, बहुत बहुत शुक्रिया, दिवाली की आपको ढेरों शुभकामनाएं, बहुत बहुत शुक्रिया इस खास दिन में हमारा साथ भी देने के लिए। बताएं सर, क्या कौन सा स्टॉक पसंद है आज के लिए?
जी, very good evening to you Deepanshu, very good evening to you Anil ji. Diwali की आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी पैनलिस्ट और सभी Zee Business के व्यूअर्स को मेरी ओर से दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। एंड डेफिनेटली एक खुशियों वाली दिवाली है दीप। एंड you know, मुझे जो स्टॉक पसंद है वो है जे एस डब्ल्यू एनर्जी। ये ट्रेड कर रहा है तीन सौ पिचासी uh, के आसपास, अभी थ्री एटी फाइव के आसपास। दीप, इसको खरीदना है जे एस डब्ल्यू एनर्जी को। यहाँ पे स्टॉप लॉस जो मेंटेन करना होगा that can be placed at three hundred sixty three के स्टॉप लॉस के साथ पोजिशनली आप जे एस डब्ल्यू एनर्जी को खरीदे। दीप, मुझे ऐसा लग रहा है कि इसमें आपको लगभग ऊपर की तरफ चार सौ चालीस तक के लेवल्स देखने मिल सकते हैं। चार सौ चालीस के टारगेट्स के लिए यहाँ पे खरीदारी की सलाह है। यहाँ पे मोमेंटम काफी हद तक मुझे ऐसा लग रहा है कि जो ओवरसोल्ड हो चुका है शॉर्ट टर्म में। अदरवाइज अगर आप इसके क्वार्टरली मंथली चार्ट्स देखें दीप, तो जे एस डब्ल्यू एनर्जी का मोमेंटम काफी बुलिश है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये शॉर्ट टर्म में फिर से रिवर्सल दिखाएगा। रिस्क रिवॉर्ड भी काफी पॉजिटिव है।
के तो ये है जे एस डब्ल्यू एनर्जी, यहाँ खरीदारी करने की राय चार सौ चालीस रुपए के टारगेट के लिए। जैन साहब की तरफ से भी आ रही है एक और पिक है। जैन साहब बताएं सर।
बिल्कुल एक बेहतरीन क्वालिटी स्टॉक जिसके जबरदस्त रिजल्ट्स आए और स्टॉक को मैं पहली बार जिक्र कर रहा हूं, न जेम्स में न कोई शो में दूसरी तरफ दिया, और वो है विक्रम थर्मो इंडिया लिमिटेड। एक यूनिक बिजनेस करने वाली कंपनी और इस सेक्टर में है नहीं, और विक्रम थर्मो नया नाम है तो थोड़ा देखना पड़ेगा। एक सौ चालीस इकतालीस के लगभग भाव चल रहा है और मैं एक सौ पचहत्तर का पहले टारगेट देना चाहता हूं। और ये स्टॉक को बिल्कुल ध्यान इसलिए देना चाहिए कि ये कंपनी देखिए ये ड्रग कोटिंग बनाती है, मतलब बेसिक फार्मा को पॉलीमर ड्रग कोट्स, मतलब इनकी एक ब्रांड भी उसमें चलती है, और डी पी ओ बनाती है, डीफिनाइल ऑक्साइड, जो हम अगरबत्तियों में, डिटर्जेंट्स में, सोप्स में, इसेंस स्टिक्स में ये जो खुशबू आती है वो केमिकल ये बनाती है और एक यूनिक कंपनी है। और अभी पास में कुछ एक कॉर्पोरेट एक्शन भी हुआ था, एक कंपनी इससे डिमर्ज हुई है जिसकी अभी लिस्टिंग होना बाकी है, बट वो इसमें वैल्यू में नहीं है और रिलेट भी नहीं करना चाहिए, that's a different story. अब जो मैं बात करना चाह रहा हूं, देखिए रिजल्ट्स, क्वार्टरली रिजल्ट बहुत बढ़िया थे, बीस के पी मल्टीपल पे स्टॉक चल रहा है, पच्चीस परसेंट का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी इक्कीस परसेंट का, और पिछले तीन साल में प्रॉफिट की कैगर भी बहुत बेहतरीन रही है तैंतीस परसेंट। ये सारी चीजें देखता हूं तो मुझे लगता है जबरदस्त है। और क्वार्टरली रिजल्ट जो मैं बोल रहा था, पिछले अगर दिसंबर में पांच सवा पांच करोड़ कमा रहे थे तो इस बार सवा आठ करोड़ है, हाईएस्ट एवर टी टी एम पे बैठी है। कुछ रिनाउंड इन्वेस्टर्स इन्वेस्टेड है स्टॉक में, छियासठ परसेंट प्रोमोटर्स की होल्डिंग के अलावा। सो I feel कि स्टॉक को एक सौ पचहत्तर के टारगेट के लिए लेना चाहिए। विक्रम थर्मो, the Vikram या।
ओके, तो ये है जैन साहब की तरफ से विक्रम थर्मो, यहां पर आप कर, कर सकते हैं खरीदारी, एक सौ पचहत्तर का होगा टारगेट। पर आइए तीसरी पिक लेनी है अनिल जी की तरफ से इस दिवाली के मौके पर, चलते हैं उनके पास।
अनिल जी, वैसे शेयर इंडिया सिक्योरिटीज अच्छा परफॉर्म कर रहा है, साढ़े चार परसेंट ऊपर आज ही के लिए, बट आपने तो खैर लॉन्ग टर्म टारगेट दिए हैं इस पर। बताएं तीसरी दिवाली पिक आपकी।
दीप, एक और सेक्टर जो हमें बहुत पसंद है इस विक्रम संवत के लिए भी आने वाले कुछ साल के लिए, वो है लीकर यानी कि शराब बनाने वाली कंपनियां, और उसका दिग्गज स्टॉक मैंने चुना है तीसरी पिक के तौर पर, वो है यूनाइटेड स्पिरिट्स यानी कि मैकडोवेल। यहाँ पर खरीदारी करने की राय है और जब से ये कंपनी डियाजियो ने टेक ओवर की है उसके बाद से प्रॉफिट और ग्रोथ का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ज़बरदस्त आया है। पूरी तरह से डियाजियो ने इस कंपनी को टर्न अराउंड कर दिया। कुछ समय लगा, लेकिन समय लगने के बाद अब जो परफॉर्मेंस आ रही है वो कमाल की। और हाल ही में आपने देखा कि नई एम डी सी ओ आई है, उनके आने के बाद कंपनी के वर्किंग्स में और तगड़ा उछाल आता हुआ दिखा है। अब जो बड़े ट्रिगर्स होंगे इसके लिए आगे चलते हुए दो तीन बहुत इंटरेस्टिंग ट्रिगर्स हो सकते हैं, जिसकी वजह से मुझे लगता है कि यूनाइटेड स्पिरिट्स आपको तगड़ा परफॉर्मेंस करके दिखाएगा। पहला है यू के के साथ यानी कि ब्रिटेन के साथ free trade agreement F T A deal जल्दी होने की तैयारी में पिछले एक साल से बातें चल रही है, लेकिन अब शायद ज़्यादा लंबा वक्त न लगे, ये होती हुई दिखेगा। और जैसे ही ये डील साइन होगी दीप, इस कंपनी के लिए बहुत तगड़ा बिजनेस अपॉर्चुनिटी खुलेगा। पहला, वॉल्यूम ग्रोथ बहुत तेज़ी से आती हुई दिखेगी और दूसरा, प्रीमियम सेगमेंट में जो पेनानोड रिकॉर्ड करके जो एक और दूसरी बड़ी अंतर्राष्ट्रीय लीकर कंपनी है उससे इनके पास मार्केट शेयर आता दिखेगा, क्योंकि इनको जो ड्यूटी कम होने की वजह से जो फ़ायदा मिलेगा वो बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। और यू के के साथ एफ टी ए डील जब भी साइन होगी इस स्टॉक के लिए बड़ा फ़ायदा होगा। इसमें दो दो सेक्टर को ज़्यादा फ़ायदा होता है, एक लीकर को और दूसरा टेक्सटाइल को भी बड़ा फ़ायदा होगा। तो मैं इसलिए मैंने इस बार आपको दोनों सेक्टर दिए हैं। लेकिन ये एक और चीज़ है। दूसरी चीज़ है लीकर का कंजम्पशन जिस तरह से इंडिया में बढ़ रहा है, आप देख ही रहे हैं, सोशल एक्सेप्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। पहले बड़ा टेबू माना जाता था और यही वजह की ज़बरदस्त ग्रोथ होती दिख रही है। इस स्टॉक की परफॉर्मेंस मुझे कमोबेश वैसी I T C जैसे नज़र आती है। लोगों को उम्मीदें काफ़ी रही है कई सालों तक, स्टॉक में बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं आई। आठ सौ रुपये से हम लगातार रिकमेंड करते हैं, आठ सौ से ग्यारह सौ बारह सौ आता है, वापस ठंडा हो जाता है। लेकिन ये आपको ठीक जैसे आपने I T C को खरीद कर पेशेंस रखा और आपको उसका फ़ायदा मिला, यही होता दिखेगा। क्यों होगा वो मैं बताता हूँ। स्लो एंड स्टडी चलने वाला स्टॉक है, I T C की तरह शांति से डिलीवरी लेके बैठ जाइए। इसकी वजह यह है कि आज आप विदेशों में जाइए, आपको डिपार्टमेंटल स्टोर में ये छोटे मोटे जो होते हैं ना convenience store seven eleven type के, वहाँ पे एक अलग से आपको फ्रिज दिखा हुआ मिलेगा। आप लीकर प्रोडक्ट्स आराम से जाकर वैसे खरीद सकते हैं। हमारे यहाँ कंप्लीट पूरे देश में लीकर लाइसेंसिंग में हर स्टेट के अलग अलग रूल है, किसी स्टेट में बंद है, किसी में चल रहा है, चल रहा है तो सबके अलग अलग टैक्सेशन है। इवेंचुअली आज से तीन साल पाँच साल बाद जब भी होगा लीकर में भी आपको F M C जी प्रोडक्ट की तरह आते हुए देखेंगे, तब इन कंपनियों के वैल्यूएशन वैसे बनेंगे। अब इसमें तीन पाँच साल लगेंगे, लेकिन आप देखिए फिर ऐसी सिचुएशन में ये कंपनियां कभी नेस्ले टाइप की कंपनियां हो जाएगी, अभी I T C की तरह बनेगी, बाद में नेस्ले की तरह बनेगी। मेरा ये मानना है कि ये कंपनी अगर इस तरह के F M C ji product की तरह आगे इवेंचुअली पाँच साल में, तीन साल में जब भी ये डेवलपमेंट हो तो ये आपके लिए मल्टी बैगर स्टॉक भी हो सकते हैं। एक साल के लक्ष्य मेरा चौदह सौ और पंद्रह सौ पचास का है मैकडोवल यानी के लिए, लेकिन मैं ये कहूँगा इस स्टॉक को आप समय के हिसाब से होल्ड करें, कम से कम तीन साल के व्यू से इस स्टॉक को आप पोर्टफोलियो में रखें। तिलक नगर इंडस्ट्री हमने ऑलरेडी दिया था दिवाली ऑफर के तौर पर। लीकर स्पेस में आपको जो स्टॉक समझ में आता है, जो आपको ठीक लगता है, वहाँ पर आपके लिए खरीदारी करने की राय। इस स्पेस में आपका अच्छा खासा पैसा बन सकता है। इस लिहाज से मैकडोवल यानी कि यूनाइटेड स्पिरिट्स हमारी तीसरी पिक आज के लिए।
ओके, तो यह है आपके लिए मैकडॉनल्ड्स यूनाइटेड स्पिरिट्स, जहां पर करें खरीदारी। बड़े टारगेट्स आ सकते हैं और जैसा अनिल जी ने कहा प्राइस टारगेट्स के लिए तो होल्ड करिए, बट उससे ज़्यादा टाइम टारगेट्स के लिए होल्ड करिए, up to three years hold करिए, अच्छे रिटर्न्स ये स्टॉक आपको दिखाएगा। आइए चलते हैं सेठी साहब के पास और लेते हैं उनकी तरफ से एक कॉल। सेठी साहब बताएं सर।
हाँ बिल्कुल दीपांशु, पहले तो एक अपडेट जो सी डी एस एल मैंने बाजार खुलने के पहले रिकमेंड किया था, अच्छा कर रहा है, तीन चार परसेंट ऊपर है, कल से पचास रुपये ऊपर चल रहा है वो स्टॉक। आ, अभी जो स्टॉक रिकमेंड करना चाहूँगा वो है I S G E C heavy engineering, ISGEC heavy engineering एक डाइवर्सिफाइड हैवी इंजीनियरिंग कंपनी है जो कि टर्नकी प्रोजेक्ट्स करती है for sugar plants, power plants, फिर डिफेंस के लिए भी करती है, डिस्टिलरीज, एथेनॉल के लिए भी करती है। तो इस तरह की कंपनी और बाकी इनका अच्छा खासा शुगर और एथेनॉल का भी कारोबार है। इसको आज पिक करने के पीछे भी कारण है, ये परसों इसके नतीजे आएंगे जब हमारी छुट्टी रहेगी, बट मुझे लगता है जिस तरह से बाकी इंजीनियरिंग कंपनीज के नतीजे हैं, इसके भी नतीजे अच्छे रहने चाहिए। तो इस स्टॉक में आज खरीदारी करके जाने की सलाह रहेगी for a target of seven eighty, short term target of seven eighty, stop loss of seven thirty five.
तो ये है आई जी से I S I S G. जरा सेठी साहब इसको बताएं कैसे पढ़ना है। आज तो बंसल जी भी नहीं है मदद करने के लिए।
I S G E C, ISGEC, I S G E C.
Ice Jack, Ice Jack,
आई अच्छा ए, अरे यार ए बी सी डी की तरह तो कोई भी पढ़ लेगा, उसमें क्या बड़ी बात है, वो तो नर्सरी के जी वाले बच्चे भी पढ़ लेते हैं।
Indian sugar full फॉर्म है
पूरा पढ़ के बताओ शब्द।
Indian Anil ji ISGEC है, Indian sugar and
Indian sugar and
Jack heavy
general
general engineering
engineering.
engineering company. हाँ बिल्कुल, Indian sugar and general engineering company
engineering
एक मिनट एक मिनट,
इसका पूरा नाम है।
हाँ रुको रुको, सेडानी साहब और जैन साहब भी अपनी टांग फंसाना चाहते हैं इस मुद्दे में। जी जैन साहब फंसाएं।
ये वही बोल दिया सेठी साहब ने, Indian sugar and general engineering company, उससे आईजैक बना I S G E C. तो सेठी साहब ने पहले इसके बारे में जिक्र किया हुआ है और ये फुल फॉर्म भी बताया हुआ है पहले चैनल।
हाँ जी सेडानी साहब,
Simple and sweet, Ice Jack heavy engineering, Ice Jack.
ओके, याद दिलाते रहना, रिमाइंड करते रहना आगे आगे भी। आइए इस बीच वरिंदर बंसल हमारे साथ कार्यक्रम में हो रहे हैं शामिल, और आइए उनसे लेते हैं उनकी पसंद की एक बेहतरीन पिक। पटाखा शेयर वरिंदर बंसल की तरफ से आ रहा है। वरिंदर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। एक बार फिर से आपको, आपकी पूरी टीम और आपके सभी इन्वेस्टर्स को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। muhurat trading का समय है और सब लोग मानते हैं कि muhurat trading पे क्या खरीदा जाए, बताएं क्या पसंद है आपको?
Good morning sir, happy Diwali आपको, सारे you know परिवार को, Zee Business के परिवार को और सारे व्यूअर्स को। सर ऑनेस्टली डिस्क्लेमर सबसे पहले, you know we are biased, हमारे पास we own this stock, we have advised this to our clients, it's a long term bet for us and honestly this is not a recommendation at all, you know ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है as per SEBI rules. I am just telling कि हमारा थॉट प्रोसेस क्या है इसके पीछे देखने के लिए। सर अभी सबको you know बहुत महंगे स्टॉक्स और डिफेंस और रेलवेज ये सब कुछ चाहिए, but I think one sector which is थोड़ा सा निग्लेक्टेड is steel. Steel के स्टॉक सर आपको तीन या चार ईवी एबिटा पे मिलते हैं, आप इतने सस्ते नहीं हो सकते हैं स्टॉक सर सारे के सारे। So a company what we like sir, and as a disclaimer we own, we advise this stock is Shyam Metalics. अभी श्याम मेटालिक्स सर हमारे लिए वो एक स्टील कंपनी नहीं है, बाकी सब उसको स्टील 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 मानते हैं, बस स्टील कंपनी नहीं है। जिस तरीके से उसने स्टेनलेस स्टील में हुआ या एल्यूमिनियम फॉइल में हुआ, जिस तरीके से वेंचर आउट किया हुआ है, आप देखेंगे आगे जाके इसके जो नंबर्स हैं, जो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स इतने ज्यादा बढ़ जाएंगे कि आपको मार्जिन बहुत तकड़े देंगे इस कंपनी के आपको आगे जाके। सर ये बहुत पुराना कंपनी है, नाइनटीन एटी वन से है, ये पूरे ore to metal integrated metal producing company है, sixth largest integrated steel producer है, largest ferro alloy producer in India है। आप वैल्यूएशन देखिए सर, साढ़े ग्यारह हजार का मार्केट कैप है सर, इसका एफ वाई पच्चीस का एबिटा हमारे हिसाब से तीन हजार करोड़ आ सकता है, एफ वाई छब्बीस का चार हजार करोड़ आ सकता है। ये कंपनी मात्र तीन टाइम ईवी एबिटा पे ट्रेड करती है। थर्टी परसेंट कैगर का अनुमान है सर जो इसका रेवेन्यू ग्रो करेगा ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री से लेकर ट्वेंटी सिक्स तक। आप सोचिए सर, एक स्टील कंपनी जिसने इतना बड़ा कैपेक्स किया हुआ है, अभी भी ये point zero four times net debt equity पे ट्रेड करता है, मतलब ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है ये। मैं कभी देखा नहीं है, मेरे ख्याल में दो हज़ार पाँच से जब से जब से इनका कमेंसमेंट ऑफ ऑपरेशंस हुआ, ये हमेशा से पैट पॉजिटिव रही है, कभी भी इसने नेगेटिव you know कभी भी इसने लॉस नहीं किया। सेवेंटी थ्री परसेंट इसका पावर जो है कैप्टिव है, thirteen point two million ton combined production capacity है। मगर आप कैपेक्स की बात जो कर रहा हूँ सर, इसने फर्स्ट हाफ तक ऑलमोस्ट चार हजार करोड़ का कैपेक्स कर चुके हैं। चार हजार करोड़ कैपेक्स करने के बाद भी इनका डेट इक्विटी जैसे मैंने बोला ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है सर इस कंपनी का। और अभी आगे जाके मैनेजमेंट ने बोला कि साढ़े तीन हजार करोड़ को और कैपेक्स करेंगे और ये सारे का सारा पूरे का पूरा कैश फ्लो से आएगा, आएगा sir. Steel to stainless steel to battery battery grade aluminium foil जो कि लिथियम आयन में लगेगा सर, उसका पूरा का पूरा कैपेसिटी चल रहा है। I think that और as per us quarter three quarter four इसका बहुत स्ट्रांग रहेगा। इन्होंने एक कंपनी मित्तल कॉप एक्वायर की हुई है, उसके नंबर्स देखेंगे, राम स्वरूप करे कंपनी है वो एक्वायर की हुई है, तो आपको सेकंड हाफ इस कंपनी का बहुत स्ट्रांग देखेगा। ट्रिगर्स सिंपल है सर, इसमें आगे जाके आप देखेंगे नया नया कैपेसिटी ऐड हो रहा है एल्यूमिनियम फॉइल में, स्टेनलेस स्टील में, लो कार्बन फेरोक्रोम में हो रहा है। I think जो मैंने आपको दो एसेट्स बताए इन्होंने एक्वायर किए हैं, राम स्वरूप और अपना दूसरे वाला स्टेनलेस स्टील वाला, उसके नंबर्स आपको दिखेंगे। I think पूरे का पूरा बोर्ड उन्होंने प्रोफेशनल बना दिया सर, जिसके कारण मैनेज बहुत लोग इसको you know भी ट्रस्ट कर रहे हैं कि चलो कि स्टील कंपनी पे थोड़ा सा फोकस करना चाहिए, नहीं तो पहले कोई देखता नहीं था। जैसे मैंने बोला तीन हजार नौ सौ करोड़ का कैपेक्स कर चुके हैं सर, और ये आपको एफ वाई छब्बीस में इसके पूरे के पूरे बहुत तगड़े नंबर्स दिखेंगे। आयरन ओर पे भी काम कर रहे हैं ताकि बैकवर्ड इंटीग्रेशन हो जाए, जहां पे आपको कॉस्ट कम दिखेगा। सो I think इस एनवायरनमेंट में कहीं ना कहीं जाके आपको कुछ ऐसी कंपनीज ढूंढनी पड़ेंगी जहां पे आपको वैल्यूएशन का बहुत कंफर्ट मिल रहा है, मार्जिन ऑफ सेफ्टी बहुत मिल रही है, कैपेक्स ऑलरेडी हो चुका है जिसके नंबर्स आपको आने दिखने चालू हो जाएंगे। And it will not be only steel commodity related but also you know value added products जो आगे जाके आपको सपोर्ट करेंगे। आप कैपिटल एलोकेशन अच्छा है सर, कैपिटल एलोकेशन का कोई प्रॉब्लम नहीं है इस कंपनी में। So if someone is looking for a two years perspective, you know this is one company you know जो थोड़ा सा उसको देखना चाहिए। As I said, as a disclaimer, we own the stock, we advise this stocks to our clients, and I believe कि हाँ this is a portfolio core portfolio stock and not a trading bet.
बिल्कुल, तो श्याम मेटालिक्स है वरिंदर बंसल की पसंद का शेयर, यहाँ पर आप निवेश का मौका ढूंढ सकते हैं। ये है एक बेहतरीन पिक जहाँ पर आपको करना है फोकस इस दिवाली पर। बहुत बहुत धन्यवाद वरिंदर ये बेहतरीन पिक देने के लिए। आइए बढ़ते आगे, बाजार के एक खास मेहमान हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं, Motilal Oswal securities financial services के फाउंडर और एम डी रामदेव अग्रवाल साहब हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। रामदेव सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका, दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, मोतीलाल ओसवाल जी को, आपकी पूरी टीम और लाखों करोड़ों इन्वेस्टर्स जो देश भर में मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल सर्विसेज के साथ जुड़े हैं, उन सबको दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। बताएं सर, इस दिवाली पे मूड माहौल अच्छा है, एकदम तेजी के मूड में है, मार्केट भी हरे हैं, पूरा साल भी अच्छा गया है, अगले साल के लिए आपका आउटलुक सर? जी सर, जी आवाज़ आ रही है सर आपकी। I think हम थोड़ा सा फिर से रामदेव सर से संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं, हम जल्दी उनके पास पहुंचेंगे, लेकिन तब तक एक और बेहद अच्छा, रामदेव सर अब हमारी आवाज़ सुन पा रहे हैं। जी सर, बस हम इस दिवाली पर बाजार के लिए आपसे आगे का डायरेक्शन लेना चाहते हैं हमारे दर्शकों के लिए, बताएं सर।
हाँ देखिए, हाँ हाँ ये देखिए, ये बहुत इम्पोर्टेंट मोमेंट है बाजार का। मतलब हिस्ट्री ऑफ इंडिया में देखिए, नई सरकार आने वाली है अगले छः महीने में, तो यदि आप इस संवत से अगले संवत तक ये बात करें तो आ, सब कुछ सही है। थोड़ा बहुत जो जियो पॉलिटिकल जो बाहर लड़ाई वगैरह हो रही है उससे थोड़ा बहुत एक टेंशन है, थोड़ा यू एस इंटरेस्ट रेट के बारे में थोड़ी चिंता है, बट बाकी देश में सब कुछ एकदम चमन है और और नई सरकार की आने की बहुत ज़्यादा you know उत्सुकता है। और इस बीच में बाज़ार कॉर्पोरेट अर्निंग्स जो कंपनियों के नफ़े हैं, मुनाफे हैं, वो बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग चल रहे हैं। मैं अभी एक दो लोग से बात कर रहा था, इवन रूरल डिमांड जैसे मोटरसाइकिल्स वगैरह डिमांड है वो काफ़ी दिन तक काफ़ी वीक थी, दो तीन साल तक काफ़ी वीक था पोस्ट कोविड। अब जो है वो बहुत ज़बरदस्त ढंग से पिकअप हुआ है ये ये दिवाली में। सो I think economy जो है ना उसमें मोमेंटम पकड़ते आ रहा है। आप टैक्स कलेक्शन देख रहे होगे वो बढ़ते आ रहा है। मेरे ख्याल से सब कुछ सही है और ये बहुत सही है समय है इन्वेस्ट करने का और पैसे बनाने का।
बिल्कुल, निवेश करने का सबसे बढ़िया समय है, बने रहें, डटे रहें। रामदेव सर, आज चूंकि मैं हमेशा से आपसे मार्केट की बात करता हूँ, निवेश के मौके भी पूछता हूँ, लेकिन आज मैं ये जानना चाहता हूँ, चूंकि आप हर साल वेल्थ क्रिएशन स्टडी करते हैं, हम हिंदुस्तान में आपको हमारे यहाँ का हिंदुस्तान का वॉरेन बफेट मानते हैं। सर, कुछ अच्छे वेल्थ क्रिएशन के गुर बताइए, मंत्र बताइए, जिससे कि इस दिवाली ही नहीं आने वाले कई दिवाली तक हमारे इन्वेस्टर्स, हमारे दर्शक बड़ा पैसा बना सकें, वेल्थ बना सकें।
देखिए, इस बार का जो जो वेल्थ क्रिएशन स्टडी हो रहा है उसका थोड़ा सा आपको अंदाज़ दूँ, इसमें ट्रेंड्स के ऊपर है। जब भी आपको बहुत लंबा ट्रेंड मिले तो उसमें आप जल्दी निकले ना, बहुत पैसे बनेंगे। तो देखिए क्या कंट्री इंडिया ही ट्रेंडेड है पूरे विश्व में। अभी एक ऐसा एक माहौल है अभी कि हो सकता है अगला दस पंद्रह बीस साल इंडिया का हो, और उसमें उसमें फिर आपको जो कंपनी मिल जाए, जो बिजनेस मिल जाए, उसमें जैसे आपका सब डिजिटल कंपनीज हैं, सब शुरुआत हुई है अभी डिजिटल कंपनीज है, कई नई बड़े बड़े फिनेंशियल कंपनीज आ रहे हैं, रेपुटेड फाइनेंशियल कंपनीज आ रहे हैं, या सो कई कई इंडस्ट्री में टर्न अराउंड हो रहा है। जैसे मैं बताया आपको मोटरसाइकिल और कंपनी जो थी वो काफ़ी धीमे में चल रही थी। तो जब ट्रेंड आता है तो तीन पाँच साल दस साल तक बहुत पैसे बनते हैं। तो आप ये समझिए जब भी ट्रेंड रहे तो आप जो है थोड़ा थोड़ा उसमें आपको पेशेंस चाहिए कि आप पाँच साल दस साल होल्ड करें, उससे उससे आपके बहुत मतलब यदि आप बेचोगे उसका पाँच गुना हो जाए स्टॉक तो उसमें कोई फ़ायदा नहीं। तो मल्टी बैगर लेने का तरीका यही है कि आप अच्छे ट्रेंड को राइड करें और लंबे के लिए बैठें।
वाह सर, बहुत ही ज़बरदस्त। और ये वेल्थ क्रिएशन अगर स्टडी आपकी जो नेक्स्ट आने वाली है, ट्रेंड में लंबे समय के लिए बैठे हैं, जल्दबाजी और हड़बड़ी में बेचे ना। और शायद ये गुरु मंत्र बहुत काम आएगा उन इन्वेस्टर्स के लिए जो बाजार में आमतौर पर सिर्फ ट्रेडिंग का व्यू बनाते हैं, दस पंद्रह परसेंट स्टॉक बढ़ गया प्रॉफिट लेकर निकल जाते हैं, लेकिन पूरा बनाइए, ये राय है रामदेव सर की। सर, वैसे आपके हाथ में जी का माइक बहुत बड़ा अच्छा नज़र आ रहा है, आप बड़े जच रहे हैं सर <laughs> लेकिन आज आपका समय मैं कम लूँगा <laughs> क्योंकि आप
नहीं नहीं, मेरे साथ में मेरे साथ में मेरे मित्र भी हैं, मेरे हाँ मेरे साथ में मेरे मित्र भी हैं, जसमीत सिंह, ये ऑटोमोटिव के किंग हैं।
जी जी
ये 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 क्या बोलते हैं, तेरे को क्या लगता है, how how is the how is the mood in the automotive market?
Automobile market is of course booming और बहुत अच्छा हो रहा है, और वैसे ही हमारे देश प्रगति के पटरी पे भाग रहा है, तो everything will do well. Why not? Automobile should definitely do well, क्योंकि वो पटरी के थ्रू सब भागता है ऑटोमोबाइल।
तो ये जो माहौल बन रहा है एक एक इंडस्ट्री में, वो मेरे ख्याल से बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी
और देखिए अभी कैसे होता है।
बिल्कुल सर, देखिए माइक का ये पावर है, जी का माइक आते ही आपके अंदर है ना वो फीलिंग्स आने लगी, आपने इंटरव्यू कर डाला जसन जी का। बहुत बहुत धन्यवाद सर, शुक्रिया आपका इस बड़े दिन हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमारे दर्शकों से बातचीत करने के लिए।
Thank you, thank you, happy new year, happy Diwali, happy new year.
और पूरे साल भर Vikram Samvat दो हज़ार अस्सी में इसी तरह आपका गाइडेंस हमें मिलता रहे। Thank you sir, I wish you a very happy new year. आइए एक और बेहद खास मेहमान के पास चलते हैं। देश के सबसे बड़े एक्सचेंज, न सिर्फ देश के बल्कि नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन के मामले में दुनिया के सबसे बड़े एक्सचेंज के पास चलते हैं। जी हाँ, आशीष कुमार चौहान साहब हमारे साथ कार्यक्रम में हो रहे हैं शामिल, सीधे एन एस ई हेडक्वार्टर से, एन एस ई के एम डी और सी ई ओ। आशीष सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका, धन्यवाद हमें समय देने के लिए। दिवाली पर मैं आपको एक ही विश करना चाहता हूँ सर, आपकी इजाज़त हो तो हम चाहते हैं कि अगली दिवाली, ये संवत दो हज़ार अस्सी वाली जो दिवाली है, अगली दिवाली के पहले पहले हम एन एस ई को बाजार में लिस्ट होते हुए देखें, ये हमारी इच्छा भी है और आपको शुभकामनाएं भी।
नहीं, धन्यवाद अनिल जी, आपके सभी दर्शकों को दीपावली की शुभकामनाएं और आने वाला जो नया साल है उसके लिए भी बहुत बहुत ढेरों बधाई और शुभकामनाएं कि अगला साल ये साल के ये साल से भी और बेहतर निकले।
बिल्कुल सर, और आमतौर पर जो एन एस ई की टैगलाइन रही है निवेशकों के लिए, सोच कर समझ कर निवेश कर, और बार बार आप निवेश की राय देते हैं। हिंदुस्तान की इकोनॉमी और माहौल को देखते हुए इस वक्त आप निवेशकों को कितना जोर से कितना बड़ा भरोसा देना चाहते हैं, ये बताएं सर।
नहीं, इन ए वे जैसे रामदेव जी ने भी कहा मेरे पहले कि जो जियोपॉलिटिकल एक माहौल बन रहा था कि युद्ध का माहौल है और इंटरेस्ट रेट्स बहुत बढ़ गए हैं पिछले एक साल में अमेरिका वगैरह में, तो लोगों को एक लग रहा था कि वहाँ पर रिसेशन आने की संभावना है और उसी समय ऑयल वगैरह के भी भाव बढ़ रहे थे, तो दोनों तरफ से मार पड़ने की संभावना थी। जैसे आपने देखा भी होगा कि एफ पी आई वगैरह अपना जो निवेश है थोड़ा वापस भी ले रहे थे, लेकिन अब पिछले एक सप्ताह से करीब चार पाँच दिन से इंटरेस्ट रेट वहाँ पर कम होना शुरू हो गया क्योंकि इन्फ्लेशन वहाँ पे नीचे आना शुरू किया और जो ऑयल का दाम था वो भी काफ़ी ऑलमोस्ट टेन फिफ्टीन परसेंट नीचे आ गया। तो मुझे लग रहा है ओवरऑल भारत के लिए ये बहुत अच्छे संकेत है और आगे जाके और भी बेहतर बनेगा। हमने ओवरऑल पिछले पाँच सात सालों में आपने देखा होगा कि जो हम इंपोर्ट कर रहे थे उससे ज़्यादा आजकल एक्सपोर्ट्स में सर्विसेज और रेमिटेंसेस, ये दोनों का जो जोर है वो बढ़ चुका है और services exports is what is keeping us alive. तो मेरे हिसाब से हमें और जो हमारे नज़दीकी देश है, बांग्लादेश हो, आपने देखा होगा वहाँ पर आजकल एक हड़ताल चल रही है, लोगों को वहाँ के जो टेक्सटाइल वर्कर्स है जहाँ से उनकी एक्सपोर्ट्स होती है वहाँ पर हड़ताल चल रही है कि उनको तीन गुना सैलरी चाहिए कि वहाँ पे इन्फ्लेशन बढ़ चुका है। सिमिलरली आपने देखा होगा पाकिस्तान में, श्रीलंका में, तो एक ही देश जो है अपने नज़दीक में कि जो अच्छा कर रहा है वो इसी इसी के बदौलत की एक तरह से पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी है और दूसरा है कि इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आ रही है सर्विसेज एक्सपोर्ट्स की वजह से और रेमिटेंसेस की वजह से। तो मुझे लग रहा है कि एक शुरुआत है आगे। जैसे रामदेव जी ने भी कहा, मैं हर बार कहता हूँ आपके शो में कि निवेश जो ऐसी चीज़ होती है पाँच दस साल के लिए हम करते हैं, नहीं कि सुबह खरीद के शाम को बेचना या तो डेरिवेटिव्स में ट्रेड करने को भी कोई निवेश नहीं कह सकते। तो मेरी सभी से दरख्वास्त है कि आप आगे जाके निवेश करिए और आपके पास समय नहीं है अध्ययन का तो म्यूचुअल फंड के द्वारा भी या तो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट स्कीम के द्वारा या फाइनेंशियल एडवाइज़र की भी राय लेकर के आप लंबी अवधि के लिए निवेश करिए तो ज़रूर भारत का भविष्य उज्जवल है, आपका भी भविष्य उज्जवल होगा।
बिल्कुल, तो लंबी अवधि के लिए निवेश करें, भारत का भविष्य भी उज्जवल है। लेकिन जो कुछ चिंताएं भारत में रहती है सर, वो सिर्फ दुनिया भर के बाहर की चिंताओं से ही है। क्या ये समझा जाए कि हमारी इकोनॉमी इतनी मजबूत स्थिति में है, हमारे बाजार इतने बेहतर हैं और हमारे रिटेल इन्वेस्टर्स का जिस तरह से पार्टिसिपेशन है ग्लोबल मार्केट्स में, कुछ भगवान न करे ऊंचा नीचा हो भी जाए तो हम पर असर कम पड़ेगा, नहीं पड़ेगा, ऐसा मानना ठीक है?
नहीं, पिछले आप चार पाँच सालों में आपने देखा भी होगा कि पहले भारत का जो मार्केट था, जब भी एफ पी आई पैसा निकालते थे तो भारत का मार्केट बैठ जाता था। पिछले दो तीन सालों में आपने देखा होगा कि कई दफ़ा एफ पी आई ने पैसे निकाल भी होंगे, लेकिन हम अपना फाइनेंस, हम हमारी जो ग्रोथ है उसका फाइनेंसिंग अब हमारे निवेशक ही कर रहे हैं। तो बाहर से जो आया वो एक्स्ट्रा है, लेकिन स्वाभाविक है कि चाइना में आज आपने देखा होगा एक मंदी का माहौल है, आ, क्योंकि वहाँ पर डेमोग्राफिक जो वहाँ पे लोग हैं वो कम होते जा रहे हैं हर साल। वहाँ पर युवा धन जो है वो बहुत कम हो चुका है एक वन चाइल्ड की पॉलिसी की वजह से। सिमिलरली जापान ओल्ड हो चुका है, यूरोप ओल्ड हो चुका है, अमेरिका भी ओल्ड हो रहा है। तो एक ही देश जो है जहाँ पर डिमांड भी है और स्किल भी है और टेक्नोलॉजी भी है, तो मुझे लग रहा है कि एक तरह से आपने कहीं पर भी रिटर्न्स चाहिए होंगे अगले बीस तीस पचास साल के स्केल पर पे, तो फॉरेनर्स जो फॉरेन के बड़े निवेशक होते हैं उनको भी भारत में आना ही पड़ेगा। उनके पेंशन फंड्स या हो या उनके बड़े बड़े निवेशक हो, उनको सभी को भारत में आना है। और न भी आए जैसे आपने कहा तो भी भारत आज भारत का जो नया निवेशक है पिछले तीन सालों में करीब नए टोटल निवेशक की संख्या अस्सी करोड़ से अधिक पहुंच चुकी है, करीब आठ करोड़ करीब आठ करोड़ दो एट पॉइंट टू करोड़ हो चुकी है। तो उसमें पाँच करोड़ से अधिक हाउस होल्ड्स भारत में अभी स्टॉक मार्केट में निवेश कर रहे हैं। तो नेचुरली ज़्यादा से ज़्यादा निवेश भारत में आ रहा है। और जो यंगस्टर्स है उनकी सैलरीज जो है वो उनके पेरेंट्स आज रिटायरमेंट की एज पे होंगे उससे भी ज़्यादा हो रही है। तो उनके पास स्वाभाविक है बचत भी ज़्यादा है, कंजम्पशन भी ज़्यादा है, डिमांड भी उनकी ज़्यादा है। लेकिन जो वो लोग बचत कर रहे हैं वो आजकल रियल एस्टेट में नहीं डाल रहे हैं, गोल्ड में नहीं डाल रहे हैं, वो स्टॉक मार्केट में डाल रहे हैं। और खास करके म्यूचुअल फंड के जरिए या डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी बहुत लोग कर रहे हैं। तो मेरे हिसाब से ये जो प्रक्रिया है जिसमें यंगस्टर्स जो पढ़े लिखे हैं, मोबाइल के द्वारा निवेश करना जानता है, जो आपको भी सुनते हैं, निवेश की भाषा जानते हैं, वो अभी ज़्यादा से ज़्यादा निवेश मुझे लग रहा है स्टॉक मार्केट में करेंगे।
बिल्कुल, स्टॉक मार्केट का निवेश भी बढ़ रहा है, एक्सचेंज का पार्टिसिपेशन भी बढ़ रहा है, वॉल्यूम्स भी बढ़ रहे हैं। आशीष सर, बहुत बहुत शुक्रिया इस दिवाली के शुभ मौके पर Zee Business से बात करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया सर। आगे भी आपसे कई बार बात करेंगे।
धन्यवाद।
तो ये थे आपके लिए एन एस ई से आशीष चौहान साहब बाजार पर अपना नजरिया शेयर करते हुए। आइए कुछ कॉल्स हैं हमारे एक्सपर्ट्स की तरफ से, पहले चलते हैं जय ठक्कर के पास और लेते हैं उनकी कॉल। जय बताइए।
बिल्कुल दीप, एक छोटा सा अपडेट है। You know last session में जो क्वेस्ट कॉप के ऊपर एक you know से कॉल दिया था, आज muhurat trading के दिन आज छह परसेंट ऊपर है, तो जिन्हें प्रॉफिट बुक करना है वो कर सकते हैं आज। एंड फ्रेश रिकमेंडेशन मेरी है ऑल कार्गो लॉजिस्टिक्स पर दो सौ सतहत्तर पर ये ट्रेड कर रहा है। uh, मेरे तीन सौ सात के टारगेट से यहाँ पे तीन सौ सात, एक बहुत ही बढ़िया इनवर्स हेड एंड शोल्डर जिसे बुलिश रिवर्सल पैटर्न भी कहते हैं दीप, उसमें से एक ब्रेकआउट आया है इसमें। And on the down side two sixty seven का एक स्टॉप लॉस लगाकर इसको खरीदे तो इजी टू रिमेंबर है। टू सेवेंटी सेवन पर खरीदे, तीन सौ सात का टारगेट, टू सिक्सटी सेवन का स्टॉप लॉस। एक बुलिश क्रॉसओवर इसके शॉर्ट टर्म मोमेंटम इंडिकेटर्स में भी देखने मिला है।
ऑल कार्गो पर रखे नजर, स्टॉक एक्शन में आ रहा है। सुमित जी के पास भी चलते हैं, उनकी कॉल के भी। सुमित जी बताएं सर।
दीपांशु, बाय का स्टॉक ही रडार पे है। स्टॉक का अभी भाव चल रहा है छह सौ दस रुपया। स्टॉक का स्टॉक का नाम है डी एल एफ। डी एल एफ के अंदर मोमेंटम तेजी का कंटिन्यू जारी है। स्टॉक कंटिन्यूस अप ट्रेंड के अंदर में है। स्टॉक यहाँ से अभी और ऊपर का मूव दिखाना चाहिए। अगले हफ्ते में स्टॉक में जो ऊपर के लेवल देखने को मिल सकते हैं छह सौ पच्चीस छह सौ पच्चीस रुपया, छह सौ तीस रुपया, ये लेवल ऊपर में देखने को मिल सकते हैं। नीचे में स्टॉक का जो सपोर्ट है पाँच सौ पचानवे, पाँच सौ अट्ठानवे के पास है, तो पाँच सौ पचानवे के स्टॉप लॉस से डी एल एफ में खरीदारी करें। छह सौ पच्चीस, छह सौ तीस ये लेवल ऊपर में देखने को मिल सकते हैं। और दीपांशु, कल जो फ्राइडे के सेशन में इंजीनियर्स इंडिया दिया था वो आज डेज हाई पे ट्रेड कर रहा है, पाँच टका ऊपर है, टारगेट अचीव हुआ है। पी एफ सी का कॉल दिया था, उसके अंदर टारगेट अचीव हुआ है। ये दो अपडेट है जो फ्राइडे के कॉल दिए थे वो।
बिल्कुल, और जबरदस्त मोमेंटम आ रहा है जय की कॉल्स में भी, सुमित जी की कॉल्स में भी, बाकी एक्सपर्ट्स की कॉल्स भी दमदार प्रदर्शन दिखा रही हैं। बाजार भी आपको अच्छी गेंस होल्ड करते हुए दिख रहा है। आइए सिद्धार्थ जी के पास चलते हैं, एक कॉल उनकी तरफ से भी। सिद्धार्थ जी बताएं सर।
देखिए दीपांशु, अभी इंफ्रा की बातचीत चल रही थी तो इंफ्रा से एक स्टॉक लेके आया हूं और वो है एन बी सी सी। एन बी सी सी जिसका प्राइस छियासठ के आसपास है, इसको खरीदना है। आपका शॉर्ट टर्म टारगेट रखना है बहत्तर का, बहत्तर का, और पोजिशनल टारगेट, पोजिशनल छह महीने का टारगेट आप पचानवे का भी रख सकते हैं एन बी सी सी पे। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कंसल्टेंसी, E P C, real estate, ये सारे ही सेगमेंट्स में जोरों से शामिल है एन बी सी सी। दूसरे तिमाही के जो मार्जिन है बढ़ते हुए आए हैं, चार पॉइंट सात परसेंट मार्जिन देखे गए हैं चार पॉइंट चार परसेंट के मुकाबले। एफ वाई ट्वेंटी फोर के रेवेन्यू की टारगेट जो मैनेजमेंट उम्मीद कर रही है वो करीबन नौ हज़ार करोड़ का उम्मीद कर रही है। ग्यारह से बारह हजार करोड़ ऑर्डर बुक हो सकता है एफ वाई ट्वेंटी फोर यही साल में। आप जानते हैं पहले तिमाही और तीसरे तिमाही में ऑर्डर बुक बहुत स्ट्रांग रहते हैं इंफ्रा कंपनी के, इंफ्रा प्ले बहुत स्ट्रांग कर सकता है और इसमें से कंपनी है N B C C. Short term target seventy two, positional target ninety five.
बयासी और फिर पचानवे के बड़े टारगेट्स के लिए खरीदारी करें एन बी सी सी। ये है सिद्धार्थ जी की पिक। आइए अनिल जी भी दे रहे हैं कुछ शानदार पिक्स, तीन बेहतरीन कॉल्स आ चुके हैं, लेते हैं अब उनकी चौथी दिवाली पिक। अनिल जी बताएं सर।
एक आ, मैं भी फाइनेंस सेक्टर से एक और स्टॉक मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूँ और वो है S B F C finance. ये आपने हाल ही की लिस्टेड कंपनी है, कुछ ही समय पहले मेरे ख्याल से अगस्त के आसपास लिस्ट हुआ था। आ, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स इस I P O को मिला था और S M M S M E financing में ये टॉप लीडर कंपनी है और आप सब जो पसंद है जिसकी वजह से मैंने इस कंपनी को चुना है एक और पिक के तौर पर। टॉप क्लास प्रमोटर है, नीट एंड क्लीन है, आ, किसी तरह की कोई लिटिगेशन नहीं है, एक्सपीरियंस प्रमोटर है, टॉप मैनेजमेंट जो है उनका पूरा एक्सपीरियंस है प्राइवेट सेक्टर के दिग्गज बैंक्स में काम करने का और अच्छा खासा बीस पच्चीस साल काम करने के बाद उन्होंने अपनी कंपनी बनाकर इस बिजनेस को शुरू किया है। सो मुझे लगता है कि एक बढ़िया बिजनेस है। वैसे आप देखेंगे कि स्मॉल फाइनेंस बैंक हुए, माइक्रो फाइनेंस वाली कंपनियां हुई, इनकी बहुत सारी कंपनियां लिस्टेड है, लेकिन इस कंपनी की एक खास बात जीप है वो ये कि ये एक तो एम एस एम ई जहाँ पर छोटे लोन्स दिए जाते हैं वहाँ पर इनकी लीडरशिप बहुत स्ट्रांग है। और दूसरी बात यह कि बाकी एन बी एफ सी या बाकी माइक्रो फाइनेंस कंपनियों की तरह जहाँ पर क्या है वो एक किसी समझो कोई दक्षिण भारत में तो वहीं कारोबार कर रही है, कोई यू पी बिहार में तो वहीं कर रही है, लेकिन इनकी जो प्रेजेंस है साउथ इंडिया में से लेकर ईस्ट तक सब जगह प्रेजेंस है। ईस्ट में थोड़ी सी कम है, बाकी तीन जगह नॉर्थ वेस्ट और साउथ में बहुत ज़बरदस्त प्रेजेंस है और सब जगह बिजनेस इनका फैला हुआ है। शानदार ग्रोथ का ट्रैक रिकॉर्ड है। पिछले चार सालों में कंपनी का एसेट अंडर मैनेजमेंट चौवालीस परसेंट सालाना दर से बढ़ रहा है और मुझे लगता है अगले तीन सालों में ये ए यू एम दोगुना से ज़्यादा हो जाएगा। आ, उस हिसाब से अगर आप अगले दो से तीन साल के वैल्यूएशंस में देखेंगे तो आपको स्टॉक आकर्षक नजर आएगा। मेरा अगली दिवाली तक के लिए लक्ष्य है एक सौ बीस से रुपये एक सौ पैंतालीस, ये दो टारगेट के लिए आपको S B F C finance इस स्टॉक पर आपको निवेश करना चाहिए। ये मेरी दिवाली की आज की चौथी पिक है।
बिल्कुल फाइनेंशियल स्पेस थीम है ही S B F C finance, यहां पर करिए निवेश एक सौ बीस और फिर एक सौ पैंतालीस के टारगेट के लिए होल्ड करिए अपने पोर्टफोलियो में। आइए कुछ और पिक्स भी तैयार हैं हमारे एक्सपर्ट्स की तरफ से। जैन साहब एक नेक्स्ट कॉल के हैं तैयार, जैन साहब बताएं सर।
हाँ बिल्कुल, एक पहले तो मैं एक बार पिछले जो फ्राइडे को मैंने पिक्स दी थी उसमें मैंने दिवाली पिक्स तीन दे दी थी और मैंने बोला कि और भी लाएंगे, और आज मैं सारी नई पिक्स ला रहा हूँ। उस दिन जो मैंने स्टॉक्स दिए थे, डीलिंग दिया था जो कि आज अच्छा खासा चल रहा है, टैलब्रोज ऑटो डीलिंग मैंने तीन सौ एक पे दिया था, तीन सौ पचास, तीन सौ सत्तर, टैलब्रोज दो सौ अड़तीस से दो सौ नब्बे का टारगेट, और फोइथ पेपर जो वॉइथ पेपर की बात करते हैं अठारह सौ सोलह से दो हज़ार नब्बे। और उस दिन एक और लॉन्ग टर्म फंडामेंटल पिक दी थी फेम इंडस्ट्री, जो ऑटो एंसिलरी की एक बेहतरीन कंपनी। तो ये चार स्टॉक्स मैं शुरुआत में मेंशन करना भूल गया था। और अब मैं जो पिक देना चाह रहा हूँ वो ऋषभ इंस्ट्रूमेंट्स। मैं बहुत ज्यादा समय नहीं लेते हुए टारगेट पहले बताऊंगा, छह सौ पच्चीस का टारगेट आज हालांकि चला हुआ है, ये स्टॉक मैं पहले लेके आया था बट आज मार्केट के साथ गैप अप में खुला, रिजल्ट बहुत अच्छे दिए, बट I P O भी रिसेंटली आया था और बत्तीस टाइम्स ओवर सब्सक्राइब हुआ था। और मैनेजमेंट को सुना था, अनिल जी ने बहुत जबरदस्त इंटरव्यू लिया था एंड बहुत जबरदस्त क्वालिटी मैनेजमेंट और बहुत मजा आया था सुन के। तो मुझे ऐसा लगता है कि आज सात परसेंट ऑलरेडी ऊपर है, थोड़ा नीचे आने पे लीजिए, बट मेरे को नाम मेंशन करना था, बट I feel कि it's a great story and अच्छे क्वार्टरली रिजल्ट्स, अच्छे फंडामेंटल्स, तो बिल्कुल छह सौ पच्चीस के लिए ले सकते हैं।
छह सौ पच्चीस का टारगेट ऋषभ इंस्ट्रूमेंट्स, एक और हाल ही की लिस्टेड कंपनी जहां पर आपको अच्छे गेन्स मिल सकते हैं। आइए, निर्मल बांग इंस्टीट्यूशनल सिक्योरिटीज के सी ई ओ राहुल अरोड़ा साहब हमारे साथ इस समय शो पर जुड़ रहे हैं। राहुल जी, बहुत बहुत शुक्रिया Zee Business को अपना समय देने के लिए। दिवाली की आपको ढेरों शुभकामनाएं सर, आपको और आपकी टीम को। आशा करते हैं कि आगे वाला साल भी अच्छा रहे। और आपसे तो हमेशा एक्सपेक्टेशन रहती है क्योंकि आपकी हमेशा फॉरवर्ड लुकिंग या future predictions pin dot accuracy के साथ ही आती हैं। तो बताएं सर, यहाँ से फिर आने वाला नया साल संवत कैसा दिख रहा है आपको?
Uh, firstly, Dipanshu, uh, very happy Diwali to you, your team, your family, uh, your friends. Thank you so much for having me on the show. Uh, I think एक बहुत इंटरेस्टिंग ईयर रहा है। I think जिस भी एंगल से आप देखें, ऑब्वियसली एक कॉल तो दुनिया में सबका गलत ही गया है कि इस साल यू एस रिसेशन होगा, वो तो आया नहीं और साल ऑलमोस्ट खत्म होने को आया है। uh, एक और युद्ध शुरू हो गया है, फिर भी तेल सेवेंटी फाइव एटी के बीच में है। Interest rates almost peak out हो चुके हैं, अर्निंग सीजन इतना कुछ खराब रहा नहीं है और दो स्टेट इलेक्शंस हैं अगले साल, दो नेशनल इलेक्शंस हैं इंडिया और यू एस के, तो I think जो भी पॉलिसीज है वो प्रो मार्केट ही होंगे। तो I think all things considered काफी कॉन्फिडेंट हूँ अगले एक साल के लिए। वॉलेटाइल uh, साल जरूर होगा, लेकिन uh, इस वक्त इंडिया पे ओवरवेट रहना ही जरूरी है। एंड I think uh, इस वक्त एक ऐसा मार्केट जिसके साथ हम कम्पीट कर रहे हैं कैपिटल के लिए, वो डायरेक्टली यू एस है। तो I think when it's a fight between the largest, uh, oldest and the largest democracies in the world, I think both will gain, and this will be a good year for equity markets, both for the U S as well as for India.
चलिए, तो आने वाला साल और बढ़िया रहना चाहिए आ, इंडिया के लिए भी और ग्लोबल मार्केट्स के लिए भी। कुछ रिटर्न एक्सपेक्टेशंस, कुछ लेवल्स जो आप देख रहे हो सर, क्योंकि आपकी वहाँ पर एक्यूरेसी अच्छी रहती है। पिछला साल करीब साढ़े नौ दस परसेंट हमने गेन देखी है, स्मॉल और मिड कैप की आउट परफॉर्मेंस थी। मार्केट टेक्सचर कैसा रहेगा?
तो I think Deepanshu, एक, uh, मेरे को लगता है ये जहां पे हम हैं अभी बीस हजार के आसपास, ये प्लस माइनस टेन परसेंट के रेंज में रहेगा। तो I think ऐसे भी समय आएंगे जहां आपको अठारह हजार भी निफ्टी देखने को मिल सकता है और ऐसा भी समय आ सकता है जहां पे Nifty twenty two twenty three thousand होगा। लेकिन net net if you are sitting somewhere around twenty twenty two thousand next Diwali, I think we would have done pretty well. इसका कहने का मतलब ये नहीं है कि ईयर फ्लैट होगा, पैसे कमाने के आपको बहुत मौके मिलेंगे, क्योंकि अगर जैसे हमने रिसेंटली भी देखा था जब युद्ध शुरू हुआ था मिडल ईस्ट में, तो Nifty almost eighteen and half thousand के आसपास गया था, एटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास, और स्टॉक प्राइसेस ऑलमोस्ट कुछ बीस तीस परसेंट गिर चुके थे। तो I think ऐसे अपॉर्चुनिटीज आपको बहुत आएंगे। But like I said, I think अगले एक साल में अगर हम अगले दिवाली बात कर रहे हैं और निफ्टी बीस बाईस हजार के बीच में हुआ after a very volatile year, I'd be relatively happy. I will take it with both hands.
Absolutely sir. तो चलिए बढ़िया है, यहाँ से बाजार ज़्यादा उतार चढ़ाव वाला नहीं रहेगा और बेस भी आपके सामने ज़्यादा दूर नहीं है। राहुल जी बताएं, आप किस तरह का सेक्टोरल रोटेशन देख रहे हैं इस साल?
देखिए, सबसे ओवरवेट तो I think फिलहाल मेरे हमारे ब्रोकिंग हाउस में सीमेंट है, बैंक्स हैं एंड कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी है। सीमेंट में I think if you want to look at names like UltraTech, Ramco, Nuvoco बहुत अच्छा कर सकते हैं, अंबुजा सीमेंट्स भी। कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी में uh, मेरा एक पसंदीदा स्टॉक रहा है वेस्ट लाइफ, वहां पे थोड़ा बहुत करेक्शन आया है। I think हजार टू वन थाउजेंड फिफ्टी के आसपास से अभी आठ सौ आठ सौ पच्चीस के बीच में भाव चल रहा है। एंड बैंक्स में I think हालांकि it's a consensus call, तो मैं आपको शायद हटके you know जो जनरली बात करते हैं, I think एक हटके नाम अगर मैं दे दूं तो IndusInd bank, which is probably you know not the generally हम बैंक्स की बात करते हैं तो हम I C I C I, H D F C, S B I, Axis की बात करते हैं, तो I think IndusInd could be one interesting bet and I think insurance as a theme could do very well, तो वहां पे आप एस बी आई लाइफ देख सकते हैं। तो I think ये कुछ सेक्टर्स uh, हैं जहां पे लगता है मुझे कि अर्निंग्स भी ठीक ठाक होंगे। और दीप, I think अगर एक कॉन्ट्रा सेक्टर की बात करें uh, तो I think it is not a bad time to start looking at chemicals because you know काफी लोगों ने चाइना डीस्टॉकिंग की बात कर ली है, डिमांड डिस्ट्रक्शन की बात कर ली है, ओवर कैपेसिटीज। I think ये सब अगले एक साल में करेक्ट हो जाएगा and this is actually a good time to be entering chemical stocks. तो you know अगर आप S R F, Navin, Fine Organics वगैरह जो भी आपका पसंदीदा स्टॉक है, I think आप उसमें जाके स्पेशलिटी केमिकल्स और स्पेशलिटी इंग्रेडिएंट्स में मुझे लगता है कि एक काउंटर, एक सॉर्ट ऑफ कॉन्ट्रा, मैं आपको एक कॉन्ट्रा व्यू दे रहा हूँ uh, बाजार से, क्योंकि काफी टाइम और प्राइस करेक्शन आ गया है। बट ये कुछ चार पांच जगहें हैं मेरे जहन में जो मुझे लगता है कि काफी ओवरवेट हो सकते हैं अगले एक साल के लिए।
हम्म तो कुछ बेहतरीन पिक्स आ रही हैं। Chemical sector Rahul ji, in fact अभी थोड़ी देर पहले अनिल जी से बात हो रही थी तो उनकी तरफ से भी एक सेक्टर है जो आने वाले साल में बढ़िया रिटर्न्स दिखा सकता है, उनके भी रेडार पर है, बॉटम आउट के संकेत हो गए। हाई कन्विक्शन कोई स्पेस दिख रही है या फिर broader market mid cap small cap space से कोई ऐसा उभरता नाम जो आगे और अच्छे गेंस दिखा सके सर?
Uh, मैं तीन चार और नाम दे सकता हूँ दीप, जहां पे मुझे कन्विक्शन बहुत हाई है। एक है यूनाइटेड ब्रूरीज। uh, मुझे लगता है कि the stock could be a potential doubler over the next two three years. I think कुछ साढ़े आठ साढ़े सात सौ आठ सौ करोड़ का प्रॉफिट है। I think uh, अगले ढाई तीन साल में ये डबल होके कुछ सोलह सौ करोड़ के आसपास हो सकता हो सकता है। वैल्यूएशन इतने डिमांडिंग है नहीं। uh, एक uh, ये नाम जहन में आ रहा है। Uh, दूसरा I think uh, अगर सीवी साइकिल अगले एक डेढ़ साल और चल जाए तो I think यहाँ से आपको अशोक लेलैंड में भी तीस परसेंट मिल सकते हैं। I think uh, जिस तरह से obviously not just the defence side but जो उनका दोस्त और बड़ा दोस्त का प्लेटफॉर्म है वो भी बहुत अच्छा कर रहा है। They are also getting a lot of investments for the E V side and it's a very comfortable business. पच्चीस परसेंट का R O E R O C है, मार्जिन एक्सपेंशन बहुत बेहतरीन uh, कर रहे हैं। So I think that could be a name. And uh, I think if you come down the uh, the value, the market cap chain, Deep, I think Triveni Turbines एक ऐसा कैपिटल गुड्स नाम है uh, जिसके आंकड़े भी बहुत सही आए हैं इस क्वार्टर में और काफी टाइम से अच्छा कर रहे हैं। डीकार्बनाइजेशन की theme, you know biomass, waste to gas, ये बहुत सारी नए नए सेक्टर्स हैं जहां पे वो एंटर uh, कर रहे हैं। एक्सपोर्ट्स uh, बहुत अच्छे कर रहे हैं, उनके आफ्टर मार्केट रेवेन्यूज ऑलमोस्ट सत्तर परसेंट से ग्रो हुए थे। I think again a company which is a thirty thirty-five percent return on equity, return on capital employed, and these uh, thirty thirty-two times का valuation है for these kind of numbers in capital goods. So I think ये तीन नाम हैं जो और जो in addition to what I said, Ashok Leyland, United Breweries, Triveni Turbines, जहां पे मुझे लगता है कि यहाँ पे भी uh, अच्छा पैसा बन सकता है। एक कैविएट दूंगा मैं दीप, जब मैं कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी की बात करता हूँ ना, कि ये बहुत ही जो पिछले दो साल रहे हैं ना कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी के, वो बहुत यूनिक रहे हैं। F Y twenty three was come back year from Covid and F Y twenty twenty four में बहुत सारे इवेंट्स हुए हैं इंडिया में, G twenty, post G twenty, World Cup वगैरह। तो I think ये ये साल could mark the peak of earnings for consumer discretionary. तो हमें बहुत टैक्टफुल होना पड़ेगा in terms of which stocks we are buying in this sector.
Absolutely understood. तो थोड़ा आपको स्टॉक स्पेसिफिक होना पड़ेगा, ज़रूरी नहीं कि हर सेक्टर की हर कंपनी आपको परफॉर्म करती हुई दिखे, बट हाँ कुछ हाई कन्विक्शन आइडियाज़ आ रहे हैं ब्रॉडर मार्केट से भी, कंजम्पशन स्पेस से भी, फाइनेंशियल से भी और केमिकल्स, यहाँ पर भी राहुल जी का कन्विक्शन है। बहुत बहुत शुक्रिया सर आज दिवाली के दिन वक्त देने के लिए और आपको एक बार फिर से त्यौहार की ढेरों शुभकामनाएं भी। ये थे Nirmal Bang institutional equities के राहुल अरोड़ा साहब का व्यू।
Thank you so much.
आइए विकास सेठी साहब के पास चलते हैं, एक कॉल आ रही है उनकी तरफ से भी। सेठी साहब बताएं सर।
हाँ बिल्कुल दीपांशु, थोड़ी देर हो गई मेरे पास आने में और स्टॉक थोड़ा चल गया, बट फिर भी मुझे लगता है इन लेवल्स पर भी खरीदना चाहिए। स्टॉक का नाम है कैपेसिटी इंफ्रा, मेरा एक रिकमेंडेड स्टॉक है, पहले भी कुछ दिन पहले भी मैंने रिकमेंड किया, अभी दो सौ पैंतीस छत्तीस के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। ये एक प्रॉक्सी प्ले है जो रियल एस्टेट में हम बूम देख रहे हैं, जैसे हमने हाल ही में नतीजे देखे डी एल एफ के, गोदरेज प्रॉपर्टीज या बाकी भी जो भी नतीजे आए हैं, और अनिल जी ने भी हाल में नेस्को रिकमेंड किया, काफ़ी उसने भी ज़बरदस्त धूम मचाई। मुझे लगता है रियल एस्टेट, ये company in real estate companies के लिए हाई राइज कंस्ट्रक्शन का काम करती है। एक ज़बरदस्त ऑर्डर बुक है, एक बहुत अच्छी एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटी है और मुझे लगता है ये स्टॉक भी बहुत अच्छा करेगा। इसके नतीजे अभी आने वाले हैं, इस आने वाले वीक में इसके नतीजे आएंगे। मुझे लगता है नतीजे इसके बाकी रियल एस्टेट कंपनीज को देखते हुए मुझे लगता है बहुत अच्छे नतीजे रहेंगे। अच्छे इनके मार्जिन है, करीबन बीस परसेंट के अच्छे मार्जिन है और अच्छा एग्जीक्यूशन पे फोकस है और आ, कई सारे F I S D S भी इस पे निवेशित है। मुझे लगता है स्टॉक को खरीदना चाहिए। मेरा इसमें शॉर्ट टर्म टारगेट है दो सौ पचास का, स्टॉप लॉस रखना है दो सौ सत्ताईस रुपए का। कैपेसिटी इंफ्रा में खरीदारी करने की सलाह। और एक दीपांशु, एक और स्टॉक पे अपडेट है जो अभी सुमित ने चर्चा करी, इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड। मैंने इस स्टॉक को एक सौ अट्ठाईस रुपए के लेवल्स पे ट्यूसडे को ही रिकमेंड किया था प्रायर टू इट्स रिजल्ट्स, अच्छे रिजल्ट्स को एंटिसिपेट करते हुए, और क्या दमदार तेजी हुई है आज एक सौ पैंतालीस, छह परसेंट तो आज ही ऊपर है। बाकी मेरे रिकमेंडेड लेवल से ये ऑलरेडी पंद्रह परसेंट चल चुका है in the last three four days.
Okay okay, तो ये है आपके लिए इंजीनियर्स इंडिया। सेठी साहब के तो हाई कन्विक्शन लिस्ट में रहा ही है, इस पर रखिए नजर। और अभी के लिए कैपेसाइट इंफ्रा पर कॉल आ रही है सर की तरफ से। जय ठक्कर भी एक कॉल लेकर हैं तैयार। जय बताइए।
दीप, you know पिछले ट्रेडिंग सेशन में फ्राइडे को चौवालीस चौवालीस हजार के स्ट्राइक का बैंक निफ्टी का कॉल ऑप्शन मैंने बाईस नवंबर की एक्सपायरी का दिया था, जो अगले हफ्ते की है। एंड वहां पे दीप अगर आप देखें तो दो सौ अट्ठावन सत्तावन के आसपास दिया था, तीन सौ तीस है, अच्छा मुनाफा आ रहा है, तो वहां पे आप muhurat trading के दिन प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। एक फ्रेश रिकमेंडेशन जो मेरा है बैंक निफ्टी का वो चौवालीस हज़ार दो सौ के कॉल पर है, ये भी बाईस नवंबर की एक्सपायरी का ही दूंगा मैं दीप। सो शिफ्ट करते हैं चौवालीस से चौवालीस हज़ार दो सौ, ये दो सौ पैंतीस दो सौ छत्तीस के रेंज में ट्रेड कर रहा है दीप। यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लगाना होगा एक सौ सैंतीस का, एक सौ सैंतीस का। टारगेट सुपर में बनेंगे three forty two and three hundred seventy five.
Three forty two, three seventy five ये है आपके लिए दो टारगेट। बैंक निफ्टी पर कॉल ऑप्शन खरीदने की राय आ रही है जय की तरफ से। बाजार भी बढ़िया मूड माहौल में है, बैंक्स और फाइनेंशियल्स तो आउट परफॉर्म आपको करते हुए दिख ही रहे हैं। आइए एक खास एक्सक्लूसिव कॉन्वर्जेशन करिए हमने बी एस ई के सी ई ओ सुंदररमन राममूर्ति साहब के साथ इस muhurat trading के सेशन स्पेशल मौके पर। देखते हैं उनका भी क्या कहना है आगे के नजरिए को लेकर।
हमारे साथ खास बातचीत के लिए मौजूद हैं बी एस ई के M D and C E O Ramamurthy sir. Sir, Zee Media पे आपका स्वागत है। सबसे पहले आपको नए संवत की ढेर सारी शुभकामनाएं। कैसे देखते हैं सर आने वाले दिनों?
सर्वप्रथम आपके जो भी दर्शक है और आपके लिए इस शुभ दीपावली के अवसर पर हमारी शुभकामनाएं। नया संवत आप सब लोगों के लिए बहुत लाभदायक हो, यही हमारी शुभेच्छा। हमारे लिए ये बहुत ही खास और महत्वपूर्ण दिवाली है, क्योंकि ये सबसे पहला दिवाली हम बी एस ई परिवार के साथ मना रहे हैं। हमारी शुभेच्छा ये है कि आगे वाले दिन, आने वाले दिन में सब लोग सब खुशियाँ देखें और मार्केट आगे आगे सबको शुभदायक और लाभदायक बने रहे।
जी सर, आगे बढ़ते हुए अगर बात की जाए तो आने वाले दिनों में आप मार्केट कैसे देख रहे हैं सर, आउटलुक अगर बताएं तो।
हम मार्केट के बारे में तो बोल नहीं सकते, हम भारतवर्ष के बारे में तो बहुत बता सकते हैं। हमारा देश जो है, भारत भारत देश महान है। भारत देश में बहुत तरक्की हो रही है। हमारे नेत हमारे जो नेता लोग हैं, सब लोगों की, उन लोगों की नेतृत्व में मेरा मानना ये है कि आने वाला दिन में भारत और भी तरक्की और भी बढ़ावा देखेगा। ये हमारी तीव्र प्रार्थना भी।
तो ये थे बी एस ई के सी ई ओ साहब का व्यू जहां तक आगे का मौके का बात है इस बाजार में। फाइनेंशियल्स पर रखिए नज़र, कुछ एक्शन यहाँ पर आपको होते हुए दिख रहा है। कोल इंडिया ओपनिंग से ही अपने गेन्स होल्ड कर रहा है, इस पर कोई परेशानी आपको नहीं आती हुई दिखी है। इन्फोसिस यहाँ पर भी थोड़ा मोमेंटम है, चुनिंदा I T stocks हैं जहाँ पर थोड़ी मूव आपको इंटरेस्टिंग बनती हुई दिख रही है। जय, एक बार जरा इन्फोसिस का चार्ट देखेंगे, जरा बताएंगे क्या चल रहा है यहाँ पर और क्या कुछ हो सकता है। इन्फोसिस ओपनिंग से थोड़ी गेन्स होल्ड कर रहा है, ऊपर से थोड़ा नीचे जरूर आए हैं सारे काउंटर्स, बट गेन्स होल्ड कर रहे हैं अपनी।
बिल्कुल दीप, नो ये अगर आप देखें तो पूरा सेक्टर काफ़ी वीक रहा लास्ट ट्रेडिंग वीक में। You know overall I T pack में हमें खास कर कर इन्फोसिस और ये सारे स्टॉक्स में, टेक महिंद्रा में अच्छी खासी हमें हाई लेवल से प्रॉफिट बुकिंग देखने मिली थी। बट आज जो हिसाब से एक you know reversal देखने मिला इन्फोसिस में, I think that it's heading towards the levels of fourteen twenty five, चौदह सौ पच्चीस तक के लेवल्स आपको शॉर्ट टर्म में देखने मिल सकते हैं। और जब तक अब I T sector दीप मैं कहूँगा शॉर्ट टर्म में तीस हजार पाँच सौ के लेवल्स होल्ड आउट कर जाता है, आपको I T इकतीस हजार दो सौ तीन सौ के रेंज में आते हुए देखने मिल सकता है।
तो I T sector पर रखनी है नज़र, थोड़ा आज मोमेंटम आ रहा है। इन्फोसिस आपको अच्छा दिख रहा है, विप्रो में मूव आ रहा है, टी सी एस भी मूव आपको करते हुए दिख रहा है। और अनिल जी जब अपनी व्यू दे रहे थे आने वाले नए साल का, तो उन्होंने कहा I T एक डार्क हॉर्स हो सकता है जहां से आपको थोड़ा मूव आते हुए दिखेगा। बट आइए, सही मौका है, एक बार देख लेते हैं अनिल जी की तरफ से इस दिवाली के अवसर पर आपके लिए कुछ बेहतरीन रिकमेंडेशंस जो आई हैं वो कौन कौन सी हैं। आरती इंडस्ट्रीज सबसे पहले अनिल जी ने ये आइडेंटिफाई कहा है, छह सौ पचहत्तर से आठ सौ के आपके नियर टर्म टारगेट्स हैं और फिर बारह सौ तक के बड़े पोजिशनल टारगेट्स यहां पर आपको आते हुए दिखेंगे। शेयर इंडिया सिक्योरिटीज अठारह सौ से इक्कीस सौ तक के टारगेट्स आ सकते हैं और फिर पच्चीस सौ से तीन हज़ार तक के लेवल्स भी आपको इस स्टॉक में आते हुए दिख सकते हैं। लंबे समय के लिए इसको अपने पोर्टफोलियो में होल्ड करें। यूनाइटेड स्पिरिट्स, ये पूरे स्पेस ही पसंद आ रहा है अनिल जी को। तिलक नगर पर भी पहले बात हुई थी, यूनाइटेड ब्रूरीज पर भी बात हुई थी, पर यूनाइटेड स्पिरिट्स के साथ सर जा रहे हैं। चौदह सौ से पंद्रह सौ पचास तक के टारगेट्स यहां पर आपको आते हुए दिखेंगे। और finally S B F C finance, इस पर भी आपको रखनी है नजर। एक सौ बीस से एक सौ पैंतालीस तक के टारगेट्स यहां पर आपको आते हुए दिख सकते हैं। और जैसा अनिल सर ने कहा, प्राइस टारगेट्स तो सर ने आपके साथ शेयर करे हैं, बट इन स्टॉक्स को आप टाइम के हिसाब से भी होल्ड करिए, तीन से पांच साल के लिए अपने पोर्टफोलियो में होल्ड करिए, बढ़िया रिटर्न्स आपको यहां पर आते हुए दिख सकते हैं। इस पर अच्छी व्यू आएगी। एंड ऑफ कोर्स केमिकल्स की बात निकली है, आरती इंडस्ट्रीज की बात निकली है, और सिद्धार्थ जी अगर पैनल पे हैं तो ऐसा हो नहीं सकता कि उनसे बात ना की जाए। सिद्धार्थ जी, एक बार आपका भी view sir, chemicals as a space आपको कैसा लग रहा है? अभी राहुल अरोड़ा साहब भी कह रहे थे उन्हें अच्छा लग रहा है, अनिल जी भी कह रहे थे यहाँ से अच्छी गेंस आ सकती है। और आरती इंडस्ट्रीज पर व्यू सर।
बिल्कुल दीपांशु, केमिकल्स ऐसा स्पेस है जो यहाँ से आने वाले पांच साल के लिए सनराइज सेक्टर बन सकता है, क्योंकि पिछला एक साल बहुत लल गया चाइना की जिस हिसाब से डाउनवर्ड प्राइसिंग थी केमिकल्स पे, जिसके कारण यहाँ पे इंडिया में भी मार्जिन प्रेशर देखने मिला। बट यहाँ से केमिकल डेफिनेटली एक डार्क हॉर्स बन सकता है, बहुत बड़ा अंडरडॉग है, यहाँ से बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकता है। आरती इंडस्ट्रीज की बात करें तो बिल्कुल बेंजीन बेस्ड सबसे बड़ी कंपनी है आरती इंडस्ट्रीज, बेहतरीन बिजनेस है, आने वाले समय में अच्छा परफॉर्म कर सकता है। साथ ही साथ दीपांशु, एक स्टॉक जो मेरा ऑल टाइम फेवरेट रहा है दीपक नाइट्राइट, इसको मत भूलिएगा। परफॉर्मेंस नहीं आई है बट यहां से पिछले साल के मुकाबले इस साल में ये संवत दो हज़ार अस्सी में अच्छा परफॉर्मेंस आ सकता है। तेईस सौ पचास का टारगेट आप रख सकते हैं दीपक नाइट्राइट पे भी।
ओके, तो आरती इंडस्ट्रीज पर रखिएगा नजर। दीपक नाइट्राइट ये भी एक और काउंटर हो सकता है जहां से आपको मूव अच्छी आती हुई दिखेगी। तो कुछ इंटरेस्टिंग स्टॉक्स जो आपको आने वाले समय के लिए अपने पोर्टफोलियो या रेडार पर रखने चाहिए, मौका मिले यहां पर आप खरीदारी करके चल सकते हैं। आइए फिर बाजार भी बढ़िया मोमेंटम में है और अच्छी बात है बाजार की ब्रेथ काफ़ी पॉजिटिव रही है। इस through through the days muhurat trading session में ओपनिंग लेवल्स के इर्द गिर्द ही आपने कारोबार करा है। थोड़ा बैंक निफ्टी ऊपर से हल्का नीचे आया बट फिर भी डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर ही आपको होल्ड करते हुए दिखा है। आ, कुछ फाइनल स्टॉक्स पर भी नज़र डाल देते हैं जहां पर आपको एक्शन आते हुए दिख सकता है आने वाले समय में। रियल एस्टेट के लिए वैसे तो ये साल अच्छा रहा है और आगे भी देखते हैं कैसी गेंस आएंगी। एक्चुअली दो मिनट ही बाकी हैं क्लोजिंग के लिए, तो चलिए फाइनल क्लोजिंग की तरफ ही हम बढ़ते हैं। कोल इंडिया आपके लिए टॉप गेनर था, ढाई परसेंट ऊपर बंद हो रहा है। जबरदस्त एक्शन इस काउंटर में आपको दिखा है। नतीजों का भी रिएक्शन आ रहा है, नतीजे भी आए थे इस काउंटर के और यहाँ से आपको अच्छी मूव दिखा रहा है। इसके बाद अच्छी मूव आपको आती हुई दिखी इन्फोसिस डेढ़ परसेंट ऊपर डेज हाई के आसपास बंद हो रहा है। यू पी एल में आज एक बाउंस बैक था, एग्रोकेमिकल थीम ये भी आपके लिए एक्टिव होती हुई दिख सकती है। इसके साथ आयशर मोटर्स नतीजों का रिएक्शन यहां पर भी, Wipro, Bajaj Auto, Asian Paints, T C S, Divi's, Titan यहां पर भी आपको एक्शन दिखा है। रिलायंस इंडस्ट्रीज ने बाजार को बढ़िया सहारा दिया है, यहां से भी आपको एक्शन आते हुए दिख रहा है। Tata Steel, N T P C, L and T, H D F C Bank, I T C, Maruti, O N G C नतीजों का रिएक्शन इस पर भी था। कोटक, टाटा मोटर्स ये भी आपको बढ़िया पॉजिटिविटी में दिखे हैं। वीकनेस कहां पर आई है? अपोलो हॉस्पिटल्स एक चौथाई परसेंट नीचे, मामूली सी गिरावट थी, अदरवाइज तो ये भी अच्छे मोमेंटम में रहा है। एल टी आई माइंडट्री यहां पर हल्की फुल्की कमजोरी थी। सन फार्मा, बी पी सी एल, बजाज फिनसर्व और एक्सिस बैंक, सिर्फ छह स्टॉक्स हैं निफ्टी के जो आपको मामूली सी गिरावट दिखाकर बंद होते हुए दिख रहे हैं, बाकी सारे स्टॉक्स पॉजिटिव हैं। तो ये दिखा रहा है कि इस muhurat trading के दिन आपको कितना बढ़िया पार्टिसिपेशन बाजार से मिला है। वायदा कारोबार में आइए, हिंदुस्तान कॉपर सवा तीन परसेंट ऊपर ये काउंटर आपको दिखा। पी एफ सी सबके रेडार पर था, कुछ बढ़िया ब्रोकरेज रिपोर्ट्स भी आई। पी एफ सी, आर ई सी दोनों अच्छे मोमेंटम स्टॉक्स भी हैं, ढाई परसेंट ऊपर। बायोकॉन नतीजे थोड़े सुस्त थे बट रिएक्शन अच्छा आया है, ढाई परसेंट ऊपर ये भी था। <coughs> एम सी एक्स डेढ़ परसेंट की खरीदारी इसमें भी थी। इंडिया बुल्स हाउसिंग डेढ़ परसेंट ऊपर था। A U Small Finance Bank, Samvardhana Motherson, United Breweries, Coromandel, N M D C, Aarti Industries जिसकी बात हो रही है और अनिल जी की पहली दिवाली पिक थी आज की, सवा परसेंट ऊपर ये भी।
सेल में भी अच्छा मोमेंटम आया। इसके अलावा आपने मूव आती हुई देखी नालको, I D F C और I D F C first bank दोनों ही एक्टिव थे। Bata, Oberoi realty, I C I C I Lombard, Petronet, यहाँ पर भी आपको अच्छी खरीदारी दिखी है। दूसरी तरफ वीकनेस आपको आती हुई दिखी है इप्का लैब्स में, करीब दो परसेंट नीचे बंद हुआ। ग्लेनमार्क फार्मा हल्की फुल्की नरमी यहाँ पर थी। डेल्टा कॉर्प ने आज पार्टिसिपेट नहीं किया। पी वी आर आइनॉक्स थोड़ा सुस्त था। G N F C, Manappuram, Max Financial, Aurobindo, Vedanta, A B B यहाँ पर भी आपको नरमी दिखी है। बी एस ई नतीजों के रिएक्शन इस पर आते हुए दिखे, दमदार नतीजे यहां पर थे। सी डी एस एल जबरदस्त मोमेंटम में ये काउंटर भी रहा है। पी टी सी इंडस्ट्रीज यहां पर नतीजे आपको थोड़े ठीक ठाक आते हुए दिखे। गार्डन रीच शिप बिल्डर्स यहां पर भी आपको एक्शन दिखा है। बॉम्बे बर्मा जो घाटे से मुनाफे में आई कंपनी और रिसेंटली अच्छे मोमेंटम में भी रही है, यहां पर भी आपको खरीदारी दिखी। और जो पिछले साल का मोमेंटम था मिड और स्मॉल कैप का, वो इस साल भी संवत के नए ट्रेडिंग सेशन पर पहले दिन आपको मोमेंटम में ही दिखा। तो all in all Anil ji, बढ़िया ट्रेडिंग सेशन रहा है बाजार के लिए। उन्नीस पांच सौ के ऊपर आपको निफ्टी क्लोजिंग दे रहा है, सेंचुरी लगाता हुआ। बैंक निफ्टी डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर, चवालीस हजार के जस्ट नीचे, बीस पॉइंट नीचे चवालीस हजार के आपको क्लोजिंग मिल रही है और पैंसठ हजार के ऊपर आपको क्लोजिंग दे रहा है सेंसेक्स। तो कुछ बड़े इंपॉर्टेंट लेवल्स के ऊपर या आसपास आपको इस muhurat trading session पर क्लोजिंग मिल रही है सर।
बिल्कुल, तो मजबूत क्लोजिंग होती दिख रही है भारतीय बाजारों की और अच्छे एक्शन में रहे भारतीय बाजार। और सबसे बढ़िया बात है कि बैंक निफ्टी एकदम तैंतालीस हज़ार नौ सौ के आसपास सपोर्ट लेकर चौवालीस हज़ार के आसपास बंद होता हुआ दिखा। तो दीप, मेरे ख्याल से क्लोजिंग काफ़ी मजबूत है। हालांकि एक क्लोजिंग आपको कल और चाहिए सोमवार सुबह सुबह, क्योंकि आ, कल फुल फ्लेज मार्केट खुलेंगे, एफ I S की तरफ से भी पार्टिसिपेशन होगा। और कल अगर हम इन्हीं लेवल के आसपास तैंतालीस पाँच उन्नीस पाँच सौ के ऊपर और चौवालीस हज़ार के आसपास हम बैंक निफ्टी पर बंद हो पाए तो ये अपने आप में अचीवमेंट होगा। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन अच्छे नोट पर विक्रम संवत दो हज़ार अस्सी की भारतीय बाजारों ने शुरुआत की है। पूरा एक्शन आपने इक्विटी मार्केट का देखा है, हमारे एक्सपर्ट हमारे साथ है, लेकिन थोड़ा सा कमोडिटी बाजार का भी एक बार जरा एक्शन देख लिया जाए। दीप बताइए।
सर कमोडिटी बाजार पर भी हमारी नज़र है और एक्शन यहाँ पर ठीक ठाक है, कुछ ज़्यादा खास एक्शन हुआ नहीं है। रिसेंटली हमने देखा है थोड़े सोने के दाम आपको रेंज में आते हुए दिखे थे, बट उसके बाद थोड़ी खरीदारी हुई है। कच्चा तेल भी थोड़ा ओवर the weekend बढ़कर आए, बट आगे का क्या आउटलुक है, साल के लिए क्या आउटलुक बनाना है, ये भी बात कर लेते हैं। कमोडिटी बाजार में भी बढ़िया आपको एक्शन बनते हुए दिखता है। हमारे साथ मोतीलाल ओसवाल के senior vice president Navneet Damani साहब जुड़ रहे हैं। नवनीत जी, बहुत बहुत शुक्रिया नए संवत में हमारा साथ देने के लिए। पहले तो आपको और आपकी पूरी टीम को दिवाली की ढेरों शुभकामनाएं सर। शुरुआत एक बार गोल्ड से ही करना चाहूँगा क्योंकि ये मौका होता है जब सेंटिमेंटली गोल्ड भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। धनतेरस के दिन हमने देखा साढ़े सात परसेंट ज़्यादा पिछले साल के मुकाबले खरीदारी भी हुई थी, बट आगे के लिए गोल्ड पर आपका क्या आउटलुक है सर?
वेल दीपांशु, सभी दर्शकों को दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं। और जैसे कि हमने देखा कि इस साल की शुरुआत अगर कैलेंडर ईयर देखें तो गोल्ड करीब दस परसेंट की बढ़त के साथ शुरुआत किया था और ऑलमोस्ट सारे गेन्स इवेपोरेट हो गए थे।
बट जो वॉर कंसर्न्स है उसके चलते वापस आठ से दस परसेंट की बढ़त इस साल में देखने मिल रही है। अब मेरा मानना यह है कि गोल्ड की जो अगले एक साल की ट्रेजेक्टरी देखा जाए तो बायस थोड़ा सा बुलिश है, but as of now war में थोड़ा सा एक बैकफुट पे है, तो यहाँ से थोड़ा सा एक करेक्शन या करेक्टिव माहौल बनता हुआ नजर आ रहा है। तो दो से तीन परसेंट की अगर गिरावट मिले, यानी अगर fifty eight five hundred, fifty eight thousand के आसपास अगर गोल्ड प्राइसेस आए तो बहुत अच्छा विकल्प रहेगा इन्वेस्ट करने के लिए। अपसाइड पोटेंशियल मैं sixty three five hundred, sixty five thousand तक के लिए देखता हूँ, तो करीब करीब आठ से दस परसेंट की गेंस आपको अगले एक साल में देखने मिल सकती
तो इस साल भी सर कह रहे हैं पिछले साल की तरह बढ़िया गेंस आ सकती हैं गोल्ड पर।
है। वेल, पिछले साल भी अगर देखा जाए तो बाईस तेईस परसेंट के आसपास के गेंस थे, बट साल के एंड तक गेंस काफी हद तक मिटिगेट हो गए थे। एंड इस साल भी ऐसा लग रहा है कि शुरुआत स्टार्ट अच्छी होने के बाद थोड़े से गेंस सुस्त हो गए। मुझे लगता है दो हज़ार चौबीस में ऐसा रहेगा कि शुरुआत थोड़ी सी ढीली रहेगी, but as we approach the end of two thousand twenty four gains बढ़ते हुए रहेंगे, तो आपको बहुत बार बार अपॉर्चुनिटी मिलती रहेगी डिप्स पे बाइंग करने की।
ओके, आ, कच्चे तेल पर क्या करना है सर, क्योंकि यहाँ पर आ, आ, हम काफ़ी वॉलेटिलिटी भी देखी, अभी रिसेंटली अच्छी खासी गिरावट भी आई है। ऑफ कोर्स इसराइल हमास है, रशिया यूक्रेन भी चल ही रहा है। कच्चे तेल में इस साल क्या हो सकता है?
वेल, कच्चा तेल तो ऐसा है कि साल भर का व्यू लेना थोड़ा सा डिफिकल्ट है। यहाँ पर हम देखते हैं कि पल झपकते ही करीब करीब आठ दस परसेंट का मूव हो जाता है। तो मुझे लगता है कि बेस फॉर्मेशन करीब साठ साठ से पैंसठ डॉलर के आसपास हो जाएगा डब्ल्यू टी आई में, उसके नीचे प्राइसेस टिकने मुश्किल है। बट हाँ, सौ एक सौ दस डॉलर के ऊपर के जो रुझान आते हैं वो भी थोड़े से आउटरेजियस है। तो मुझे लगता है कि लार्जली दोनों साइड के पलड़े थोड़े से भारी है और ग्रोथ कंसर्न यू एस में भी अराइज हो रहे हैं और चाइना की डिमांड भी इतनी स्ट्रांग नहीं है, तो सौ एक सौ दस के ऊपर टिकना मुश्किल है। बट uh, बाकी सारे मैक्रो फैक्टर्स को देखें तो साठ पैंसठ डॉलर के आसपास का एक बेस बन जाएगा, तो रेंज बाउंड रहेंगे। एंड डिप्स अगर आएंगे, जैसी जिस तरह के डिप हम लास्ट कुछ दिनों में देख रहे हैं, तो बाइंग अपॉर्चुनिटी जैसे ट्रीट करना चाहिए।
चलिए, तो ये है आपके लिए थोड़ी इंपॉर्टेंट कमोडिटीज पर व्यू। शुक्रिया नवनीत जी आ, बात करने के लिए आज ऑफ कोर्स खास मौके पर वक्त निकालने के लिए। वैसे तो आपसे रेगुलरली हम कमोडिटी बाजार पर अपडेट्स लेते ही रहते हैं। फाइनल क्लोजिंग फिगर्स भी बस आ चुके हैं। उन्नीस पाँच सौ पच्चीस एग्जैक्टली सौ पॉइंट सेंचुरी लगाकर आपके लिए निफ्टी बंद होते हुए दिखा है। पौने दो सौ पॉइंट ऊपर, चवालीस हजार के सिर्फ साढ़े तीन पॉइंट नीचे, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट चवालीस हजार इसे मान लीजिए राउंडिंग ऑफ करके, और पैंसठ हजार के ऊपर तो कन्विंसिंगली बंद हुआ है सेंसेक्स भी। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे सभी मेहमानों का आज शो में हमारा साथ देने के लिए। आशु सर, जैन साहब, सिद्धार्थ जी, साथ ही सुमित जी और सेठी साहब, जय ठक्कर, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
और Anil ji, बड़े लेवल्स, बढ़िया लेवल्स पर क्लोजिंग आती हुई दिख रही है।
Thank you.
muhurat trading session साल की नई शुरुआत अच्छे नोट पर होती हुई दिखी है। आशा करते हैं कि ये नए साल के लिए ट्रेंड सेट कर देगा अब।
बिल्कुल मूड माहौल सेट है और दीप उम्मीद करें कि अगला साल जो है भारतीय बाजारों के लिए बेहद अहम साल है, क्योंकि इलेक्शन ईयर है और ग्लोबल अनिश्चितताओं के बीच भारतीय बाजार मजबूत रहे हैं, हमारे इन्वेस्टर डटे रहे हैं। अगले साल इनका लिटमस टेस्ट होगा कि आप ग्लोबल मार्केट्स की चिंताओं को तो पचा पाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ की पॉलिटिकल सिचुएशन को हमारे इन्वेस्टर्स कितने मजबूती से हैंडल कर पाते हैं, इसका नमूना आपको दो हज़ार अस्सी संवत में देखने को मिलेगा। चलिए, नोट अच्छे नोट पर हमारे इस नए साल की शुरुआत हुई है। उम्मीद करते हैं कि अगले साल भी बाजार में लोगों का ढेर सारा पैसा बनेगा। मुझे और दीप को इजाज़त दीजिए, कल सुबह ओ हो कल मंडे मॉर्निंग है दीप, मंडे ब्लूज तो आज दिखेंगे, मतलब कल सुबह नजर आएंगे। तो कल सुबह दीप और मैं आपके साथ फिर से होंगे तैयार। सुबह आठ बजे हम आपके साथ शो की करेंगे शुरुआत। देखते हैं क्या कुछ एक्शन आगे और बढ़ता है। फिलहाल मुझे, दीप को और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। एक बार फिर से आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं, नए साल की भी नई बहुत बहुत शुभकामनाएं। इसी तरह से आप वेल्थ बनाते रहें और हेल्थ का ध्यान रखें। धन्यवाद।
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
वात पित्त कफ को जो करता है नित्य खंड खंड, अशुद्धता का भाव भी इसको न छू सके कभी। ये जीवनीय शक्ति है, इसमें न अतिशयोक्ति है। आयुर्वेद का ये सार है, आरोग्य का प्रकाश है, ये दिव्य है, अमूल्य है, पतंजलि च्यवनप्राश है।
इस दिवाली ऑनलाइन शॉपिंग कीजिए बेफिक्र, क्योंकि न्यू इंडिया इंश्योरेंस लाया है माई साइबर इंश्योरेंस पॉलिसी, जो आपको सुरक्षित रखता है अनऑथोराइज्ड ट्रांजैक्शंस और ऑनलाइन परचेज ट्रांजैक्शंस से। So have safe and happy Diwali. The New India Assurance Company Limited, India's premier general insurance company. इस दिवाली ऑनलाइन शॉपिंग कीजिए बेफिक्र, क्योंकि न्यू इंडिया इंश्योरेंस लाया है माई साइबर इंश्योरेंस पॉलिसी, जो आपको सुरक्षित रखता है अनऑथोराइज्ड ट्रांजैक्शंस और ऑनलाइन परचेज ट्रांजैक्शंस से। So have safe and happy Diwali. The New India Assurance Company Limited, India's premier general insurance company.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
क्या आप इन्वेस्ट करने से पहले रिसर्च करते हैं? सिर्फ इसलिए स्टॉक्स मत खरीदिए क्योंकि दिवाली का त्योहार है। उतना ही निवेश कीजिए जितने का नुकसान आप सह सकते हैं। स्टॉक मार्केट में निवेश के रिस्क से हमेशा अवगत रहें। सिर्फ त्योहार समझकर निवेश ना करें। अगर आप शेयर मार्केट में नए निवेशक हैं तो diwali muhurat trading में एंट्री लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लें।
इस दिवाली ऑनलाइन शॉपिंग कीजिए बेफिक्र, क्योंकि न्यू इंडिया इंश्योरेंस लाया है माई साइबर इंश्योरेंस पॉलिसी, जो आपको सुरक्षित रखता है अनऑथोराइज्ड ट्रांजैक्शंस और ऑनलाइन परचेज ट्रांजैक्शंस से। So have safe and happy Diwali. The New India Assurance Company Limited, India's premier general insurance company.
Ayurveda का ये सार है, आरोग्य का प्रकाश है, ये दिव्य है, अमूल्य है, पतंजलि च्यवनप्राश है।
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
इस दिवाली ऑनलाइन शॉपिंग कीजिए बेफिक्र, क्योंकि न्यू इंडिया इंश्योरेंस लाया है माई साइबर इंश्योरेंस पॉलिसी, जो आपको सुरक्षित रखता है अनऑथोराइज्ड ट्रांजैक्शंस और ऑनलाइन परचेज ट्रांजैक्शंस से। So have safe and happy Diwali. The New India Assurance Company Limited, India's premier general insurance company.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
क्या आप इन्वेस्ट करने से पहले रिसर्च करते हैं? सिर्फ इसलिए स्टॉक्स मत खरीदिए क्योंकि दिवाली का त्योहार है। उतना ही निवेश कीजिए जितने का नुकसान आप सह सकते हैं। स्टॉक मार्केट में निवेश के रिस्क से हमेशा अवगत रहें। सिर्फ त्योहार समझकर निवेश ना करें। अगर आप शेयर मार्केट में नए निवेशक हैं तो diwali muhurat trading में एंट्री लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लें।
And
अरे बस करो तुम लोग।
सबका ज्ञान करे परेशान। That's why download H D F C Sky, a new age all in one app जो बनाए आपको अपने दम पे एक्सपर्ट, क्योंकि यहाँ सलाह वही जो आपके लिए सही। H D F C Sky, बनो अपने दम पे expert.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
क्या आप इन्वेस्ट करने से पहले रिसर्च करते हैं? सिर्फ इसलिए स्टॉक्स मत खरीदिए क्योंकि दिवाली का त्योहार है। उतना ही निवेश कीजिए जितने का नुकसान आप सह सकते हैं। स्टॉक मार्केट में निवेश के रिस्क से हमेशा अवगत रहें। सिर्फ त्योहार समझकर निवेश ना करें। अगर आप शेयर मार्केट में नए निवेशक हैं तो diwali muhurat trading में एंट्री लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लें।
इस दिवाली ऑनलाइन शॉपिंग कीजिए बेफिक्र, क्योंकि न्यू इंडिया इंश्योरेंस लाया है माई साइबर इंश्योरेंस पॉलिसी, जो आपको सुरक्षित रखता है अनऑथोराइज्ड ट्रांजैक्शंस और ऑनलाइन परचेज ट्रांजैक्शंस से। So have safe and happy Diwali. The New India Assurance Company Limited, India's premier general insurance company.
क्या आप इन्वेस्ट करने से पहले रिसर्च करते हैं? सिर्फ इसलिए स्टॉक्स मत खरीदिए क्योंकि दिवाली का त्योहार है। उतना ही निवेश कीजिए जितने का नुकसान आप सह सकते हैं। स्टॉक मार्केट में निवेश के रिस्क से हमेशा अवगत रहें। सिर्फ त्योहार समझकर निवेश ना करें। अगर आप शेयर मार्केट में नए निवेशक हैं तो diwali muhurat trading में एंट्री लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लें।
अरे बस करो तुम लोग।
सबका ज्ञान करे परेशान। That's why download H D F C Sky, a new age all in one app जो बनाए आपको अपने दम पे एक्सपर्ट, क्योंकि यहाँ सलाह वही जो आपके लिए सही। H D F C Sky, बनो अपने दम पे expert.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
इस दिवाली ऑनलाइन शॉपिंग कीजिए बेफिक्र, क्योंकि न्यू इंडिया इंश्योरेंस लाया है माई साइबर इंश्योरेंस पॉलिसी, जो आपको सुरक्षित रखता है अनऑथोराइज्ड ट्रांजैक्शंस और ऑनलाइन परचेज ट्रांजैक्शंस से। So have safe and happy Diwali. The New India Assurance Company Limited, India's premier general insurance company.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
ये दिवाली खुशियों वाली, जी हाँ, इस बार दिवाली पर आपके हमारे सबके चेहरों पर मुस्कान है, प्रसन्नता है और खुशियां हैं। और वो इसलिए है कि पिछली दिवाली से लेकर इस दिवाली तक आप सबने इस बाज़ार से जमकर कमाई की और विशेषकर मिड कैप और स्मॉल कैप शेयरों में जो तेज़ी हुई है, जहां पर आप और हम ज़्यादा पैसा लगाते हैं, वहां पर तो एक ज़बरदस्त ड्रीम बुल रन देखने को मिला है। सरकारी कंपनियां जो जनरली कभी आपको तेज़ी में नहीं दिखती, उन्होंने बड़ा पैसा बना कर दिया, यानी कि वेल्थ बनती हुई दिख रही है। फिर वो चाहे आपके स्टॉक मार्केट हो, चाहे बिजनेसेस हो या फिर इकोनॉमी की मजबूत ग्रोथ हो। तो ऐसे में इस दिवाली से आने वाली दिवाली तक और आने वाले कई सालों तक किस तरह की वेल्थ हिंदुस्तान में बन सकती है, बाज़ार का डायरेक्शन क्या रहेगा, कहां आपके लिए निवेश के बड़े मौके होंगे, उस पर मैं आपकी मुलाकात करवाने जा रहा हूं बाज़ार के एक बेहद ख़ास मेहमान, वेटरन और दिग्गज से। उनका पहले मैं थोड़ा सा परिचय आपको बता दूं। उन्होंने यहाँ पर मुंबई से बीकॉम करने के बाद अमेरिका में जाकर पढ़ाई की और ये भी उस ज़माने में जब अमेरिका जाना इतना आसान बात नहीं हुआ करती थी। नाइनटीन एटी फाइव, एटी सिक्स, एटी सेवन के ज़माने में, एटी सेवन में अमेरिका से पढ़ाई करने के बाद, एम बी ए करने के बाद वो फिर से मुंबई आए। उस समय जाने वाले वापस आया नहीं करते थे, लेकिन आप आए और आने के बाद उन्होंने यहाँ पर बी एस ई की मेंबरशिप ली और उसके बाद उन्होंने जमकर इस बाज़ार में वेल्थ बनाई भी है और लोगों को वेल्थ बनाने के नुस्खे भी बताए हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ बी एस ई के मेंबर रमेश दमानी साहब की। हमारे साथ हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका, धन्यवाद समय देने के लिए। आपको पूरे परिवार को सर दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you Anil ji, आपके साथ आने में हमेशा मुझे बहुत मज़ा आता है। एंड जो आप बोलते हैं आपके दर्शकों को, आपकी फैमिली को दो हज़ार अस्सी का बहुत बहुत शुभकामनाएं।
सर, मैं कहता हूँ बाज़ार में आ, भले ही आपने पिछले साल बड़ी सुपरहिट मूवी देखी आर आर आर, लेकिन बाजार की सुपरहिट मूवी तो मैं कई सालों से देख रहा हूँ और तीन <laughs> आर ऐसे हैं, राकेश झुनझुनवाला साहब, राधा किशन दमानी साहब, रमेश दमानी साहब, और इनफैक्ट मैं तीन में दो और जोड़ लूँ तो रामदेव अग्रवाल साहब और रिदम देसाई साहब। मैं कई बार ये सोचता हूँ कि मार्केट में आपको बड़ा आदमी बनना है, बड़ा सक्सेसफुल होना है तो आर लेटर से शुरू होना चाहिए।
You are too kind Anil ji, I don't belong in the same category but I am enjoying hearing it.
नहीं सर, आप एटी नाइन से थोड़ा आपको फ्लैशबैक में लेके चलता हूँ।
जी।
मैंने मैंने तो सर उस समय ग्रेजुएशन की थी, सी ए करने मुंबई आया था एटी नाइन में, लेकिन तब आप बी एस ई के मेंबर बने थे। आमतौर पर अमेरिका से वापस आना उस ज़माने में तो बहुत मुश्किल हुआ करता था, आजकल तो फिर भी इंडिया की ग्रोथ है, इतना बड़ा मार्केट है। उस समय आपने क्या सोचा और कैसे वापस आना हो?
नहीं नहीं बहुत कम आते थे। आप करेक्ट हो, घर में गोदम हुआ था। My wife didn't want to come back, my father wanted me back, I was the only son, तो गोदम हुआ था, ऐसा नहीं हुआ था।
जी।
बट मेरे पिताजी was in the share market, Anil ji, you may not know that, for twenty years before that he was share बाजार में ही थे।
हम्म
तो उन्होंने मुझे एक बार एक बात बोली थी कि अगर मैं कर सकूं तो मेरी इच्छा है शेयर लेके तिजोरी में डाल देना। उस टाइम सब फिजिकल शेयर्स थे, तो शेयर लेके तिजोरी में डाल दूं और चाबी फेंक दूं कहीं।
जी जी। हम्म Hmm
He was that bullish. So he said you must pursue opportunity, और मेरे को लगता है यहाँ अपॉर्चुनिटी वाज ट्रिमेंडस। और बी एस ई का कार्ड उस टाइम आपको भरोसा नहीं होगा, सिर्फ छः लाख में मिल रहा था, जो तीन साल बाद चार करोड़ में बिका।
हम्म
तो he saw the opportunity and I think he kind of helped me or persuaded me to come back to India when I did.
बिल्कुल सर, उस ज़माने में ये सोच रखना बड़ी बात है कि
ये ये turn long term bullish in India because he is watching. ये इंडिया को परखते थे, देखते थे रोज जो सौदा होता है, कंपनी जैसी बढ़ रही है, corporate governance improving. And he told me कि when you went in seventy-nine, it didn't stop you, but ten years later the time has now come for India, and I, Sensex आज हजार का साठ हजार है, so he was obviously right.
क्या बात है, बिल्कुल। नेचुरली ये आपके स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट आपके जीन्स में है, राइट? लेकिन आ, एक प्रोफेशनल होने के नाते आप चूंकि एम बी ए करके आए, अमेरिका से पढ़ाई करके आए, तब और अब क्या फ़र्क आप देखते हैं बड़ा बाज़ारों में, तब और अब के इंडिया में क्या कुछ बदला है आपके लिए?
The rise of technology is obviously a great change, a game changer in India. That has given us the confidence, that has given us the, the ability to take on the world. But uh, ये बात आपको हैरान होगी सुन के अनिल जी कि even in nineteen eighties we had a level of corporate governance in India because we had companies like Lever, Colgate, Castrol, which were M N Cs who got listed in India. So there was a level of corporate governance that was already there. It doesn't exist in markets like China because there's no level of corporate governance.
hmm Hmm
So corporate governance is good. It's just that जैसे मनमोहन सिंह का जो बेंचमार्क बजट था, the Indian economy opened up, F D I started coming in, market ही बड़ा हो गया। मार्केट एटी नाइन में बहुत छोटा होता था। आपको ध्यान होगा कि एटी नाइन में on a busy day the Bombay Stock Exchange we do four hundred crores of the volume. Mm. We do four hundred crores of the volume maybe in ten seconds now.
Correct।
So the volume has become big, the markets have become big, players have become big. तो बड़ा तो जरूर हो गया market, but I think the driving cause for this market, Indian economy itself is growing and that helps. But it's the technology, boys. What Infosys, Wipro, T C S uh, did for India and the Indian economy. मैं बोलता हूँ जैसे फोर्ड ने किया अमेरिका के लिए और जैसे ब्रिटिश ने इलेक्ट्रिक रेवोल्यूशन किया, I think the same contribution must be heralded them.
हम्म
We cannot, I think इन सबको भारत रत्न मिलना चाहिए मेरे हिसाब से।
क्या बात है, वाह, ये नोबल थॉट्स है। um, सर एक चीज़ और, क्योंकि आपने कहा कि आप इंस्पायर हुए अपनी पिछली जनरेशन से, फादर से, आपकी नेक्स्ट जनरेशन भी आपके साथ है, राइट?
हाँ जी,
आपके सुपुत्र भी इसी फील्ड में हैं और नेचुरली उनमें भी आपके गुर हैं, हुनर हैं। आ, क्या बदलाव आप देखते हैं जो अब नेक्स्ट जनरेशन मिलेनियल्स के लिए, जेनजी के लिए, नए नए जो अब मार्केट में इन्वेस्टर्स आ रहे हैं, आ, क्या बदलाव है ये?
ये ये बड़ी दिलचस्प बात है अनिल जी। The मैं सोचा जब मेरा लड़का आया तो मैं उसको सिखाऊंगा, but my son is making me look at the market through his eyes and expand my horizons.
हम्म
वो मुझे because only लड़का बता सकता है कि आपने क्या गलतियां की अपनी लाइफ में एंड कैसे सुधार सकते हैं।
हम्म
बाकी किसी की हिम्मत नहीं होती या किसी की पहुंच नहीं होती बताने के लिए।
correct
So he is helping me. मैं अक्सर आपसे बोला हूँ जब पुराने चर्चे हुए अपने कि मैंने बड़ा स्टेक नहीं लिया कोई कंपनी में, ये रिग्रेट है मेरी, and he's now forcing me to pay attention to that.
करेक्ट हम्म
You know this is that अगर आपकी मिस्टेक थी rectify that.
Hmm
And a lot of people, जब मैं अमेरिका गया था अनिल जी, we would come back once every two years, three years. They always want to be part of India. They realize कि इंडिया ग्रोथ कर रही है, तो उन्होंने कभी नहीं था कि मैं अमेरिका जाके रहूँ या लंदन जाके रहूँ। जिस दिन इन लोग का ग्रेजुएशन खत्म हुआ, दो तीन महीने बाद they were back in India ready to start the business. So the opportunity size in India is beckoning them and they are understanding that opportunity.
Absolutely. तो ये ये एक बहुत अलग पर्सपेक्टिव आपने बताया कि हमें सोचते हैं हम नेक्स्ट जनरेशन को सिखाएंगे, लेकिन उनके नज़रिए से बहुत कुछ हमारे लिए सीखने को है। um, सर, um, जो एक बड़ी चीज़ uh, मैंने नोटिस की आप में, uh, कई सालों से मैं आपको फॉलो करता हूँ, uh, दो चीज़ों पर आपने बड़ा फोकस किया है। एक कंपाउंडिंग पर, क्योंकि आजकल सबको कंपाउंडिंग डेली बेसिस पे करनी है, रिटर्न सबको रोज़ चाहिए।